बहुत ही तृप्तिदायक है। तो अगला चैप्टर मात्रा की बात कर रहे हैं, है ना? मात्रा माने जो मैटर है ना, उसकी बात कर रहे हैं, मटेरियल है। एक एक रूप, एक एक के रूप में जो वस्तु विद्यमान है, वस्तु का तात्पर्य, तो मात्रा क्या है? एक एक के रूप में जो वस्तु विद्यमान है उसको मात्रा कह रहे हैं। वस्तु का तात्पर्य, अब देखिए वस्तु का मतलब क्या है? वास्तविकता को व्यक्त करने से है। वास्तविकता हर वस्तु में त्वा सहित व्यवस्था है। तो वास्तविकता क्या है? हर वस्तु में त्वा सहित व्यवस्था के रूप में है। त्वा माने उसका एक आचरण, उसका एक स्वभाव, और वास्तविकताएँ रूप गुण स्वभाव धर्म तक एक दूसरे के साथ अविभाज्य रूप में वर्तमान है, है ना। तो यहाँ पे मात्रा की अर्थ में वस्तुओं में इकाइयों की बात कर रहे हैं, लेकिन चूंकि मैं ध्यान दिला दूं, ये अपनी चर्चा हुई भी है पहले, कि व्यापक भी एक वास्तविकता है, है ना, उस अर्थ में वो भी एक वस्तु है। एक कहना ठीक नहीं है, वो व्यापक व्यापक वस्तु है, है ना, क्योंकि उसमें एक का सीमाकरण नहीं है, सीमाकरण जिसमें होता है उसी में एक की संज्ञा है। तो वास्तविकताएं रूप गुण स्वभाव धर्म, जब इकाई की जब बात कर रहे हैं तो उसमें रूप गुण स्वभाव धर्म तक एक दूसरे के साथ अविभाज्य रूप में वर्तमान है। <clears throat> ये हम विश्लेषण करने के लिए रूप को, गुण को, स्वभाव को, धर्म को अलग-अलग देखते हैं, लेकिन इकाई में देखेंगे तो वो अविभाज्य रूप में ही बनी रहती है। अर्थात मात्रा के साथ रूप गुण स्वभाव धर्म अविभाज्य रूप में व्यक्त है। तो ऐसा नहीं है कि मात्रा बिना किसी रूप गुण स्वभाव धर्म के, मतलब <clears throat> यदि हाइड्रोजन का एटम है, यदि आम का बीज है, नीम का वृक्ष है, गाय है, कुत्ता है, भैंस है, बैल है, गधा है, ये जितनी जो मात्राएं हैं, जो एक एक इकाइयां हैं, इन सब में रूप गुण स्वभाव और धर्म अविभाज्य रूप में व्यक्त होता रहता है, है ना। अलग से नहीं होना है कि गाय अलग और उसका स्वभाव धर्म अलग, ये अविभाज्य है, इकाई से इसको अलग नहीं किया जा सकता। <clears throat> तो व्यक्त होने के मूल में सह अस्तित्व की अभिव्यक्ति, संप्रेषणा, और क्यों हो रहा है भाई व्यक्त? तो इसमें मूल में सह अस्तित्व की अभिव्यक्ति, संप्रेषणा और प्रकाशन है। तो सह अस्तित्व में व्यक्त होना ये नेचुरल डिजाइन का हिस्सा है, ये बना ही रहता है। सह अस्तित्व में प्रत्येक एक इकाई व्यापक वस्तु में डूबा भीगा घिरा होने के रूप में स्पष्ट हो चुका है। इसको पहले स्पष्ट कर चुके हैं कि सह अस्तित्व में हर एक एक हर एक इकाई <clears throat> व्यापक रूपी वस्तु में डूबा भी है, भीगा भी है और घिरा भी है। व्यापक वस्तु संपूर्ण एक एक में पारगामी और पारदर्शी होना भी स्पष्ट हो चुका है। <clears throat> प्रत्येक एक एक व्यापक में भीगे रहने के फलस्वरूप ही ऊर्जा संपन्न, चुंबकीय बल संपन्न होना पाया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात कर रहे हैं कि व्यापक वस्तु संपूर्ण एक एक में पारगामी भी है और पारदर्शी भी है। <clears throat> पारदर्शिता तो हमें बहुत सिंपल दिखाई देती है, हमारे और आपके बीच में, मैं और जो इस लैपटॉप के साथ के बीच में ये जो खाली जगह है, तो ये तो दिखता है ये पारदर्शी है, तभी हम एक दूसरे को देख पा रहे हैं। ये पारगामी भी है क्योंकि इकाई और व्यापक एक साथ एग्जिस्ट करता है। जहाँ इकाई है वहाँ भी व्यापक है और जहाँ इकाई नहीं है वहाँ भी व्यापक है, इसी अर्थ में वो व्यापक है, है ना। तो ये पारगामी भी है। तो प्रत्येक एक एक व्यापक में भीगे, ये जो भीगापन है इकाई में, <clears throat> भीगे रहने के फलस्वरूप ही ऊर्जा संपन्नता है। इस, इसी वजह से ऊर्जा संपन्न है और चुंबकीय बल संपन्नता है और इस आधार पर ही उसमें क्रियाशीलता दिखाई देती है। ये एक बात कह रहे हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट भी है। प्रत्येक परमाणु ही मूल मात्रा। अब यदि मात्रा की जो मूल इकाई को देखेंगे तो वो परमाणु के लेवल पर है। इसी को बार बार ध्यान दिलाया है, है ना, कि परमाणु से नीचे के लेवल पर व्यवस्था नहीं दिखाई दे रही है। इसलिए बाबा ये बार बार कह रहे हैं कि जो वैज्ञानिक जो ये प्रयोग कर रहे हैं व्यवस्था को ढूँढने का, भैया परमाणु पर रुक जाना चाहिए, उसके नीचे व्यवस्था नहीं है, इसको अपन देख ही चुके हैं, है ना। और मज़ेदार बात है कि परमाणु के जो परमाणु अंश हैं उनमें स्थिरता भी नहीं है। माने समय के डोमेन में भी देखें तो नैनो सेकंड के अंदर अंदर वो परमाणु अंश को, जब परमाणु को तोड़ते हैं तो परमाणु अंश किसी दूसरे परमाणु में समा जाता है। तो कैसे हम उसमें व्यवस्था का अध्ययन करेंगे जो नैनो सेकंड ही रहता है। नैनो सेकंड माने ten to the power minus nine, माने एक सेकंड का हजारवां हिस्सा करें, उस हजार में हिस्से का फिर हजारवां हिस्सा करें, फिर उस हजार में हिस्से का फिर हजारवां हिस्सा करें, इतने कम समय में तो वो किसी व्यवस्था में समर्पित हो जाता है। इसी को बाबा कह रहे हैं कि उसमें व्यवस्था की चाहत बनी हुई है। तो जहाँ जो स्थिर वस्तु है, परमाणु जो हजारों लाखों साल बना ही रहता है, <clears throat> उसमें व्यवस्था का अध्ययन करना चाहिए। इसलिए कह रहे हैं कि प्रत्येक परमाणु ही मूल मात्रा है। ऐसे अनेक परमाणु अणु के रूप में और अनेक अणुएँ अणु रचना के रूप में, और ऐसे रचनाएँ पदार्थ व प्राणावस्था के रूप में होना भी पहले से स्पष्ट किया है। हर प्रजाति में दो अंश या दो से अनेक अंशों से घटित परमाणुएँ अपने अपने आचरण को स्पष्ट किए हैं। तो ये दिखाई दे रहा है, इसलिए कह रहे हैं कि परमाणु ही मूल मात्रा है या परमाणु ही व्यवस्था की मूल इकाई है, वहीं से मूल मात्रा की बात शुरू हो रही है।
मानव कर्म दर्शन का तीसरा अध्याय और उसका नाइन्थ सेक्शन मात्रा, जिसको हम लोगों ने शुरू किया, उसका एक पैराग्राफ हम लोगों ने पढ़ा था तो फिर से एक बार रिकैप कर लें। हमने अच्छा आवाज़ अभी भी कम है क्या? मैंने क्योंकि माइक एक्सटर्नल माइक को यूज़ कर रहा हूँ। बढ़िया। तो एक एक के रूप में बेसिकली जो मात्रा है है ना, जो एक एक के रूप में जो वस्तु विद्यमान है, वस्तु का तात्पर्य वास्तविकता को जो व्यक्त करता है उससे है। और हमने सुबह के सेशन में स्थिति और गति के बारे में बात की। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर था क्योंकि स्थिति के साथ ही गति है। स्थिति अच्छी होगी तो गति स्वाभाविक रूप में अच्छी होगी, है ना। बिना स्थिति के बहुत सारा प्रयास जो हम स्थिति को ठीक नहीं करने की जगह गति को ठीक करने में लगाते हैं, है ना। और ये भी कह रहे हैं बार बार कि स्थिति और गति अविभाज्य है। बढ़िया तो अब हम लोग शुरू करते हैं। यहाँ तक मैंने पहला और दूसरा ये कर लिया था सेक्शन, दूसरा पैराग्राफ एक बार फिर से पढ़ते हैं। प्रत्येक परमाणु ही मूल मात्रा है। ऐसे अनेक परमाणुएँ अणु के रूप में, अनेक अणुएँ अणु रचना के रूप में और ऐसे रचनाएँ पदार्थ व प्राण अवस्था के रूप में होना पहले भी, होना भी पहले से स्पष्ट है। हर प्रजाति में दो से अनेक अंशों से गठित परमाणुएँ अपने अपने आचरण को स्पष्ट किए हैं। तो ये अपनी बात हो गई थी कि फाइनली जो मात्रा है, परमाणु ही मूल मात्रा है। अब आगे इसको स्पष्ट कर रहे हैं बाबा कि मूल मात्रा परमाणु होना इसीलिए स्पष्ट हुआ है कि इकाई जो प्रभावित परिभाषित होती है, यह स्वयं में व्यवस्था हो और समग्र व्यवस्था में भागीदारी करती हो, तभी उसको इकाई कह रहे हैं। ना, इकाई की जो परिभाषा है, एक तो वो स्वयं में व्यवस्था हो और समग्र व्यवस्था में भागीदारी करती हो। इकाई व्यवस्था में ना हो, ऐसी इकाइयों में भी व्यवस्था में भागीदारी की प्रवृत्ति होना पाई जाती है, जैसे कि परमाणु अंश और भ्रमित मानव। तो भ्रमित मानव में भी है ना, प्रवृत्ति बनी ही हुई है व्यवस्था की। यही अस्तित्व की एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है कि मानव भ्रमित अवस्था में भी व्यवस्था में ही जीना चाहता है। तो परमाणु अंश स्वयं में व्यवस्था को प्रमाणित नहीं कर पाता, अर्थात निश्चित आवश्यकता को व्यक्त नहीं कर पाता, इसलिए हर परमाणु अंश परमाणु में भागीदारी करने फलतः व्यवस्था को प्रमाणित करने के अर्थ में परिवर्तनशील है। है ना? तो हर परमाणु अंश भी व्यवस्था को प्रमाणित करने के अर्थ में परिवर्तनशील है। इसका प्रमाण क्या है? इसका प्रमाण यह है कि हर परमाणु अंश किसी न किसी परमाणु में समा जाता है। जो सुबह अपन चर्चा की थी कि बहुत कम समय नैनो सेकंड के लिए वो रहता है, अदरवाइज़ किसी न किसी परमाणु में समा जाता अथवा एक से अधिक परमाणु अंश एक दूसरे को पहचानते हुए परमाणु के रूप में कार्यरत हो जाते हैं। फलतः निश्चित आचरण ही व्यवस्था के रूप में ख्यात होता है, प्रसिद्ध होता है, पाया जाता है। तो या तो दो या दो से अधिक अंश स्वयं मिलकर एक परमाणु बना लेते हैं, या कोई परमाणु अंश किसी न किसी दूसरे परमाणु में समा जाता है, जहाँ से वो निकलता है उसको कह रहे हैं उसका विस्थापन हुआ, और जिसमें समा जाता है उसको कह रहे हैं उसमें प्रस्थापित हुआ। ये चर्चा प्रदीप भाई के सेशन में हमने काफ़ी अच्छे से देखा। फलतः निश्चित आचरण ही व्यवस्था के रूप में ख्यात होता है या प्रसिद्ध होता है या जाना जाता है। इससे पता चलता है कि परमाणु अंश एक दूसरे को पहचानते हैं और निर्वाह करते हैं। इससे क्या पता चल रहा है कि परमाणु अंश एक दूसरे को पहचानते भी हैं और उस पहचान के आधार पर एक दूसरे के साथ निर्वाह करते हैं। फलस्वरूप निश्चित आचरण स्पष्ट रहता है या इस निश्चित आचरण के रूप में व्यक्त हो जाता है। जैसे परमाणु अंश एक दूसरे को पहचाने बिना व्यवस्था में नहीं होता है, वैसे ही मानव मानव को पहचाने बिना व्यवस्था में जीना होता ही नहीं। तो फिर ये कह रहे हैं कि जैसे यदि एक परमाणु अंश दूसरे को नहीं पहचान पाता तो व्यवस्था में नहीं हो सकता था, ऐसे ही मानव भी जब तक मानव को नहीं पहचानेगा। और फिर मैं कह दूं, मानव मानव यहाँ पे जब सब संज्ञा आ रही है तो मानव माने मानव अपने आचरण के साथ।
है, तब मानव, तभी हम पहचान पाते हैं, क्योंकि जिसका अनिश्चित आचरण है उसमें पहचान स्थिर होती नहीं है। हम विश्वास का निर्वाह नहीं कर पाते, शंका बनी रहती है, आज क्या करेगा, कल कुछ भी कर सकता है। तो वैसे ही मानव मानव को पहचाने बिना, अर्थात मानव का अध्ययन हुए बिना व्यवस्था में जीना होता ही नहीं। मानव का को पहचानने का एक ही सूत्र है, मानवत्व, है ना। और स्पष्ट कर हो गया, बहुत स्पष्ट रूप से लिख दिया है मानव को पहचानने का क्या सूत्र है। मानवत्व माने मानव का त्वा सहित होना, अर्थात मानवीय आचरण। मानवत्व मानव चेतना ही है। और मानवत्व क्या है? मानव चेतना ही है जो सर्व मानव को मानव के रूप में पहचान है। इस आधार पर ही हम सभी मानवों को मानव के रूप में पहचान सकते हैं। तो मानवत्व क्या है उसको आगे बता रहे हैं। मानवत्व अपने स्वरूप में मानव परिभाषा का स्वरूप ही है। क्या स्वरूप है? मना, मानव की परिभाषा ही थी मनाकार को साकार करने वाला और मना स्वस्थता का आशावादी एवं प्रमाणित करने वाला। तो मनाकार तो हम कर चुके हैं साकार, तो यहाँ कह रहे हैं मना स्वस्थता के अर्थ में ही सह अस्तित्ववादी विधि से विज्ञान विधा से भी मना स्वस्थता का सूत्र विश्लेषित और निर्धारित व्याख्यायित है। तो मना स्वस्थता का, मन स्वस्थता का ही सूत्र विश्लेषित और व्याख्यायित है। ऐसा निर्धारण कैसे मना स्वस्थता का निर्धारण हो रहा है? ऐसा निर्धारण मानव लक्ष्य के अर्थ में ही होना आवश्यक और किसी क्रम में ये मना स्वस्थता का निर्धारण होता नहीं है। इसी क्रम में सह अस्तित्ववादी विधि से हम समझ चुके हैं कि मानव को अपनी आवश्यकता को सुदृढ़ रूप में पहचानने की आवश्यकता है ही। अब यदि हम मानव को व्यवस्था में होना है, मानव को मानवत्व को पहचानना है, तो इसके लिए इम्पोर्टेंट बात जो है कि मानव को अपनी आवश्यकता को सुदृढ़ रूप में पहचानने की आवश्यकता है कि मेरी आवश्यकताएं क्या हैं। इस आवश्यकता की निश्चयता अर्थात मानवीयतापूर्ण आवश्यकता की निश्चयता समाधान समृद्धि अभय सहअस्तित्व रूपी मानवत्व को प्रमाणित करने के रूप में होना पाया जाता है। इसका मतलब यही है कि हम मानव मानवीय लक्ष्य को प्रमाणित करने के क्रम में ही, इसका मतलब यही है कि हम मानव मानवीय लक्ष्य को प्रमाणित करने के क्रम में ही मानवीयता पूर्ण आचरण को स्पष्ट कर पाते हैं।
तो कुछ कमेंट आ रहे टाइम्ड आउट बाय राकेश। बढ़िया तो इसका मतलब यही है कि हम मानव मानवीय लक्ष्य को प्रमाणित करने के क्रम में ही मानवीयतापूर्ण आचरण को स्पष्ट कर पाते हैं। मानवीय आवश्यकता का निर्धारण होना जानने मानने का द्योतक है। अब मानव की आवश्यकताएँ तभी निर्धारित हो पाती हैं जब हम सच्चाई को जान पाते हैं और मान पाते हैं या मानव को मानव स्वरूप में जान पाते हैं या फाइनली क्या कह रहे हैं, क्या आवश्यकता है? मानवीयतापूर्ण आचरण ही मेरी आवश्यकता है। क्यों? क्योंकि मेरा धर्म सुख धर्मता है और मानवीयतापूर्ण आचरण से ही मैं सुखी होता हूँ। तो मानवीय आवश्यकता का निर्धारित होना जानने मानने का द्योतक है। जानना मानना ही प्रमाणित होने का आचरण ही सूत्र और व्याख्या है। तो ये वाला बार बार आता है सूत्र और व्याख्या। तो नियम के रूप में सूत्र रहता है और आचरण के रूप में, जीने के रूप में, कार्य व्यवहार के रूप में वो व्याख्यायित हो जाता है। इसी को विधि और व्यवस्था भी कहते हैं कि विधि क्या है? तो जो नियम है वो विधि है और जो व्यवस्था का स्वरूप है वही विधि जब लोगों के जीने में व्यक्त होती है तो वो व्यवस्था के रूप में व्यक्त इसी को संस्कृति सभ्यता भी कह रहे हैं कि मानव में जो संस्कार है वो संस्कृति का स्वरूप है और जब मानव जिस तरह से जीते हैं तो वही संस्कार जो जीने में व्यक्त होते हैं, कार्य व्यवहार में व्यक्त होते हैं तो उसी को सभ्यता कह रहे हैं, कल्चर कह रहे हैं। तो संस्कृति माने संस्कार ही हमारे सभ्यता के रूप में, कल्चर के रूप में पाए जाते हैं। और ऐसे ही जब उसको राष्ट्र के लेवल पर, राज्य के लेवल पर देखते हैं तो विधि ही व्यवस्था के रूप में पाई जाती है। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट सिद्धांत है। अभी तक हम लोग माने रहते हैं कि जो विधि है वो किसी किताब में लिखी रहती है विधान के रूप में। बाबा कह रहे हैं कि विधि जो है वो मानव में लिखी जाती है ना, संस्कार के रूप में। क्या गजब की बात है, क्योंकि यदि मानव को ही विधि का पता नहीं होगा, अर्थात वो संस्कारित नहीं होगा, तो उसकी जो व्याख्या मतलब उसके जो जीने का स्वरूप है वो निकल के नहीं आएगा। इसलिए हर मानव ही मूल रूप में जानने मानने के आधार पर ही उसमें जो विधि या मानवीयता आचरण रूपी विधि उसमें स्थापित हो पाती है और वही प्रमाणित होती है आचरण के रूप में। मात्रा सिद्धांत भी मूल में इन्हीं अर्थों से अनुप्राणित रहना स्वाभाविक है। तो इसी इसी से सूत्र से ये एक मिनट पहले फिर से जाते हैं पहली लाइन पर।
मात्रा सिद्धांत भी मूल में इन्हीं अर्थों से अनुप्राणित रहना स्वाभाविक है। तो मात्रा सिद्धांत माने जो परमाणु में है उसमें भी यही सिद्धांत है। क्या? इसलिए एक से अधिक अंश एकत्रित होकर कार्य करते हुए अर्थात आचरण करते हुए परमाणुओं की अनेक प्रजातियाँ उनके आचरण के आधार पर पहचानने योग्य रहती हैं। तो जैसे मानव में मानवत्व या मानवीयतापूर्ण आचरण का सिद्धांत है, ऐसे ही जो मूल मात्रा है या परमाणु है, इनमें भी फाइनली एक से अधिक अंश एकत्रित होकर के कार्य करते हुए अर्थात आचरण करते हुए परमाणुओं की अनेक प्रजातियाँ किस आधार पर पहचान पाते हैं हम? उनके आचरण के आधार। जैसे लोहे का परमाणु लोहे जैसा आचरण करता है, सोने का परमाणु सोने जैसा आचरण करता है है ना? तो इस आधार पर परमाणुओं की प्रजातियों को भी उनके आचरण के आधार पर ही नाप पहचाना जाता है। और यहाँ उनके आचरण का मतलब है किस तरह का ध्वनि धाप, ध्वनि ताप विद्युत उनसे व्यक्त होती है। इसे मानव पहचानता है, मानव सहज अर्हता की है गरिमामय स्थिति। और इसको पहचानने वाला कौन है? मानव, है ना? मानव इसको पहचानता है और यही मानव में गरिमा है कि इसको वो पहचान सकता है। इसके मूल में, इस पहचान के मूल में जानने मानने का पुट रहता ही है। ना? तो उसमें जानना मानना उसके मूल में बना ही रहता है। यदि हम ठीक से नहीं जान पाते हैं तो हम पहचानने में एरर कर देते हैं, फलस्वरूप उनके साथ व्यवहार करने में गलती हो जाती है। इसीलिए कई बार बाबा बोलते हैं कि मानव अभी जो है पानी को भी ठीक से नहीं पहचान पाया। इस अर्थ में कि पानी जो है इस धरती की प्यास बुझाने के लिए, केवल मानव की नहीं, पेड़ पौधों की भी, पशु पक्षियों की भी, यदि बाबा कहते हैं यदि इसका हमें बोध हो पाता, ठीक से ठीक से माना हो, जाना होता, तो जिस तरह से हमने पानी को, रेन वाटर को आकर के हम इसको गटर में जाने देते हैं, और फिर जो हम पढ़ रहे थे पहले कि हम फिर पाताली स्रोत अर्थात जो अंडरग्राउंड वाटर है उन पर अपने को डिपेंडेंट बना लिए हैं। इससे पता लगता है कि हम मानव ठीक से, क्योंकि हर पहचानने के मूल में जानने मानने का पुट रहता है, हम ठीक से पानी की व्यवस्था को भी अभी जान नहीं पाए। इसी, इसके मूल में जानना मानना का पुट ही रहता है, क्योंकि मानव में जो बेसिक क्रिया है वो जानना मानना है, उसके आधार पर पहचानना निर्वाह करना हो रहा है। इसी प्रकार प्राण कोशाओं से रचित रचनाओं में भी प्राण कोशाओं का रचना निश्चित रहना होता है। तो अब अभी तक पदार्थ की बात कर रहे थे कि पदार्थ में हर परमाणु का अपना एक एक आचरण निश्चित है, उनकी उन निश्चित आचरण के आधार पर ही उनकी प्रजातियों को hydrogen, helium, gold, copper, silver, nickel इस तरह की पहचान।
इसी प्रकार प्राण कोशाओं से रचित रचनाओं में भी प्राण कोशाओं का रचना निश्चित रहना होता है। ऐसे यदि प्राण जगत को देखें, वनस्पति जगत को देखें तो उनमें प्राण कोशाओं से रचित रचनाओं में प्राण कोशाओं की रचना निश्चित रहती है। इसका प्रमाण ही है अनेक प्रजातियों की वनस्पतियों की रचना इन सब में बीज से वृक्ष वृक्ष से बीज तक अनुप्राणित रहना, अर्थात एक बीज से वृक्ष तक प्रेरणाएँ और फिर वृक्ष वृक्ष से बीज तक प्रेरणाएँ उन्हीं बीज वृक्ष में समाई रहती हैं। ये भी एक मज़ेदार बात है जब प्रदीप भाई का सेशन हो रहा था तो किसी ने पूछा कि भैया इस कठिनपूर्ण जीवन में आशा विचार इच्छा कैसे होने लगता है या चयन आस्वादन कैसे करता है? तो बहुत अच्छा उत्तर उन्होंने दिया था कि ये हमारी अभी तक की जो भौतिक रासायनिक जगत को हम परमाणुओं के आधार पर पहचानते हैं, इसलिए कल्पना नहीं जाती, बट थोड़ा सा भी यदि हम सोचें तो सोच, अब इस पर ध्यान जाता है कितनी अमेजिंग बात है कि एक आम की गुठली जो है, आम का बीज, है ना, या नीम का बीज, या है ना, सीताफल का बीज, वो कैसे उसी मिट्टी में हम अलग अलग आम का, नीम का बीज लगाएँ एक ही मिट्टी में तो वो बीज कैसे चुनाव करता है अलग अलग तत्वों का तो जो चयन क्रिया की आंशिकता वहाँ दिखाई दे रही है। तो ये कोई बहुत अजरज की बात नहीं है, हमारी कल्पना उस दिशा में नहीं गई है ना कि एक परमाणु कैसे चयन करने लगेगा, कैसे आस्वादन करने लगेगा, कैसे विचार करने लगेगा, ये ये घटनाएँ घटी रही हैं ना। और इन सबसे एक लिंकेज भी पता चलता है, इसीलिए बाबा कह रहे हैं कि जड़ ही चैतन्य हुआ है, क्योंकि मनोमय कोष की प्रवृत्ति यदि जब कोष गठन भेद से जब परमाणु में विकास को बताते हैं तो मनोमय कोष प्राण जगत में देखने को मिलता है है ना। तो क्यों, क्या किस अर्थ में चयन होने लगा है प्राण जगत में, अपने ढंग से चयन करने लगा। इसी को जो एक और बात अपन देखते हैं कि पूरी माने प्रकृति में यदि एवोल्यूशन को देखते हैं एक और ढंग से, तो स्वतंत्रता की जर्नी है। तो परमाणुओं में सबसे कम स्वतंत्रता है, प्राण जगत में ये स्वतंत्रता आ गई कि अपने जो उसको तत्व चाहिए उन्हीं तत्वों को मिट्टी से चूज कर लेता है। तो जिस मिट्टी में लगाते हैं, आम अपने ढंग से चुनाव करता है अपने तत्वों का, नीम अपने ढंग से चुनाव करता है। लेकिन ऐसा नहीं होता कि आम को ये पता लगे कि 25 मीटर दूर पर है ना पानी अच्छा है, तत्व अच्छे हैं, तो वहां चल के चला जाए, है ना, रूट जितना जा पाती है जा पाती है। जीव अवस्था में क्या करता है, वो अनुकूल वातावरण के में मूव कर जाता है, है ना। जैसे अपन साइबेरियन बर्ड्स हैं, वो हजारों किलोमीटर चल के है ना आ जाती हैं भारत में, जब यहाँ पर अनुकूल वातावरण होता है।
तो इस तरह से ये देखा जा रहा है कि पदार्थ से प्राण अवस्था में कुछ जागृति हुई, माने एवोल्यूशन हुआ, है ना, जबकि ये विकास क्रम ही है। क्यों क्यों? क्योंकि ये स्थिर नहीं रह पा रहा। तो विकास तो जीवन में ही है। तो ये जो प्राण जगत से जीव जगत में जब अपन देखते हैं तो ये पता लगता है अनुकूल वातावरण का चुनाव करता है। अब मानव में क्या विशेष घटना घट गई? जानने मानने के आधार पर मानव को अनुकूल वातावरण बनाने के लिए नहीं जाना पड़ता है दूसरी जगह अनुकूल वातावरण की तलाश में, बल्कि वो स्वयं जहाँ रहता है वहाँ अनुकूल वातावरण को क्रिएट करने की क्षमता से संपन्न हो जाता है। इस तरह से भी एक हम एवोल्यूशन के प्रोसेस को देख सकते हैं। तो यहाँ बता रहे हैं कि किस तरह से प्राण कोशाओं में अनेक प्रजातियों, वनस्पति की रचना है, इन सब में बीज से वृक्ष वृक्ष से बीज तक अनुप्राणित रहना, अर्थात एक बीज से वृक्ष तक प्रेरणाएँ और वृक्ष से बीज तक प्रेरणाएँ उन्हीं बीज वृक्ष में समाई रहती हैं। गजब की बात है कि एक आम का पेड़ लगाते हैं ना, और एक बीज लगाते हैं, वो फलीभूत होता है और फल में फिर से एक बीज बन जाता है और उस बीज में फिर एक नए फल को, एक नए वृक्ष को बनाने की ताकत आ जाती है। तो इन्हीं उभय प्रकार की प्रेरणा में उन प्रजाति के वृक्षों के आवश्यकता को स्पष्ट कर दिया है। इस प्रकार हम मानव किसी भी वस्तु को सुदृढ़ रूप में पहचानते हैं, उसका आधार सुदृढ़ आवश्यकता भी ही रहता है। तो पदार्थ की बात की, प्राण अवस्था की बात की, अब जीव अवस्था की बात कर रहे हैं। इसी प्रकार चींटी से हाथी तक, कुत्ते से बिल्ली तक, गाय, बाघ, मुर्गी, कीट आदि के आचरण के बारे में मानव आश्वस्त हो गया है। क्यों हम आश्वस्त हैं? है ना, हम कोई मकान अभी हम जिस अपने अपने घर में कमरों में बैठे हैं, हमें नहीं लगता कि कल ये छत गिर जाएगी, ना, क्योंकि हमें उसमें जो लोहा लगा है, जो है ना, जो सीमेंट लगा है, उस पर, उसके आचरण पर हमें भरोसा है। वो छुट्टी नहीं लेता कि आज संडे, आज छुट्टी मनाते हैं, है ना, और पता लगा संडे को सारी दीवार गिर गई। तो इसी क्यों? क्योंकि उनके आचरण की निश्चितता पाई जा रही है, निरंतरता पाई जा रही है। इसी प्रकार चींटी से हाथी तक, कुत्ते से बिल्ली तक, गाय, बाघ, मुर्गी, कीट आदि के आचरण के बारे में मानव आश्वस्त हो गया है। इनके साथ आवश्यक विधि को मानव अपनाए भी है, क्योंकि आचरण के प्रति आश्वस्ति है तो इनके साथ कैसे हम उपयोग करेंगे, इस इस विधि को पा जाता है। यह आवश्यक विधि मानवेतर, मानवेतर आता है जहां पे मानव से इतर, अर्थात मानव के अलावा। तो इसके साथ यह आवश्यक विधि मानवेतर संसार तक प्रकारांतर प्रकारांतर से सम, में संपन्न हुआ जैसा लगता भी है। अब मानव की बात करते हैं। जब उसी क्रम में मानव को पहचानने की स्थिति में आते हैं, तब हम संदिग्धता को महसूस करते हैं। अब अब यहाँ से गड़बड़ी शुरू हो गई। क्यों? कौन से मानव की बात कर रहे हैं? जो अभी जिसका आचरण निश्चित नहीं हुआ है। तो जब उसी क्रम में मानव को, मानव, एक मानव जब दूसरे मानव को पहचानने की स्थिति में आता है, तब हम संदिग्धता को महसूस करते हैं कि हम पहचान पा रहे हैं कि नहीं। तो बार बार लगता है यार ये फिर डाउट आ जाता है लोगों में। लोग पार्टनरशिप करते हैं बिजनेसेस में, है ना? और हर कुछ दिनों के बाद उनको डाउट आता रहता है, चलेगा कि नहीं चलेगा, है ना? क्यों? क्योंकि अभी मानव के आचरण के प्रति हम जिस तरह से हम गाय, बिल्ली, है ना, पेड़, नीम के, आम के पेड़ के प्रति, लोहे, चांदी के प्रति आचरण के प्रति निश्चितता को पा गए हैं, स्थिरता को पा गए हैं, उसमें हम विश्वास कर पा रहे हैं, उसी प्रकार से अभी हम मानव को पहचानने की स्थिति में नहीं आए हैं। हम संदिग्धता को महसूस करते हैं कि हम पहचान पा रहे हैं कि नहीं। इस संदिग्धता के लिए मानव परंपरा में जातिगत, विचारगत, संप्रदायगत, पद और पैसा से संबंधित विधि से विवाद बना रहता है। तो इसमें इसमें बहुत सारी विविधताएं, क्योंकि हम जब मानव को ठीक से पहचान नहीं पाए तो या तो हम उसको जाति के आधार पर, रूप के आधार पर, नस्ल के आधार पर, संप्रदाय के आधार पर, वैचारिक मतभेद के आधार पर, पद के आधार पर, पैसे के आधार पर, इन विधियों से जब पहचानने जाते हैं तो हम इसमें कोई सार्वभौमता का सूत्र नहीं मिलता। फलस्वरूप इन सब विधि से, संबंधित विधि से विवाद बना रहे। फलस्वरूप द्रोह, विद्रोह, शोषण, युद्ध प्रभावशील रहता है। प्रभावशील होने का तात्पर्य ये दुर्घटनाएं घटित होती रहती हैं, है ना। तो द्रोह, विद्रोह, शोषण, युद्ध, ये सब बना रहता है। अभी भी हम कोरोना में भारतीय परिप्रेक्ष्य में देख रहे थे तो हमें लगा एक जाति विशेष ने कुछ गड़बड़ कर दी, ठीक से नहीं करता। तो हम मानव को ठीक से जब पहचान नहीं पाते तो इन्हीं सब विधाओं से जब पहचानने जाते हैं ना, और ये अमानवीयता की सीमा में जब तक मानव का आचरण निश्चित नहीं होता है, अर्थात वो जानने मानने अर्थात और रूट में देखेंगे तो स्थिति ठीक नहीं होती है, तो गति में विविधता दिखाई देती रहती है, अनिश्चितता दिखाई देती है, और हम ठीक से विश्वासपूर्वक निर्वाह नहीं कर पा रहे, जी नहीं पा रहे। अब मानव की बात कर रहे हैं। मानव अपने को यदि मात्रा ही माने तब भी क्या मानव की आवश्यकता स्पष्ट हुई? यदि ये मान भी ले कि मानव एक अपने आप में एक इकाई है, तो अभी क्या हम अपनी आवश्यकता के बारे में स्पष्ट हो पाए? केवल मात्रा ही मानकर सोचने पर भी ऐसा लगता है हम मानव स्वयं की आवश्यकता को निर्धारित नहीं कर पाए। इसी कारण आवश्यकता अनिश्चित बनी रही और आवश्यकता के आधार पर भी हम व्यवस्था की सार्वभौमता को, उसके ध्रुवों को, तो अब क्या कह रहे हैं, यदि हम ये भी मान लें कि मानव एक अपने आप में इकाई है, तो मात्रा मानकर सोचने पर भी ऐसा लगता है कि हम मानव स्वयं की आवश्यकता को निर्धारित नहीं कर पाए। इसी कारण बस, इसी कारण आवश्यकता अनिश्चित बनी रही। तो हमें अभी अब मानव को हम अपने को ही नहीं पहचानेंगे।
जब इकाई को नहीं पहचानेंगे तो इकाई की आवश्यकताएँ समझ में नहीं आ रही हैं और आवश्यकता के आधार पर भी हम व्यवस्था की सार्वभौमता को, उसके ध्रुवों को पहचान नहीं पाए। तो आवश्यकताओं को नहीं पहचान पाए और उनका ध्रुवीकृत नहीं कर पाए। मानवत्व का एक ध्रुव मानव अपने आवश्यकता ही है तो मानवत्व ही उसका एक ध्रुव है है ना। इसको यदि हम आवश्यकता के रूप में पहचान पाएँगे, जो व्यवहार में, उत्पादन कार्य में, समाधान पूर्वक व्यवस्था में भागीदारी करने के रूप में प्रमाणित होता है, तो मानवत्व रूपी ध्रुव को पहचानने की जरूरत है। यदि हम मानवत्व रूपी ध्रुव को पहचान पाएंगे तो मानव की आवश्यकता को पहचानने का मतलब है मानव का ठीक से अध्ययन होना, और जब मानव समझ में आता है तो उसकी आवश्यकता समझ में आती है, और प्रधान रूप में मानवीयता ही, मानवत्व, मानव का आचरण ही उसका ध्रुव बिंदु है, उसको पहचानना पड़ेगा, जिसका प्रमाण के व्यवहार में, उत्पादन में और समाधान पूर्वक व्यवस्था में भागीदारी करने के रूप में पता चलेगा, स्पष्ट होगा। मानव आवश्यकता स्वयं में सुस्पष्ट है। क्या है भाई मानव आवश्यकता? तो समाधान, समृद्धि, अभय, सहअस्तित्व। इसको मैं कई बार ऐसे भी बोलता हूं कि अपने में जांच के देखिए, समाधान चाहिए नहीं चाहिए, समृद्धि चाहिए नहीं चाहिए, अभयता चाहिए नहीं चाहिए, और सहअस्तित्व चाहिए या नहीं चाहिए। तो ये अपने में आवश्यकताओं को जब आंसर इसका यही निकलता है कि हर मानव को, हर परिवार को समाधान समृद्धि चाहिए। समाज में परिवारों के बीच में ही अभय प्रमाणित होता है ना, व्यक्ति के रूप में अभयता जीवन के अमृत के साथ है, और परंपरा में अभयता जो शिक्षा की उपलब्धता, विनिमय की उपलब्धता और न्याय की उपलब्धता होने के आधार पर ही हो पाती है। इस तरह से मानव की आवश्यकता स्वयं में सुस्पष्ट है, इसका प्रमाण मूल चरित्र नैतिकता रूपी मानवीय आचरण पूर्वक सफल होता है। तो बढ़िया, इसका प्रमाण कैसे पता चलेगा मानवत्व क्या है? तो मूल चरित्र और नैतिकता। तो जब मानवीय आचरण की बात कर रहे हैं तो उसको तीन सेक्शन में बात करते हैं, मूल्य के रूप में, चरित्र के रूप में और नैतिकता के रूप में। और फिर बाबा कह रहे हैं इसको प्रयोग करके देखा गया ना, यह आदर्शवाद और भौतिकवाद विधि से प्रमाणित होता नहीं है ना, इसलिए यही अर्थात सहअस्तित्ववादी विधि से मानव लक्ष्य और आचरण अध्ययन।
तो आदर्शवाद ये सुबह भी काफ़ी स्पष्ट रूप से ध्यान आकर्षण कराया था बाबा ने, और अभी फिर से स्पष्ट कर रहे हैं कि यह इन दो विधि विधाओं से हमने करके देखा है, इससे पूरा पड़ता नहीं है, इसलिए यही अर्थात सहअस्तित्ववादी विधि से मानव लक्ष्य और आचरण अध्ययन सुलभ है। इसे सार्वभौम रूप से अथवा सर्व मानव में सफल करना ही अथवा होना ही जागृत मानव परंपरा का वैभव है। तो अध्ययन सुलभ तो हो जाएगा इंडिविजुअली, लेकिन इसको जो सार्वरूप रूप में करना होगा सफल, उसी आधार पर मानव जागृत मानव परंपरा वैभवित हो पाएगी। तो मूल चरित्र नैतिकता को प्रमाणित करने के रूप में मानव अपने से कुछ ना कुछ करता ही रहा है। अब ऐसा नहीं है कि मूल चरित्र नैतिकता मानव प्रमाणित करने के लिए प्रयास नहीं कर रहा है, मानव ये करता ही रहा है, कुछ ना कुछ करता ही रहा है। क्यों ना ऐसा सोचा जाए कि मानव आवश्यकता के अर्थ में यह सब करना हो जाए, ऐसा निश्चय हर व्यक्ति कर सकता है। किसी आयु के अनंतर ऐसा निश्चय होने की आवश्यकता महसूस होती हुई ही देखने को मिलती है। और ऐसा एक किसी एक आयु के बाद ना ये लगता ही है कि मेरे में स्थिरता आ जाए, मेरे आचरण में, मेरे में भी और दूसरों के में भी, जिनसे हम उनके आचरण को ठीक से पहचान पाएँ और एक व्यवस्थित ढंग से विश्वस्त पूर्वक आश्वस्ति पूर्वक हम व्यवहार कार्य व्यवहार कर पाएँ। तो सर्वाधिक मानव 12 से 14 वर्ष के आयु से 20 वर्ष के आयु के बीच सर्वाधिक रूप में, सर्वाधिक मानसिकता के रूप में समाज में न्याय, सबके अनुकूल व्यवस्था, सबको सुख मिलने की अपेक्षा ये बनाए रहता। कितनी सुंदर बात है। और ये हम अपने अपने में भी अपन देख लें, क्योंकि बहुत सारा ग्रुप जो जुड़ा हुआ है वो है ना थर्टीज फोर्टीज के आसपास का भी हो सकता है। बट यदि हम बच्चों में, माने एक प्रौढ़ अवस्था में, है ना, एडल्ट एज में बारह चौदह से बीस साल के वर्ष में अपने को भी यदि अपन देखेंगे तो हम सब में ये बहुत अधिक मानसिकता बनी रहती है कि कैसे समाज में न्याय होना चाहिए। और इसको लोग बहुत फील करते हैं, स्पेशली जो आई एस है ना, B S C, B com, B A या इंजीनियरिंग के बच्चे जो इक्कीस बाईस साल के हैं, जब वो इस तरह के आई ए एस का जॉब ले, लेने का ट्राई करते हैं या गवर्नमेंट जॉब लेते हैं या किन्हीं प्राइवेट कंपनीज में भी काम करना चाहते हैं या एन जी ओ में भागीदारी करते हैं, तो उनमें मानसिकता में ये रहता है कि क्या क्यों आना चाहते हैं, बोलते नहीं हम कुछ न्याय करना, समाज में न्याय होना चाहिए, एक ऐसी व्यवस्था बननी चाहिए जिस सबके लिए अनुकूल हो, सबको सुख मिल सके, सबकी समृद्धि हो सके। ऐसा उद्गार एक बाबा कह रहे हैं कि एक सामान्य सर्वे करें तो सर्वाधिक मानव में इस उम्र में देता है। परंतु इस मानसिकता की किसी खेमे से जुड़कर सने सने हत्या हो जाती। अब यही मानसिकता जब किसी खेमे में जुड़ जाता है, खेमे का मतलब अब किसी पार्टी को ज्वाइन कर लिया है ना, किसी संप्रदाय विशेष से जुड़ गए ना, किसी एक वर्ग विशेष से जुड़ गए, तब किसी खेमे में जुड़कर शनै शनै उसकी हत्या हो जाती। मतलब अब ये विचार क्षीण होने लगा है, अर्थात एक कुंठित हो जाता है। क्या देख रहे हैं, एक उम्र बीस बार उम्र बढ़ने के साथ साथ, जिसको कई बार परिचय शिविरों में बोलते भी हैं कि उम्र बढ़ने के साथ साथ हमारी जो अपेक्षाएँ थी, है ना, वो घट रही हैं कि बढ़ नहीं, जो आशाएँ थी, जो उम्मीदें थी, अब वो धीरे धीरे निराशा में बदल रही। क्या हो रहा है, ये जो एक अपेक्षा थी खुद भी करने की और समाज से अच्छा हो जाए, वो अब धीरे धीरे कम हो रही है। तो जिस संप्रदाय वर्ग मानसिकता से प्रतिबद्ध रहते हैं अथवा मारे रहते हैं, उसी को हम सही मान लेते हैं, उचित मान लेते हैं। अब अब क्या हो गया, अब जैन जैन लोगों का ठीक होना चाहिए, भारतीय लोगों के साथ अच्छा होना चाहिए, है ना। तो हम क्या कर रहे हैं, किसी खेमे में आ गए। तो पहले जो सबका शुभ होना चाहिए की जगह अब हमारे खेमे का सुख होना चाहिए, इधर चले गए। तो जो सार्वभौमता थी, है ना, उसकी वो कम हो गई, है ना। फलस्वरूप इससे हो, होता क्या है, अपने ही संप्रदाय, अपने ही वर्ग, अपने ही धर्म, अपनी ही जाति को जब विशेष मान लेते हैं तो अपनी जाति के लिए आरक्षण, ऐसे बहुत सारे ना चीज़ों में हम चल देते हैं। फलस्वरूप परस्परता में द्रोह विद्रोह वाली, शोषण युद्ध वाली बातों में तुल जाते हैं और फिर ये उद्गार निकलने लगते हैं, इस इस वाली जाति को तो निपटा ही देना चाहिए, है ना, इन लोगों के साथ तो ऐसा होना चाहिए, ये ये गलत हो रहा है, वो सही हो रहा है। और इस इसके रूट में देखेंगे तो हम किसी न किसी वर्ग का पक्षधर हो जाते हैं, किसी न किसी जाति के पक्षधर हो जाते हैं, किसी न किसी भाषा के पक्षधर हो जाते हैं ना, किसी न किसी संप्रदाय के पक्षधर हो जाते हैं। सर्व मानव किसी आयु में, सर्व मानव किसी आयु में सर्वाधिक लोगों के लिए अर्थात सर्वमान सर्व सर्व मानव में सुख चाहते रहे। इसके पुष्टि में सह अस्तित्व रूपी अध्ययन में इसकी संभावना सुलभ हुई। और ऐसा क्यों हुआ ये वर्ग में जाने का? क्योंकि शिक्षा के माध्यम से ये नहीं हो पाया। बहुत सारे लोग एक समय ऐसा मान लेते हैं कि अब भैया चीज़ें ठीक होने वाली नहीं है, सबका तो पता नहीं, अपना कुछ कर लो, है ना। तो जबकि सर्व मानव किसी आयु में, अर्थात जो 12 से 20 तक की आयु बताई, सर्वाधिक लोगों के लिए अर्थात सर्व मानव में सुख चाहते रहे, इसके पुष्टि में अब क्या हो रहा है, सहअस्तित्ववादी अध्ययन करने से इसकी संभावना एक बार फिर से बलवती होती है, इसकी ये संभव हो सकता है, ये ऐसी अपने को पता लगता है। अभी एक ही मानव किसी आयु तक सबका अथवा ज़्यादा लोगों का सुख चाहता और कुछ अधिक आयु के अनंतर अपने परिवार स्वयं की सुविधा संग्रह पर तुल जाने के रूप में देखने को मिलता है। जो अभी अपन ने बात की, क्या होता है उम्र बढ़ने के साथ साथ फिर पहले लगता था सबका शुभ हो, फिर लगता है कि भैया अपनी जाति वालों का, जैन वालों का ही शुभ हो जाए, तो जैन में दिगंबरों का ही सुख हो जाए, फिर ये लगता है बाकी छोड़ो भैया अपने परिवार का सुख हो जाए, फिर उसके बाद अपने परिवार अपने और यहाँ तक कि स्वयं की सुविधा संग्रह पर तुल जाने के रूप में देखने को मिलता है। पहले अपने परिवार का, अपने भाई बहनों का भी सोचते थे, फिर लगता है भाई बहन तो ठीक है, अपने ही ठीक हो जाए। इस तरह से ये दिखाई देता है। माने क्या हो रहा है, आदमी की देखिए कितनी विडंबना है, उम्र बढ़ने के साथ साथ जो विशालता बढ़नी चाहिए थी आदमी के व्यक्तित्व में, प्रतिभा संपन्नता बढ़ रही है उम्र बढ़ने के साथ, और जो उसका व्यक्तित्व का विकास होना चाहिए था, एक जो विशालता उसके विचारों में होनी चाहिए थी, बाबा ये कह रहे हैं कि सिंपल ऑब्जर्वेशन से दिखाई देता है कि जिस विशालता से शुरू करता है, माने 12 साल से 20 साल का बच्चा उम्र बढ़ने के साथ साथ संकीर्णता की ओर चला जा रहा है, बजाय विशालता के। ये हमारी परंपराओं का फेल्योर है, उसके सदकामना की हत्या हो गई। इनमें संतुलन स्थापित करने के लिए अब क्या किया जाए? जो हो रहा है वो तो ठीक है, अब कुछ करना होगा, केवल समीक्षा से बात नहीं चलेगी। तो इसमें संतुलन स्थापित करने के लिए मध्यस्थ दर्शन के अनुसार चेतना विकास मूल्य शिक्षा सुलभ अर्थात सह अस्तित्ववादी शिक्षा का लोक व्यापीकरण करने की आवश्यकता है। जैसा कि अनीता भी दीदी ने बहुत अच्छा प्रेजेंटेशन किया, बहुत सारे लोगों को पता ही होगा, वो रायपुर में है ना इस तरह का अभिभावक विद्यालय चला रही हैं बहुत सालों से। जैसा कि उन्होंने बनाया कि लगभग 2011 से शुरू किया था, 8-9 साल हो गए हैं। और वो और उनकी टीम, हाँ, और भी हम सब साथियों के जो भी छोटा मोटा योगदान देते रहे, उन लोगों ने ये इस बार घोषणा ही की इसी मंच पर, है ना, कि जो भी बहन है, भाई बहन इस तरह की चेतना विकास मूल्य शिक्षा के लोक व्यापीकरण में काम करना चाहते हैं, प्राइमरी तक का सारा लिटरेचर उनके पास उपलब्ध है, ट्रेनिंग भी देंगे, आएंगे भी आवश्यकता पड़ने पर, है ना। तो इस तरह से हम सबको अपने समय का सदुपयोग भी करना चाहिए और इस तरह के चेतना विकास मूल्य शिक्षा, क्योंकि इसमें जो संतुलन को अब स्थापित करना है, ये जो बच्चों में जो विशालता का बढ़ना होना चाहिए उसकी जगह जो सिमटना हो रहा है, इसको यदि संतुलन बनाने के लिए हमें मध्यस्थ दर्शन अर्थात सहअस्तित्ववाद के अनुसार चेतना विकास मूल शिक्षा को सुलभ अर्थात सह अस्तित्ववादी शिक्षा के लोक व्यापीकरण की आवश्यकता है। तो हम सब भी महसूस करते हैं।
चारों अवस्था में संतुलित बिंदु में लाने के लिए सहअस्तित्ववादी विधि को अपनाना ही होगा। तो ये भी बात बिल्कुल ठीक है कि कुछ कुछ लोगों से काम नहीं होगा। ये सहअस्तित्ववादी काम का मतलब ये हम सबके मिलने जुलने के, क्योंकि हर मानव को ही है ना स्वयं में सुख का अनुभव करना है, अपनी सदुपयोगिता पूर्वक ही आदमी सुखी होता है। तो कैसे हम सब लोग मिल कर के है ना अपने आसपास हमारे ही भाई बंधु लोग राजनीति में भी हैं, अच्छे पदों पर भी हैं, तो पदों के साथ वो न्याय भी कर सकें। इस तरह से इस बात को है ना, ये सहअस्तित्ववादी शिक्षा का कैसे लोक व्यापीकरण हो, हम सब मुझे लगता है इसमें सोचते ही हैं और माने प्रयासपूर्वक है ना इस पर काम करेंगे। ऐसा अध्ययन से ये सब उदय होता ही है अपने में इस तरह के चित्रण, और उस चित्रण के कैसे घटित कराया जाए उसके लिए विचार है ना और फिर प्रयास, ये सारा तो बहुत ही सुखद संभावनाएं ऐसा दिखाई दे रहा है कि सहअस्तित्ववादी शिक्षा के लोकव्यापीकरण से इसकी संभावना है कि जो संकीर्णता, जो जो विशालता के साथ मानव शुरू करता है, उस विशालता को पाने में सफल हो जाए। सभी वस्तुएं अपने सूक्ष्म रूप में परमाणु के रूप में मूल मात्रा है। रचना के रूप में बड़े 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 छोटे इकाइयों के रूप में हमें उपलब्ध है। तो जितनी भी वस्तुएं हैं, जितना भी पदार्थ जगत है, वो सारा का सारा मूल रूप तो उसमें परमाणु ही है। यही रचना के रूप में बड़े छोटे इकाइयों के रूप में हमें उपलब्ध है, खनिज के रूप में उपलब्ध है। इन उपलब्धि के साथ हमारे भविष्य की डोरी बंधी रहती है। क्या बात है। तो इस ये जो धरती है है ना, जो है ना पहले अध्यायों में स्पष्ट हुआ ऊष्मा और धरती का संतुलन, तो इसके साथ इन उपलब्धि के साथ हमारे भविष्य की डोरी बंधी हुई है, है ना। आज हमने जो कुछ भी आचरण किया, कार्य व्यवहार किया, अव्यवस्था में आचरण किया, इसका फल परिणाम आज ना हो, बरसों में भी हो, हमें भोगना ही पड़ेगा। तो कई बार परिणाम थोड़े दूर होते हैं, दूरगामी होते हैं, है ना, आज नहीं दिखाई देते। आज जंगल काटेंगे तो कल ही पानी, कल ही बरसात रुक जाएगी, ऐसा नहीं होता है, है ना। लेकिन दूरगामी परिणाम है, लेकिन हमें भोगना ही पड़ेगा। अब जब इसमें लिख रहे हैं हमें भोगना ही पड़ेगा, तो कुछ लोग सोचते हैं यार अपने को क्यों भोगना पड़ेगा, अपन तो ऑलरेडी पचास के हो गए, सत्तर के हो गए, तीस के हो गए, तीस साल तो धरती चलेगी, अपन तो निकल लेंगे तब तक। तो इसका मतलब है अभी हम अपने आप को शरीर ही माने हुए हैं। जीवन की अमृतता पता चलेगी तो पता लगेगा अपने को ही बार बार आना है भाई। इस धरती को बनाए रखने में अपना, अपने लिए अपन इस धरती को बना के रखना चाहते हैं। क्यों? तो ये जब बात कर रहे हैं तो मानव जाति की बात कर रहे हैं ना, तो हम मानव जाति को इसको भोगना पड़ेगा ये, क्योंकि नहीं तो हम बात करते हैं सहअस्तित्ववादी और सोचने लगते हैं बहुत ही व्यक्तिवादी, है ना। तो लगता है नहीं यार क्या हो गया, फॉसिल फ्यूल नहीं भी चलेगा तो तीस साल तो चल ही रहना यार, ऐसा वैज्ञानिक बोल रहे हैं, अपने को तो तीस तीस साल ही और जीना है, है ना। तो ऐसा नहीं कहा जा रहा है। तो क्या कह रहे हैं हम, आज हमने जो कुछ भी आचरण किया, कार्य व्यवहार किया, अव्यवस्था में आचरण किया, इसका फल परिणाम आज ना हो, बरसों में भी हो, हमें भोगना ही पड़ेगा, हमें मतलब मानव जाति को भोगना ही पड़ेगा। और मानव के रूप में जीवन के अमृत को समझ में आने पर पता लगता है, यही हमारी माने धरती जो है इस पर परंपरा बनी रहे, इसके अर्थ में यदि ये बिगड़ती है तो इसको हम सब भोगते ही हैं, इसकी बात कर रहे हैं। और एक मज़ेदार बात इसी से मुझे ये समझ में आई या ये शेयर करने जैसी लगती है कि कई बार बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भैया वो तो उसकी ज़िंदगी तो बढ़िया से निकल गई, है ना, बढ़िया खाया पिया एंजॉय किया, है ना, और कोई उसको ऐसा भी नहीं कह रहे कि उसको कोई तकलीफ हुई, बच्चे भी बढ़िया सेटल्ड हो गए, सब कुछ बढ़िया हो गया, माने जिसको आजकल की भाषा में, भौतिक भाषा में अपन जो बढ़िया कह रहे हैं, तब भी भैया कुछ भी बढ़िया नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि जीवन ने शरीर जिस लिए लिया था, जो अनुभव पाने के लिए, जो निरंतर सुख को पाने के लिए प्रयास था, उसमें तो शून्य ही हो गया, तो फाइनली तो घाटे का ही सौदा रहा, है ना। तो अच्छा खाना पी के निकल जाना ये कोई बहुत अच्छी उपलब्धियाँ नहीं है, क्योंकि फाइनली उपलब्धि तो मानव को ज्ञान की ही हो रही है, जब तभी उसकी निरंतरता बन रही है। और दूसरी स्थिति में देखें तो जो दूर से ऐसा दिखाई देता है कि बहुत कुछ अच्छा चल रहा है दूसरों के साथ संबंध, ये तो बहुत निश्चित ही है कि यदि हम ज्ञान संपन्न नहीं हो पाते हैं तो संबंधों का निर्वाह नहीं कर पाते हैं और अपने ही विचारों में उलझन बनी रहती है और मूल रूप में वही समस्या है। तो विचारों में उलझन ही समस्या है, ना कि भौतिक सुख सुविधाएँ हमें भौतिक सुविधाएँ सुख जैसा लगती हैं, ऐसा होता नहीं है, है ना। इसको भी अपने को बार बार अच्छे से जांचना चाहिए। तो इस प्रयत्न से यह भी समझ में आता है कि वर्तमान में हमें सदा सदा के लिए समझदार होना ही है। समझदार रहने के लिए आवश्यक है कि समझदारी परंपरा को बनाए रखने के लिए प्रयत्नशील भी रहना है। यही मानव की स्थिति गति का मतलब है। तो हम यदि समझदार हो जाएं तो स्थिति में तो गति में समझदारी को मानव परंपरा में बनाए रखने के लिए प्रयत्नशील भी रहना है। यही मानव की स्थिति गति का मतलब है। हर मात्रा में स्थिति गति एक स्वाभाविक क्रिया है। तो मानव भी एक मात्रा है, मतलब एक इकाई के रूप में है, तो हर मात्रा में स्थिति गति रहती है। तो इस तरह से मानव में भी स्थिति और गति एक स्वाभाविक क्रिया है। स्थिति गति के संयुक्त रूप में ही हर क्रिया को पहचाना जाता है। स्थिति छोड़ के गति के संयुक्त रूप में ही हर क्रिया को पहचाना जाता है, वस्तु के आचरण को पहचाना जाता है। गति में आचरण, स्थिति में फलन बना रहता है। यही यथा स्थिति का स्वरूप है। जब कह रहे हैं यथा स्थिति तो स्थिति और गति, स्थिति में फलन, जैसे कोई परमाणु का गठन उसकी स्थिति है और उसका जो आचरण व्यक्त हो रहा है ध्वनि ताप विद्युत के रूप में, वो पता। जैसे अच्छा उदाहरण दे ही रहे हैं, जैसे लोहे में कठोरता भौतिक आवश्यकता है, उसके स्थिति गति में इसका प्रमाण हो पाता है। लोहा का उपयोग करना उसका गतिशीलता का तात्पर्य हुआ। इसी आधार पर हम लोहे को उपयोग कर पाते हैं। जैसा मानव अपने शक्ति को, बल को प्रभावित कर लोहे का परीक्षण करता है, तभी लोहे के प्रति विश्वास हो पाता है, क्योंकि लोहे के आचरण को वो हर बार वैसा ही पाता है। इसमें मानव काफ़ी सफल तो लोहे के प्रति मानव काफ़ी सफल हो चुका है। बहुत सारी वस्तुओं के साथ परीक्षण निरीक्षण किया जा चुका है। तो मानव ने बहुत सारी वस्तुओं के साथ लोहा एक उदाहरण दिया। लोहा है, लकड़ी है, हम सब जानते ही हैं। बहुत सारी वस्तुओं के साथ परीक्षण निरीक्षण किया जा चुका है, निश्चय को पा गया और इन सब के बारे में वो निश्चितता को पा गया है। इस निश्चयता के आधार पर अनेक प्रौद्योगिकी कार्यशील रहना देखा जा रहा है। इसको मैं बोल मतलब ऐसे भी हम लोग चर्चाएँ करते ही हैं कि क्या फ़ायदा हुआ हम यदि लोहे की, लोहे के आचरण को पहचान लिए। तो पहले भी तो हम घर बनाते थे तो आप पहले के घर बनाए, बनाते हुए देखेंगे, मुझे याद है जिन घरों में मैं रहता था, उसमें जो चूने की दीवार होती थी, है ना तो काफ़ी मोटी दीवार थी, है ना। अब हम यदि लोहे के आचरण को समझ गए तो हम क्या कर रहे हैं कि उसमें हमें पता है कितना वज़न उठा सकता है तो हमने बड़ी बड़ी मंजिलें बना दी। ये एक अलग बात है जो प्रदीप भाई ने कही, मुझे बहुत बढ़िया लगी कि पहले लोहा जो हज़ारों सालों में बनता है है ना, और सौ साल में उसमें रस्ट लग के बर्बाद हो जाता है और हम ज़मीन से निकाल निकाल के यूज़ कर रहे हैं, जबकि लकड़ी पचास साल में एक अच्छा पेड़ तैयार हो जाता है और तीन सौ चार सौ साल तक वो देता है। तो हमें इन सब चीज़ों को भी समझना पड़ेगा कि इनके आचरण को हम लोकल चीज़ों को कैसे उपयोग में करें। बट यहाँ ये कहने का मतलब है कि जैसे ही हम आचरण को निश्चितता को पहचान लेते हैं, वो तो हमारा विवेक उदय नहीं हुआ, इसलिए हम दुरुपयोग कर रहे हैं, है ना। नियम को पहचानने से हम सदुपयोग भी कर सकते हैं चीज़ों का। जैसे लोहे का यदि हमें एक खनिज का रोल समझ में आ जाए, पेट्रोल का रोल समझ में आ जाए, कोयले का ये समझ में आ जाए कि ये धरती की अपनी इंटरनल व्यवस्था को बनाए रखने के लिए, तो हम उसको बनाए, बने रहने देंगे, उसमें हस्तक्षेप नहीं करेंगे। तो ये पता किसी प्रौद्योगिकी में, प्रौद्योगिकी माने टेक्नोलॉजी में भागीदारी करने की इच्छा से ही तकनीकी शिक्षा को हम आचरण करते हैं। इसी आधार पर सारी टेक्नोलॉजी को हम आचरण में माने व्यवहार में ला पा रहे हैं और इसमें सार्थकता भी दिखाई पड़ती है। इसका प्रमाण अनेक लोग प्रौद्योगिकी में भागीदारी करते हैं। प्रौद्योगिकी विधा में अनेक लोग सफल होते हुए भी, अब ये मजेदार बात है, प्रौद्योगिकी में तो हम सफल हो गए, तो प्रौद्योगिकी विधा में अनेक लोग सफल होते हुए भी मनः स्वस्थता में प्रमाणित होना अभी तक बना नहीं। तो प्रौद्योगिकी में हम भले ही सफल हो गए हैं, मन स्वस्थता में सफल नहीं हुए, क्योंकि प्रौद्योगिकी में सफल होना का मना स्वस्थता के सफल होने से लिंक नहीं है। मना स्वस्थता के विधा में प्रमाणित होने के लिए मानव को पहचानना प्रधान हो जाता तो हम मटेरियल को पहचान लें, लोहे के आचरण को पहचान लें, है ना, लकड़ी के आचरण को पहचान लें, गाय, घोड़े, गधे, बैल के आचरण को पहचान लें, इससे मन स्वस्थ होने वाला नहीं है। हम इनके आचरण को पहचान के इनके साथ व्यवसाय या नियमपूर्ण ढंग से, है ना, सुविधाओं को पा सकते हैं। मन की स्वस्थता के लिए तो मानव को पहचानना होगा। और जब अपन मानव कहते हैं तो ऐसा लगता है दूसरे को पहचानना, मैं भी मानव हूँ मतलब अपने को पहचानना पड़ेगा। अर्थात अपने ही आशा, विचार, इच्छा, है ना, और संकल्प और प्रमाण अपने में जो होने वाली क्रियाएँ हैं, अर्थात जीवन और शरीर के संयुक्त स्वरूप को अपने को पहचानना होगा। तो मन स्वस्थता की विधा में प्रमाणित होने के लिए मानव, होने के लिए मानव को पहचानना प्रधान हो जाता है। मानव को पहचानने बिना, है ना, ये पहली बात से लिंक कर रहे हैं कि मानव से व्यवहार करने के लिए एक मानव को दूसरे मानव को पहचानना होगा। तो मानव को पहचाने बिना मन स्वस्थता का प्रमाण होता नहीं है। मानव का पहचानना समाधान समृद्धि पूर्वक जीता हुआ न्याय को प्रमाणित करने से ही होता है। न्याय अपने में संबंध मूल्य मूल्यांकन उभय तृप्ति के रूप में स्पष्ट होना पाया जाता है। तो मानव को पहचाने बिना, इसीलिए बाबा बार बार इतना ज़ोर दे रहे हैं कि भैया मानव को नहीं पहचान पाए, है ना, यही एक चूक हो गई है ना। और और कई बार ऐसा भी बाबा ने कहा है कि शिक्षा में मानव का अध्ययन हो जाना ही शिक्षा का मानवीयकरण है। क्या शानदार बात करें कि शिक्षा में मानव का अध्ययन हो जाना ही शिक्षा का मानवीयकरण है। वस्तुओं का अध्ययन अपन कर चुके हैं, लोहे पत्थर का अध्ययन कर चुके हैं, पेड़ पौधों के खूब वर्गीकरण हो गए हैं, जीव जानवरों को पहचान चुके हैं। अब यदि कोई एक चीज छूट रही है वो है मानव का अध्ययन। तो इसके लिए अपने को शिक्षा में जो चेतना विकास मूल्य शिक्षा की बात की, मानव का अध्ययन होने से बहुत सारी चीजों में, विधाओं में परिवर्तन आएगा। तो मानव को पहचाने बिना इसके और मानव को नहीं पहचानेंगे तब तक हमारे में ना मन स्वस्थ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि मन अपने को पहचाने बिना अपनी स्वस्थता, अपने में हार्मोनी स्टेब्लिश नहीं हो पाती। वही मानव में स्वस्थता का मतलब है, अर्थात आत्मा से अनुप्राणित बुद्धि, चित्त, वृत्ति और मन का हो जाना, यही मन स्वस्थता है। तो स्वयं मानवीयता पूर्ण, अब अब आगे कह रहे हैं कि कैसे होगा। तो मानव का पहचानना समाधान समृद्धि पूर्वक जीता हुआ न्याय को प्रमाणित करने से ही होता है। न्याय अपने में संबंध, मूल्य, मूल्यांकन, उभय तृप्ति के रूप में स्पष्ट होना पाया जाता है। तो कोई किसी ने पूछा था पहले सत्र में किसी में कि ये अपनी तृप्ति और उभय तृप्ति क्या है। तो उभय तृप्ति का मतलब है दोनों पक्षों में तृप्ति का होना, परस्परता में तृप्ति। तो जब मैं व्यवहार करता हूं तो जो दूसरे तक पूरकता, उपयोगिता मेरी पहुंचती है, वहां से भी एक जो मूल्यांकन, परस्पर मूल्यांकन होता है, उसमें उभय तृप्ति की बात आती है।
तो स्वयं मानवीयतापूर्ण आचरण किए बिना दूसरे मानव में मानवीय आचरण को पहचानना बना ही नहीं। ये और मज़ेदार बात है। इसको दूसरे शब्दों में कहें तो बाबा ये कह रहे हैं कि गुरु तब गुरु वो है जो शिष्य नहीं बनाता है, बल्कि गुरु बनाता है। है ना? क्यों? क्योंकि जब कोई जिज्ञासु गुरु बनता है, तभी सही अर्थों में वो गुरु को पहचानता है और उसके बाद जो परस्पर मूल्यांकन होता है, उसकी तृप्ति है, उसका उत्सव है। यहाँ ऐसी बात को कह रहे हैं कि स्वयं मानवीयतापूर्ण आचरण किए बिना दूसरे मानव में मानवीय आचरण को पहचानना बना ही नहीं, है ना? तो जब स्वयं मानवीयतापूर्ण आचरण करते हैं, तब दूसरे के मानवीयतापूर्ण आचरण का सम्मान कर पाते हैं। उससे कम में होता नहीं है। इसका प्रयोग इस प्रकार से किया जा सकता है, एक छोटे प्रयोग की बात कर रहे हैं कि एक व्यक्ति जो मानवीय आचरण करता है और दूसरा भी करता है। अब ये दो व्यक्ति हैं, दोनों मानवीय आचरण करते हैं। अब क्या होगा? इनकी परस्परता में कार्य व्यवहार को आकलित किया जाए और प्रयोग अनुसंधान को भी आकलित किया जाए तो मानवीय आचरण का मूल्यांकन परस्परता में हो। तो दोनों उभय तृप्ति को पाते हैं, दोनों एक दूसरे का ठीक ठीक मूल्यांकन कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि मूल्यांकन परस्परता में ही होगा, ये स्पष्ट हो जाता है। इसी क्रम में अब दूसरी स्थिति लेते हैं तो एक स्थिति तो ये ली कि दोनों मानवीयता आचरण से संपन्न है है ना? अब दूसरी स्थिति लेते हैं, इसी क्रम में आगे एक व्यक्ति तो मानवीय आचरण करता है और दूसरा करता नहीं। उस स्थिति में क्या होगा भाई? ये बहुत सारे लोगों का परिचय शिविरों में भी सवाल बना रहता है और ये भी रहता है कि यार हर बार मैं ही क्यों अच्छा बनूं? मतलब मैं ही क्यों मानवीयतापूर्ण आचरण करूँ, है ना? तो यहाँ कह रहे हैं कि उसी क्रम में अब क्या हो रहा है, आगे एक व्यक्ति तो मानवीय आचरण करता है और दूसरा करता नहीं। उस स्थिति में जो मानवीय आचरण करने वाला है, उसको स्वयं में विश्वास रहता है वो अपने में विश्वस्त रहता है, सुख को अनुभव करता है। तो इसलिए मानवीय आचरण हमें करना कोई करे या ना करे, क्योंकि ये अपनी तृप्ति का स्वरूप है ना? ना करने वाले में अब जो मानवीय आचरण नहीं कर पा रहा है, उसमें स्वयं में विश्वास रहता नहीं ना? तो ये कोई बंधन की बात नहीं है, स्वतंत्रता की बात है, ये चॉइस की बात है है ना? क्योंकि जब मैं मानवीयतापूर्ण आचरण करता हूँ तो ये अपनी तृप्ति के लिए कर रहा हूँ, है ना? अब देखिए तीसरी स्थिति तो पहली स्थिति थी दोनों मानवीय आचरण से संपन्न, दूसरी स्थिति एक व्यक्ति मानवीय आचरण से संपन्न, दूसरा मानवीय आचरण से संपन्न नहीं है। तीसरी स्थिति, अब तीसरी स्थिति यही है कि दोनों ही मानवीय आचरण नहीं करते। अब क्या होगा उनके संवादों में? तब व्यसनों के संवाद में व्यसनों में सहमत होने की बात आती। तो अब बात आती है मिलके शोषण कैसे करेंगे।
ना? यदि यदि कहीं पे तालमेल बनता भी है तो अधिक से अधिक लाभ कमाने के लिए, है ना? चलो कहीं घूमने जाते हैं तो जो मनोरंजन के लिए, अर्थात जो भोग व्यसय व्यसन है, उन, तब उन्हीं व्यसनों के संवाद में, व्यसनों में सहमत होने की बात आती है। आपराधिक कार्य, आपराधिक विचारों में कुछ कुछ सहमत और असहमत होने वाली स्थिति आती है। अच्छा मज़ेदार बात है कि आपराधिक कार्यक्रम या विषयों में लगा हर चीज़ पे सहमत होना संभव नहीं है, क्योंकि प्रिय हित लाभ दो व्यक्तियों का समान होता ही नहीं है। ना लगा कुछ समय के लिए समानता जैसी लगती है, उसका टूट जाती है है ना? तो मुझे जो अच्छा लगता है वो कुछ देर के बाद आपको अच्छा लगता नहीं है, क्योंकि शरीर सापेक्ष है और शरीर हमारे समान है नहीं। इस प्रकार बहुत माने बहुत ही ज़बरदस्त है। इस प्रकार जांचने से कोई निष्कर्ष निकलता नहीं है। तो जब दो व्यक्ति जो कि आपस में दोनों ही मानवीयतापूर्ण आचरण में नहीं है तो कुछ निकल के आता नहीं है। उक्त घटनाओं, कुछ निष्कर्ष नहीं निकल पाते, सार्थक निष्कर्ष नहीं निकल पाते, निश्चयन नहीं हो पाता, जिसको मैं कह रहा था कि अमानवीयता का बहुत अच्छा सर्वे भी कर लें, बढ़िया डेटा शीट बना लें, दस हज़ार लोगों का सर्वे करें तो यही निष्कर्ष आएगा कि मानव तो भोगवादी है है ना, भोग को ही करना चाहता है, इस तरह के उल्टे पुल्टे निष्कर्ष आ जाते हैं। तो उसमें तो ये भी पता नहीं चलेगा, है ना, जो मुझे अच्छा लगता है उदाहरण के सबका सर्वे करें और पूछें, भैया कितने लोग गुस्सा करते हो, क्रोध कितने लोगों को आता है? तो आपका सर्वे में आप एक लाख, दस लाख लोगों का सर्वे करोगे, पता लगा नौ लाख से अधिक लोग 95 परसेंट, नाइन्टी नाइन परसेंट से अधिक लोग तो गुस्सा करते हैं। तो यदि आज की वैज्ञानिक मानसिकता से आकलन करें तो ये ये निष्कर्ष निकल आएगा कि गुस्सा करना मानवीय स्वभाव है। क्यों? क्योंकि प्रचलित मानव गुस्सा करता हुआ पाया जाता है। अब दूसरे ढंग से देखें तो बाबा कह रहे तो अमानवीय स्वभाव है, स्नेह करना मानवीय स्वभाव है, प्रेम पूर्वक जीना मानवीय स्वभाव है है ना, एक दूसरे का पूरक होना मानवीय, और यहाँ तो अपन का निकल के आ रहा है भैया गुस्सा करना, क्योंकि सब कर रहे हैं। तो फिर क्यों कह रहे हैं कि ये स्वभाव नहीं है? क्योंकि क्रोध में खुद भी आदमी रहना नहीं चाहता, उस स्वभाव उसको कह रहे हैं जो मुझे स्वीकृत भाव है। तो ये तो ऐसा भाव है जो ना मुझे स्वीकृत है, दूसरे को तो स्वीकृत है ही नहीं। इसलिए अमानवीयता में जीते हुए भी लोग, जिसको कहा था कि भ्रमित मानव, जैसे वो अंश भी व्यवस्था में होना चाहता है और भ्रमित मानव भी व्यवस्था का ही पक्षधर है, तो ये पता लगता है कि आज भले ही वो गुस्सा करता है, लेकिन हर आदमी यदि उसी से दूसरा सवाल पूछा जाए कि तुम इससे फ्री होना चाहते हो, तो बिल्कुल यही बोलता है भैया इससे निजात पाना चाहता हूं, है ना। तब जाके ये मान, वो वही पूछ पाएगा जिसको मानवीयता की कुछ खुशबू आई हुई है, है ना। तो फिर ये पता चलेगा कि ये मानवीय स्वभाव नहीं है, ये मानवीय अपेक्षा में अमानवीय स्वभाव है। तो उक्त घटनाओं से तो यदि हम अमानवीयता का अध्ययन करते हैं भैया, कुछ निष्कर्ष नहीं निकाल निकल पाते। इसीलिए आज के जितने भी मनोवैज्ञानिक सर्वेक्षण होते हैं, इससे उल्टे पुल्टे निष्कर्ष निकलते रहते हैं।
तो सर्वेक्षण ऑब्जर्वेशन गलत नहीं है, ऑब्जर्वेशन को कैसे इंटरप्रेट करना है इसमें गलती हो रही है। उक्त घटनाओं से हमें पता लगता है कि हर जागृत मानव अपने में व्यवस्था रूपी आचरण पूर्वक ही अपनी पहचान बनाए रखता है। यही यथास्थिति का, अब यहाँ से मानव की यथास्थिति का निश्चयन हो रहा है। क्या? कि हर जागृत मानव अपने में व्यवस्था रूपी आचरण पूर्वक ही अपनी पहचान बनाए रखता है। यथास्थितियों का निश्चयन विधि से हम यह अध्ययन कर चुके हैं। हाँ, क्या अध्ययन कर चुके हैं कि पदार्थ अवस्था का निश्चयन, प्राण अवस्था, जीव अवस्था का निश्चयन विधियाँ विश्वास योग्य हो चुकी हैं। तो हम पदार्थ, प्राण और जीव अवस्थाओं में तो निश्चयन कर चुके हैं और उससे हम विश्वस्त हो गए हैं, विश्वास को पा गए हैं। मानव अभी तक इन तीनों अवस्थाओं में विश्वास किया है, उसी के आधार पर अपने ढंग से सफलता भी पाया है। अपने ढंग का क्या मतलब? अपने ढंग से सफलता पाया मतलब, अपने ढंग का मतलब सुविधा, संग्रह सुविधा के अर्थ में सफलता को प्राप्त कर चुका है। तो कितना अच्छा, इसीलिए मैं कई बार बोलता हूं कि अध्ययन करते समय किताबों का होना, अभी तो अपन पठन ही कर रहे हैं, पठन में किताबों का होना बहुत जरूरी है। बिना किताब के जब हम पठन करते हैं, अध्ययन करते हैं, ये हम अपने तर्क लगा रहे हैं, जिस इसमें इसके बावजूद भी मैं भी अपने बहुत सारे तर्क लगा रहा हूं, बट बाबा के जब तर्क को देखते हैं, एक जागृत व्यक्ति किस तरह से सिंपल भाषा में उन तर्कों को रख रहा है, तो हमारा ध्यान आकर्षण हो जाता है। तो मैं ये कहूँगा कि ये इस ये जो सत्र अपन कर रहे हैं, मेरा ये अनुरोध रहेगा सभी से, अभी तो अपन पढ़ ही रहे हैं पेज वाइज, इस सत्र होने के बाद कम से कम एक दो बार इन्हीं पेजों को फिर से हम पढ़ें और अपने ही मन को, विचार को, विश्लेषण को, तुलन को, चित्रण को इसमें सजोएं। हाँ, तो अपने में बहुत सारी चीजें स्पष्ट होंगी। क्योंकि अभी तक तो क्या कह रहे हैं कि जो मानव अपने ढंग से सफलता पा गया, किसमें? मिट्टी, पत्थर, पेड़ पौधे, पशु पक्षियों के साथ। क्या मतलब हुआ अपने ढंग का? अपने ढंग का मतलब संग्रह सुविधा के अर्थ में सफलता को पा चुका है, मना स्वस्थता के अर्थ में नहीं। भले ही, और उसमें भी क्या हुआ, भले ही सबको सुविधा संग्रह सुविधा ना मिला हो। इस प्रकार हम मानव अपने आवश्यकता को सुदृढ़ रूप में परिपक्वता विधि से प्रमाणित करने के क्रम में ही अखंड समाज तक पहुंचने की भावना है। यदि हम सही अर्थों में अपने में देखेंगे हम क्या चाहते हैं, आवश्यकता क्या है, तो हम यहाँ तक पहुंचेंगे ही कि हमें फाइनली ना अखंड समाज तक पहुँचने की संभावना है, या यही हम चाहते हैं। अखंड समाज सूत्र सार्थक होने के उपरांत ही सार्वभौम व्यवस्था व्याख्यायित होता है। तो जब तक हमारे में, देखिए दो चीज़ों की बात कर रहे हैं, अखंड समाज और सार्वभौम व्यवस्था। तो जब तक मानव अपने में अखंडता को नहीं महसूस करता है समाज के रूप में, तब तक सार्वभौम व्यवस्था नहीं हो पाती है। तब जब तक समाज भाषा, जाति, रंग, संप्रदाय, वर्ग इन सब में बटा हुआ है, तब तक ये बात नहीं बन पाती है। तो अखंड समाज सूत्र सार्थक होने के उपरांत ही सार्वभौम व्यवस्था व्याख्यायित होती है। यही विज्ञान और विवेक का सार्थक कारगर स्वरूप होगी। इस क्रम में हमारे ध्यान देने का मुद्दा मानव, मानवत्व, मानवीयतापूर्ण आचरण, अखंड समाज, सार्वभौम व्यवस्था सूत्र व्याख्या का अध्ययन है। तो इस तरह से सारा अध्ययन अखंड समाज सूत्र सार्थक होने के उपरांत ही सार्वभौम व्यवस्था व्याख्यात होगी। यही विज्ञान और विवेक का सार्थक कारगर स्वरूप है। यहाँ पर ही अब विज्ञान और विवेक, जिसको बार बार विवेक सम्मत विज्ञान और विज्ञान सम्मत विवेक कहते हैं, तो यहाँ पर ही अब विज्ञान और विवेक का परस्परता में पूरकता विधि से, क्योंकि विवेक का मतलब जो अपन ने चर्चा की थी सुबह, विवेक का मतलब है लक्ष्य स्पष्ट हो गया, लक्ष्य स्पष्ट हो गया है ना, सभी का समाधान समृद्धि अभय सहस्तित्व या अखंड समाज सार्वभौम व्यवस्था। अब विज्ञान कैसे हमें इन वस्तुओं का उपयोग सदुपयोग करना है, यहाँ से वहाँ तक का दिशा निर्धारण कैसे हो, इसके लिए दोनों मिलकर के सार्थक और कारगर स्वरूप हो पाएगा। इस क्रम में हमारे ध्यान देने का मुद्दा मानव, मानवत्व, मानवीयतापूर्ण आचरण। तो हमें क्या ध्यान देना है? मानव का अध्ययन हो जाए, मानवत्व तो स्पष्ट हो जाए, मानव का त्वा क्या है, स्वभाव क्या है, मानवीयतापूर्ण आचरण स्पष्ट हो जाए, अखंड समाज स्पष्ट हो जाए, सार्वभौम व्यवस्था का सूत्र रूप क्या है और व्याख्या का स्वरूप क्या है, अर्थात जीने का स्वरूप क्या है, ये स्पष्ट हो जाए। इन अध्ययन कार्यों में एक प्रधान मुद्दा यह है, हर मानव का क्या प्रयोजन है, प्रयोजन क्या है, हर मानव का प्रयोजन क्या है। फिर लिख रहे हैं हर मानव का प्रयोजन यही है, आचरण में इसको संकल्प की बात कर रहे थे, है ना, आचरण में निष्ठा अध्ययनगामी विधि से और उसमें स्थिरता संकल्पित हो जाना अनुभवमूलक विधि से। तो यही मानव का प्रयोजन है, क्योंकि ऐसा होने से ही प्रयोजन का मतलब जो उसका धर्म है वो सफल हो जाए, मानव सुख धर्मी है तो वो सफल हो जाए। इसके दूस इसके बाद तो स्वयं सुखी हो गया, इसके बाद क्या प्रयोजन है, इसके अनंतर माने इसके बाद प्रयोजन है व्यवस्था में प्रमाण आचरण, व्यवस्था में प्रमाण आचरण का। अब स्वयं यदि सफल हो गए तो उसका प्रमाण कहाँ पे देना है, परंपरा में, व्यवस्था में। इसके बाद प्रयोजन की अंतिम ऊंचाई क्या है?
सार्वभौम व्यवस्था को स्थापित करना, उसमें अपनी को व्यक्त करना। तो स्वयं सुखी होना, जिसको कह रहे हैं क्रियापूर्णता, उसका प्रमाण पहला कहाँ देना? व्यवस्था में, परिवार रूपी व्यवस्था में, और उसकी अंतिम सफलता ऊंचाई क्या है? अखंड समाज सार्वभौम रूपी व्यवस्था को स्थापित करना, अपने योगदान, अपनी को निभाना। इस तरह से गठन पूर्णता हो चुकी है। क्रिया पूर्णता के फलस्वरूप स्वयं सुख संपन्न हो जाना और आचरण पूर्णता में उसका कल्मिनेशन या उसकी हाइट या उसकी सार्थकता या उसका प्रयोजन या उसका प्रमाण को प्रस्तुत कर देना। इस तरह से इसकी बात कर रहे हैं। तो गठन पूर्णता, क्रिया पूर्णता और आचरण पूर्णता। अभी मानव, अब अभी की क्या बात है? अभी मानव सबको पहचानते हुए मानव की पहचान, मानव को पहचानने की विधा में सर्वाधिक पिछड़ा हुआ है। एक तरफ़ तो हम बहुत सफल हो गए वैज्ञानिक जगत में, है ना? हमसे ये पूछ लो, सूरज यहाँ से कितनी दूर है, चाँद कितनी दूर है, कैसे सैटेलाइट भेजेंगे, है ना? और अब तो हम एक एक है ना, हमारे पास ऐसे यंत्र आ गए हैं और अब तो आरोग्य सेतु लगा दो, आप अपने घर से बाहर कदम रखोगे तो उस पर सूचना मिल जाएगी कंट्रोल रूम में कि आप बाहर निकल गए, है ना? तो इतना हम सबको पहचान गए बहुत सारी चीज़ों को, लेकिन अपने ही घर में अपनी पत्नी को नहीं पहचान, अपने ही बच्चे को नहीं पहचान मतलब उसको समझते नहीं है, अपने ही माता पिता की अपेक्षाओं को नहीं समझ पा रहे हैं, क्या विडंबना है। तो अभी मानव सबको पहचानते हुए भी मानव को पहचानने की विधा में सर्वाधिक पिछड़ा हुआ है है ना? तो ऐसे सब सर्वाधिक हम पिछड़ गए। इसकी भरपाई ज्ञान विज्ञान विवेक पूर्ण कार्य व्यवहार से ही कर सकते और कोई तरीका नहीं है। इसके लिए ज्ञान विज्ञान विवेकपूर्ण कार्य व्यवहार से ही होगा। इसका मतलब यह हुआ कि तीनों अवस्था की इकाइयों में अपने त्वा सहित व्यवस्था एवं समग्र व्यवस्था में भागीदारी प्रमाणित हुई। तीनों इकाइयाँ जो तीनों ही व्यवस्थाएँ हैं, तीनों ही अवस्थाएँ, पदार्थ, प्राण और जीव जगत, वो त्वा सहित व्यवस्था को कैसे प्रमाणित कर चुकी हैं? क्योंकि वो व्यवस्था में भागीदारी कर रही हैं, उससे और समृद्धि को बढ़ी है और इसी के इसी के फलन में आगे दे रहे हैं। इसका प्रमाण क्या है कि उन्होंने व्यवस्था में भागीदारी की? क्योंकि इसी के फलन में मानव मनाकार को साकार करने में सफल हुआ। इसी के फलन में, क्योंकि उनका निश्चित आचरण है, हम उसको उपयोग कर पाए, अपने मनाकार को साकार कर। अर्थात लोहा अपने व्यवस्था में अचूक रहा, कोई गलती करता नहीं है। मिट्टी, पत्थर, मणि, धातु सब अपने अपने आचरण में अचूक रहते ही हैं। इसी आधार पर मानव इनके साथ अपने सामाजिक महत्वाकांक्षाओं संबंधी प्रौद्योगिकी व्यवस्था को अथवा उत्पादन को समृद्ध बना पाया, है ना। इसीलिए ऐसा हो पाया, हम इन सब का सब उपयोग कर पाए। यदि ये सब, क्या बात है, मानव जैसा परस्पर झगड़ालू, मतभेद, विरोध, विद्रोह करने लगते तब क्या होता? यदि लोहा सीमेंट से झगड़ने लगता, है ना, सोना और चांदी में विवाद हो जाता, है ना, मिट्टी और पत्थर, पानी बोलता नहीं अब तो हम प्यास नहीं बुझाएंगे, ये आदमी तो बहुत उल्टा पुल्टा करता है, ये तो पानी पिएगा तो गले में आग लग जाएगी इसकी। ऐसा परस्पर झगड़ालू मतभेद विद्रोह करने लगता। बाबा कई बार बहुत ही संवेदनशील भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, तो क्या होता, है ना। तो यदि इसी प्रकार अन्य प्रकृति भी अपने आचरण में स्थिरता निश्चयता नहीं रखती तो क्या होता, है ना। तो किसी भी मानव का मनाकार को साकार करने की संभावना ही नहीं रहती। आप आज मकान बना के जाते और कल एक एक पिलर बोलता कि नहीं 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 यार आज मन नहीं है भाई, आज वजन नहीं उठाएंगे, बहुत हो गया, आज तो संडे है, छुट्टी है, और पूरा गिर जाती तो हमारा मनाकार कैसे साकार होता। तो किसी भी मनाकार को, किसी भी मानव का मनाकार साकार करने की संभावना नहीं रहती। तो ये निश्चित आचरण की वजह से ही हो रही है। और एक बहुत ही, माने जैसे कह रहे हैं ना कि एक सौमी चोट लगा रहे हैं कि भैया इस, इस सबको देख के भी समझ जाओ, मानव को अपनी आचरण को स्थिर करना होगा, निश्चित करना होगा। क्रमागत विधि से तीनों अवस्थाओं अवस्थाएं अपनी अपनी यथास्थिति के अनुसार निश्चित आचरण के रूप में प्रकट रहना मानव के लिए सार्थक रूप बनी। हाँ, तो ये मानव के लिए सार्थकता हो गई कि सभी अपने अपने यथास्थिति के अनुसार निश्चित आचरण के रूप में प्रकट करना तीनों तीनों अवस्थाओं का ये मानव के लिए सार्थक हुआ। परंतु मानव अन्य प्रकृति के साथ जीकर मना स्वस्थता को प्रमाणित नहीं कर ही नहीं पाया। प्रमाणित किए बिना मानव का मानवेतर सभी प्रकृति के साथ पूरक होना संभव है ही नहीं। तो मना स्वस्थता के बिना ये पूरकता संभव नहीं है। इतना ही नहीं, मानव मानव के साथ पूरक हुए बिना अन्य प्रकृति के साथ पूरक होना बनता ही नहीं। ये बहुत ही बहुत ही मार्मिक स्टेटमेंट है, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। ये क्रक्स है, क्या कह रहे हैं कि फाइनली मानव मानव के साथ पूरक हुए बिना अन्य प्रकृति के साथ पूरक होना बनता ही नहीं है। और जितने भी आज के एनवायरमेंटलिस्ट हैं, जो ये कह रहे हैं कि हम प्रकृति के प्रदूषण को रोक देंगे। मानव जब तक मानव के साथ पूरक नहीं होगा, प्रकृति के साथ पूरक होना कोई संभावना नहीं है। इसलिए हमें मानव को पहले मानव के साथ पूरक होना होगा, अर्थात मानव को संस्कारित करना होगा शिक्षा संस्कार विधि से, उसके मूल में स्वयं को संस्कारित होना होगा, उसके मूल में मानव का अध्ययन होना होगा। अभी जितने इन्वायरमेंटलिस्ट हैं, बिना मानव का अध्ययन किए हुए उनको लगता है पॉलिसी मेकिंग से, नए नियम कानून बना देने से हम प्रकृति के साथ अच्छे से जी पाएँगे। यहाँ पर बहुत स्पष्ट रूप से कह रहे हैं कि मानव मानव के साथ, पहले मानव मानव के साथ पूरक होगा, उसके बाद ही हम अन्य प्रकृति के साथ पूरक हो पाएँगे। भाई ऐसा क्यों? ये बड़ा मजेदार है भाई, ऐसा क्यों भाई? क्योंकि यदि हम मानव के साथ पूरक नहीं हुए, अर्थात अपने को ही नहीं समझ पाए, अर्थात अपनी ही आवश्यकताओं को नहीं स्पष्ट कर पाए, अर्थात हमारे में ग्रीड, अर्थात शरीर से सुखी होने का दबाव जब तक बना रहेगा, तब तक हम अपनी आवश्यकताएँ, भौतिक आवश्यकताएँ निश्चित नहीं कर पाएँगे, फलस्वरूप प्रकृति पर दबाव बनाकर रखेंगे। इसलिए कितनी कारें चाहिए, कितना बड़ा मकान चाहिए, कितने कपड़े चाहिए, कितनी ज्वेलरी चाहिए, कितना भोज है ना करना है, ये सारी चीज़ों का तय ही नहीं होगा यदि हम मानव को नहीं पहचानेंगे। और यदि ये तय नहीं होगा तो प्रकृति के साथ संतुलन संभव ही नहीं है। तो बिल्कुल एक ख्याली पुलाव है कि हम ग्लोबल वार्मिंग को रोक लेंगे बिना मानव का अध्ययन किए हुए। क्यों? क्योंकि मानव पर शरीर का दबाव है, जब तक जीवन को नहीं समझेगा, ज्ञान रूपी या अस्तित्व में व्यवस्था को नहीं समझेगा, जब और अपने को आप, क्योंकि हम भी अस्तित्व का हिस्सा हैं, तो स्वयं का अध्ययन पूरा हुए बिना, इसीलिए वो बात आती है कि मानव का अध्ययन ही शिक्षा का मानवीयकरण है या मानव का संस्कारित होने का मतलब है। इसलिए मुझे ये लाइन बहुत ही और बाबा ने बोल्ड की हुई है, मानव मानव के साथ पूरक हुए बिना अन्य प्रकृति के साथ पूरक होना बनता ही नहीं। इससे एक और सूत्र निकलता है कि हमें अपने चीज़ों को प्रायोरिटाइज करने की भी बात है। अभी बहुत सारे लोग बहुत सारी ऊर्जा है ना दूसरे कामों में लगाए हुए हैं, तो जैसे जैसे ये स्पष्टता बनेगी ये पता लगेगा पहला काम मानव को संस्कारित करना है, शिक्षा संस्कार को ही ठीक करना होगा। तो अपनी ऊर्जा का अपने ही आशा विचार इच्छा रूपी अपने ही तन मन धन को ठीक दिशा में नियोजित करने के लिए भी हमें इससे दिशा निर्देश मिल सकता है। इस पर मुझे लगता है हम सब लोग मनन एक बार क्वेश्चंस को देख लेते हैं बीच में, क्योंकि जब चर्चा कर रहे होते हैं तो बहुत सारा एक कमेंट्स को नहीं देखता हूँ, तो एक, एक बार एक नज़र मार लेते हैं। बहुत ही बढ़िया, ऑडियो ठीक है। अरे बीच में ऑडिबल था, अभी ठीक है वसुंधरा बहन? हरिहर सब।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा चल रहा है, ऐसा लग रहा है कि मेरा सौभाग्य है कि आप लोग इस बात को मैं जो कम्युनिकेट कर रहा हूँ, मैं तो क्या कम्युनिकेट कर रहा हूँ, बाबा की बात को पढ़ रहा हूँ, उसमें जो थोड़ा बहुत मनन हम लोगों ने तर्क लगाए हैं, मनन किया, उसको बता रहे हैं, है ना। तो बढ़िया, बहुत सरल लग रहा है, बिल्कुल ठीक बात है। जैसे जैसे अपन इस शास्त्रों का यदि एक बार अध्ययन हो जाएगा तो ये एक्चुअली जितनी भी श्रेष्ठ चीज़ें होती हैं बहुत सिंपल होती हैं। एक, एक जनरल सूत्र है, जनरल सिद्धांत भी है कि सच्चाइयाँ सहज होती हैं, सरल होती हैं, इसीलिए सब अपना पाते हैं, है ना। तो ये बिल्कुल ठीक है कि बहुत सरल लग रहा है, सत्यप्रकाश जी कह रहे हैं, है ना। विद्या समझ में आए तो सत्यप्रकाश जी तो हमारे काफ़ी परम, हमारे बहुत पुराने शुभचिंतक मित्रों में से हैं, बहुत ही बढ़िया भैया, है ना, और बहुत प्रयास करते रहते हैं हमेशा। बाबू नायक जी कह रहे हैं कि सही है, अभी तक के निर्णय तो चाहे व्यापार, फिल्म या गलती की बहुतायत को सर्वे में मान लिया जाता है, क्योंकि उनके पास वैकल्पिक विधि नहीं है। बिल्कुल ठीक है। You can need them many times by and reading as a Baba ji की। बहुत बढ़िया बढ़िया। तो कर्म स्वतंत्रता का लक्ष्य ना मिलने, मानव को कल्पना एवं कर्म स्वतंत्रता का लक्ष्य ना मिलने से दुरुपयोग हुआ, ये बिल्कुल ठीक बात है, है ना, कि हम हम चूक गए, है ना, हमारी कल्पना में सच्चाइयाँ नहीं समा पाई, फलस्वरूप हमारी कर्म स्वतंत्रता को डायरेक्शन, सही दिशा नहीं मिल पाई। बहुत बढ़िया। तो तीनों अवस्थाओं को उजाड़ दिया इसीलिए हमने। दूसरा, धर्मों ने ईश्वर को अलकायदा करके मानव मानव को मारने को ही अलकायदा यानी ईश्वर का कानून बोल दिया। अब इतना बड़ा चेंज कैसे? भैया बड़ा चेंज तो अपने में ही है, है ना। तो स्थिति और गति की बात है। तो गति का मतलब है दूसरों में चेंज हो जाना या अपनी ही गति इस लायक हो जाए, तो बिल्कुल बढ़िया है। और सुबह का मेरा एक क्वेश्चन मिस भी हो गया था, किसी ने कहा था कि क्या अभ्यास करना है अपने को। तो अपने में जो मूल अभ्यास है, तो पहला अभ्यास तो है कि हम ठीक से सुन पाएँ, है ना, ठीक से चीज़ों को सुन पाएँ, है ना। हट जो अपना विचारों में हट है, और जो विचारों में जो हट वो तभी निकलता है जब हमारे आवेश कुछ कम होने लगते हैं, तो हमें, या जब हमें ये पता लगता है कि मेरे में ही कुछ सुधार होने की ज़रूरत है, तो मुझे लगता है अपने में जैसे जैसे बदलेगा, है ना, चीज़ें बदलेंगी। और विपिन भाई कह रहे हैं क्या जड़ भी चयन करता है? बिल्कुल, है ना। जो प्राण अवस्था, तो जड़ जगत में ही अपन गिर रहे हैं, पदार्थ और प्राण को, और चैतन्य जगत में जीव अवस्था और ज्ञान अवस्था को। तो ये तो बिल्कुल दिखाई देता है कि अलग अलग बीज अलग अलग चीज़ों का चयन चुनाव करते हैं, तो चयन की, की बहुत ही रूढ़ स्वरूप ना वहाँ पर स्पष्ट हो रहा है, और चैतन्य में वही बहुत स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है जीवों में और मानव में, तो चयन के साथ साथ विचार और इच्छा भी वो दिखने लगा है। बहुत बढ़िया।
तो सह अस्तित्ववादी, अब आगे पढ़ते हैं। तो ये ये मुझे बहुत अच्छा लगा था कि मानव का मानव के साथ पूरक होने की ज़रूरत है, मानव का अध्ययन करने की ज़रूरत है। पहला प्रयास इन सूचनाओं को अपने में पचाना है, मानना नहीं है है ना, अपने तर्कों को लगाना है। और इसमें इस बात को यदि अपन पाते हैं तो फिर दूसरा अभ्यास इसको जीने में प्रयोग करने होंगे। इनका जैसे जैसे जीने में प्रयोग करेंगे, अपने को उससे होने वाली जो उपलब्धियाँ हैं, वैसा होने से फिर साक्षात्कार होना शुरू होगा, अवधारणाएँ बनने शुरू होंगी, अवधारणाएँ सने सने पुष्ट होंगी, है ना, जिसको कह रहे हैं बुद्धि में अवधारणा जो बनती है, कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क, जैसी सच्चाई है वैसा ही कंसेप्चुअल। अभी हमारा सच्चाई के विपरीत फ्रेमवर्क है, जैसे हमें लगता है कि हम बहुत सारे भोग से सुखी हो जाएँगे, जबकि सच्चाई इसके विपरीत है। तो धीरे धीरे मानवीयतापूर्ण आचरण से सुखी होंगे, इसका फ्रेमवर्क अपने में बनेगा और इस, इसके रूप में मानवीयतापूर्ण आचरण के प्रयोग करने से, अभ्यास करने से, व्यवहार करने से ये जो अवधारणाएँ हैं ये पुष्ट होंगी। ये एक पुष्ट होने, इसी को परिपुष्ट अनुमान भी कहते हैं। एक अवधारणाएँ एक लेवल की पुष्ट होने के बाद हमारी आत्मा इस योग्य हो जाती है कि वो अनुभव करने में सक्षम हो जाती है व्यापक में, और फिर उसके बाद बुद्ध में चैन की क्रिया जीवन में दिखाई दे रही है उसका, क्योंकि जड़ ही चेतन हुआ इसलिए बहुत ही स्मूथ ट्रांजिशनिंग को अपन देख पाएँगे, है ना। इसको इस अर्थ में बताया है कि कैसे इस बात को पता लगता है कि जड़ ही चेतन है। तो कोष गठन भेद को एक बार आप फिर से पढ़िए, है ना। वहाँ पर मानव व्यवहार दर्शन में सृष्टि दर्शन शायद चैप्टर थ्री में कहीं है, है ना, और उस वाले को पाठक भैया ने अच्छे से रखा था, उसको एक बार देखिए और फिर उस पर और चर्चा कर सकते हैं। बहुत स्मूथ है, क्रमबद्ध तरीके से अनुक्रम से चीजें घटित हो रही हैं, व्यक्त हो रही हैं, है ना। तो सहअस्तित्ववादी नजरिए से विज्ञान की क्रिया प्रक्रिया सार्थकता सुनिश्चित होती है। तो यदि सहअस्तित्ववादी नजरिए को हम पकड़ पाते हैं तो विज्ञान की क्रिया प्रक्रिया और विज्ञान की सार्थकता समझ में आने लगती है, क्योंकि सहअस्तित्ववादी विधि से विज्ञान का प्रयोजन मानव लक्ष्य सार्थक होने के लिए दिशा निर्धारित करना है। तो जो अपन ने बात की थी, मानव लक्ष्य विवेक है और उसको सफल बनाने के लिए उस प्रयोजन को, मानव लक्ष्य को सार्थक होने के लिए जो दिशा निर्धारण का काम है वो विज्ञान का काम है, वहां से उसकी सार्थकता आती है। तो मानव का लक्ष्य समाधान समृद्धि अभय सहअस्तित्व होने के कारण यह सर्व मानव में सार्थक होने की दिशा और शिक्षण के तौर तरीकों को निर्धारित करना ही विज्ञान और विवेक का प्रयोजन। तो कैसे होगा ये सफल? तो मानव का लक्ष्य क्या है? समाधान समृद्धि अभय सहअस्तित्व के होने के कारण को पहचानना और ये सर्व मानव में सार्थक कैसे हो इसकी दिशा के लिए शिक्षण तैयार प्रणालियां, इसके तौर तरीकों को निर्धारित करना, ये सब विज्ञान और विवेक।
ऐसे लक्ष्य निर्धारित करने की विधि से विज्ञान का महत्व, यहाँ से विज्ञान की महिमा, उसकी महत्व ना, ये स्पष्ट होता है। क्योंकि हम लोग पहले याद है, हम अब तो शायद पता नहीं पूछते हैं कि नहीं, पहले बहुत कॉमन पूछा करते थे, इस साइंस बून और एक कर्स है ना, ये अपने आप में अभिशाप है कि वरदान है, क्योंकि विज्ञान अपने आप में अभिशाप वरदान नहीं है। विवेक के तहत विज्ञान वरदान है, विवेकहीन विज्ञान अभिशाप है ना, और विवेक सम्मत विज्ञान मानव के लिए वरदान है। तो ऐसे लक्ष्य निर्धारित करने की विधि से विज्ञान का महत्व है। इस विधि से विवेक और विज्ञान का नजरिया और कार्य दोनों स्पष्ट हुआ। यह इस आशय को भी स्पष्ट करता है कि मानव का आचरण निश्चित होने के पक्ष में विज्ञान विवेक के अर्थ में सार्थक हो जाए, है ना। ये बहुत ही बढ़िया है कि विज्ञान की सार्थकता लक्ष्य मानव लक्ष्य को पहचानने के अर्थ में है, हथियार को बनाने के अर्थ में नहीं है ना, दारू के ठेल माने तो ठेके लगाने के अर्थ में नहीं है, ओपियम की खेती करने के अर्थ में नहीं है, है ना। ऐसे बहुत सारी चीज़ें तो हमें निरर्थकता की दिखाई देंगी और मानव लक्ष्य के पाने के लिए विज्ञान आवश्यक है, उस अर्थ में वो सफल है। और विवेक और विज्ञान फाइनली ज्ञान के अर्थ में होता है और ज्ञान, विवेक और विज्ञान तीनों ही सह अस्तित्व के अर्थ में हो जाएं, ज्ञान सह अस्तित्व के अर्थ में सार्थक अर्थ में हो जाए, यही मुख्य बात है। यही अनुभव मूलक सह अस्तित्ववादी ज्ञान विज्ञान विवेक का अर्थ है। बढ़िया, तो एक बार फिर आगे लिख रहे हैं मात्रा, क्योंकि ये चैप्टर अपन काहे का पढ़ रहे हैं, मात्रा का ना। तो मात्रा मूल स्वरूप में एक व्यवस्था और व्यवस्था में भागीदारी करता हुआ इकाई के रूप में पहचान। तो फिर से एक बार स्पष्ट कर रहे हैं, क्यों बार बार कह रहे हैं कि भैया परमाणु से नीचे की तरफ जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मात्रा का मूल स्वरूप तो स्वयं में व्यवस्था और व्यवस्था में भागीदारी करता हुआ इकाई के रूप में पहचाना जाता है। ऐसा यह एक से अधिक अंशों के गठन के रूप में आरंभ होता है, एक अकेले अंश के रूप में नहीं, और उससे नीचे तो जाने की कोई मतलब ही नहीं है। तो ऐसा यह एक से अधिक अंशों के गठन के रूप में आरंभ होता है, जिसका आकार अर्थात परिणाम निश्चित होता है ना, इसका परिणाम निश्चित है। परिणाम किसको कह रहे हैं? दो अंशों का परिणाम, तीन अंशों का, चार अंशों का। आप लोग जो जीवन एक परमाणु मैंने रखा था उसमें बताया था, और जैसा कि अशोक भाई ने बहुत ही अच्छे से जो विज्ञान की अवधारणाओं को और सहअस्तित्ववादी में परमाणु की अवधारणा को रखा था, उसको एक बार फिर से बार बार ये रिकैप करना ही होगा हम सबको। तो जिसका आकार अर्थात परिणाम निश्चित होता है, आकार अर्थात परिणाम के निश्चितता के पक्ष में बहुत सारा उदाहरण प्रस्तुत हो चुका है। बाबा ने पहले बहुत सारा उदाहरण लोहे का, चांदी का ऐसा दे चुके हैं। अब यहाँ रूप, गुण, स्वभाव, धर्म के प्रति स्पष्ट होना आवश्यक है। तो जो कहा था कि हम सत्य वस्तुगत सत्य को समझ लें तो यहाँ पर अब क्या बात करनी है? अब यहाँ रूप, गुण, स्वभाव, धर्म के प्रति स्पष्ट होना आवश्यक है। तो हर रूप आकार, आयतन और घन के रूप में स्पष्ट है। तो रूप का क्या मतलब है भाई? जब अपन कहते हैं रूप, गुण, स्वभाव और धर्म को समझना है तो क्या मतलब है रूप को समझने का मतलब? रूप का मतलब है आकार, है ना? रूप का मतलब है आयतन, रूप का मतलब है घन। इन तीनों के सम्मिलित रूप में रूप कह रहे हैं। तो आकार तो दिखता ही है, जैसे एक मनुष्य का आकार है, एक गाय का आकार है ना, एक कुर्सी का आकार है, एक नीम के पेड़ का आकार है, एक बरगद के पेड़ का आकार है तो इस तरह से हम आकार हम देखते हैं। तो आकार का मतलब जैसा बना हुआ रहता है, उसको कह रहे हैं आकार। साथ में जितने जगह में फैला रहता है और जितनी जगह में फैला रहता है उसको कहते हैं आयतन, है ना। तो जैसे है ना, कोई चीज ज्यादा जगह में फैली हुई है, कोई छोटी जगह में फैली हुई, जैसे गाय का, गाय ज्यादा आयतन को घेरती है, मनुष्य कम आयतन को घेरता है, ना? तो इस तरह से हम आयतन को पहचान सकते हैं, कितने में वो फैला हुआ है। आकार का मतलब जैसा बना हुआ रहता है, साथ में जितनी जगह में फैला रहता है, कार्य करता अर्थात स्थित रहता है। ऐसे ही यदि हम घन की बात करेंगे तो घन कहते हैं कितना उसमें डेंसिटी है ना, कितना मटेरियल है। जैसे एक लकड़ी की उतनी ही बॉल या एक लकड़ी की चेयर वैसी ही देखने में लगती है और लोहे की चेयर भी, लेकिन लोहे की चेयर को उठाते हैं तो भारी है, है ना, उसका घन ज़्यादा है, उसमें मटेरियल ज़्यादा है, क्योंकि लोहे के परमाणु में अंश ज़्यादा है और भार उसके नाभिक से आ रहा है। तो इस तरह से आकार, आयतन, घन। अब आंख में आकार और आंशिक रूप में आयतन आता है, घन तो आंख में आता ही नहीं, क्योंकि दोनों कुर्सियों को लोहे की और लकड़ी की एक जैसा नीले रंग का पेंट करके रख दें, आंख से देखने से ये पता नहीं चलेगा कौन सी भारी है। तो घन भी तो रूप भी पूरा आंख से दिखाई नहीं देता। जबकि हम एक बार जो सुरेंद्र पाठक भाई ने बहुत अच्छा उत्तरित किया था, जो योगेश भाई ने पूछा था, योगेश भाई से जब किसी ने पूछा था तो उसको पाठक भैया ने रखा था जो व्यक्त है ना, या आगम प्रमाण, प्रत्यक्ष प्रमाण है ना। तो प्रत्यक्ष माने आंख से तो भैया प्रत्यक्ष में तो आंख से तो रूप भी पूरा नहीं दिखाई देता, गुण स्वभाव और धर्म तो आगे की बात है। तो रूप में भी गणित अधिक, रूप से अधिक, इसीलिए कह रहे हैं कि आंख से जो दिखाई देता है गणित उससे अधिक देख पाती है, है ना, और बहुत ही ब्यूटीफुल और समझ पूर्ण संपूर्णता में चीजों को देख पाती है। इसलिए कारण गुण गणित की भी भाषा की बात करते हैं।
बढ़िया। तो अब यहाँ रूप गुण स्वभाव धर्म के प्रति स्पष्ट होना है। हर रूप आकार आयतन घन के रूप में है। आकार का मतलब जैसा बना हुआ रहता है, साथ में जिस जगह में फैला रहता है, कार्य करता है, अर्थात स्थित रहता है। जैसा अब एक परंपरा के बारे में सोचा जाए, कितने जगह में क्रिया, एक परमाणु के बारे में, एक परमाणु परंपरा के बारे में तो कितने जगह में क्रियाशील रहता है, वैसे ही आगे अनेक अणु से बनी रचनाएँ, चाहे बहुत बड़ी हों, छोटी हों, इसका रूप जिस आकार में बने रहते हैं, जितना जगह घेरे रहते हैं, इसके आधार पर रूप का पहचान है। इनमें से आकार क्या है? आकार कैसे है का पक्ष बनावट से है ना? और आयतन का जो मैं कह रहा था, आयतन का अर्थ घेराव से अर्थात फैलाव से है। घेरने का तात्पर्य व्यापक वस्तु में सभी ओर से सीमित। अब फैलना भी क्या है? कोई चीज़ कितनी फैली हुई है? तो फाइनली उस फैलाव को देखेंगे तो ये पता लग रहा है कि फैलने का मतलब है कि वो फाइनली कि फाइनली वो व्यापक से सीमित है है ना? यार, उससे घिरी हुई है चारों तरफ़ से। तो घेरने का तात्पर्य व्यापक वस्तु में सभी ओर से सीमित रहने से है। दूसरी विधि से लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई से भी है। कितने थ्री डायमेंशन की जब अपन बात करते हैं, फाइनली देखेंगे तो मल्टी डायमेंशन है, क्योंकि हर दिशा में एक डायमेंशन है है ना? तो बोलचाल की भाषा में अपन बोलते हैं कि थ्री डी कितनी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई है, उससे उसकी आकार का पता। इन विधियों से हम आकार को पहचान पाते हैं। ऐसे प्रत्येक आकार अथवा इकाई सभी ओर प्रतिबिंबित रहता है। ये बहुत ज़बरदस्त आगे की जो आ रही है ना? तो क्या कह रहे हैं? ऐसे प्रत्येक आकार अथवा इकाई सभी ओर प्रतिबिंबित रहता है। अर्थात इकाई के सभी ओर स्थित इकाइयों पर आश्रित इकाई का प्रतिबिंब रहता ही है। जैसे मैं इस कमरे में बैठा हूँ, इस कमरे की जो चारों तरफ़ दीवारें हैं और ये जो छत है और ये जो नीचे ग्राउंड है, इन सब पे मेरा प्रतिबिंब पड़ा हुआ है इस मोबाइल, इस लैपटॉप पर। तो इसको कह रहे हैं प्रतिबिंबित रहता है। इकाई के सभी ओर स्थित इकाइयों पर आश्रित इकाई का प्रतिबिंब रहता ही है। इस प्रकार से एक दूसरे के पहचान की विधि बनी रहती है। इसको अपन बढ़िया से कल इसको बच्चे से चर्चा करेंगे किस तरह से प्रतिबिंबन पहचान का आधार है, क्योंकि अभी हमें लगता है प्रकाश की ज़रूरत पड़ती है पहचान के लिए, उसी को आगे चर्चा कह रहे कर रहे हैं। तो मैं इस पैराग्राफ को सिर्फ़ पढ़ लेता हूँ हाँ, और इसको अपन इसकी व्याख्या कल करेंगे। तो पहचान विधि को बनाने की ज़रूरत नहीं है। पहचान इस विधि से हर वस्तु हर वस्तु हर वस्तु हर दूसरी वस्तु पर प्रतिबिंबित रहता ही है कि हर वस्तु प्रकाशमान है। ये अच्छा टॉपिक है अपने में और दो मिनट बने हैं, कुछ और कमेंट्स आए हैं इस बीच, उनको एक बार देख लेते हैं।
तो आज तीनों अवस्थाओं में आचरण की स्थिरता को ज़बरदस्त समझाया। धन्यवाद बाबू भाई। भैया, क्या रायपुर जैसे मानव चेतना विद्यालय या स्कूल का लोक व्यापीकरण अभी तक तो और ज़्यादा हो जाना चाहिए था? चाहिए कि भाषा नहीं चलती है है ना? प्रयास तो हम और आपसे ही होगा तो हम सबको प्रयास करना होगा। सच्चाई है कि अभी ऐसा नहीं हुआ है है ना? और उसके रूट में ये भी है कि हमारी जो बहनें हैं वो भी इस बात को उस प्रयोग में स्वयं सफल हो जाना चाहती थीं, है ना? इसके बाद अब ही उन्होंने इस बात को खोला है या इस बात का मन बनाया है कि अब इसका व्यापीकरण किया जा सकता है, क्योंकि उन्होंने अपने में एक लेवल की आश्वस्ति को पा लिया है ना? बहुत बढ़िया। तो और ये भी बात, दूसरी बात भी बता दें कि लोक व्यापीकरण का मतलब किताबें चलाना नहीं है, फाइनली व्यक्ति ही प्रमाण होगा। इसलिए इसके लोक व्यापीकरण का ये भी मतलब है कि बहुत ऐसे लोग चाहिए, ऐसे व्यक्ति जो इस बात को जीने के लिए या उनका एक लेवल का अध्ययन हो गया हो, एक लेवल का जीने की स्पष्टता बनी हो, इस तरह से ये धीरे धीरे सफल होगा, है ना? और हम सब प्रयास करेंगे ही, दिनेश भैया सहित। सह अस्तित्ववादी नज़रिए से विज्ञान की क्रिया प्रक्रिया सार्थकता सुनिश्चित होती है। तो बिल्कुल तो सार्थकता का सुनिश्चित होने का इतना ही मतलब है सत्यप्रकाश भैया कि हर परिवार समाधान समृद्धि पूर्वक जी सके। इस तरह से विज्ञान से ही बहुत सारे, चाहे वो स्वास्थ्य के क्षेत्र में हो, चाहे वो उत्पादन के क्षेत्र में हो, है ना, इन सब चीज़ों की सार्थकता या जो इंटरनेट के क्षेत्र की, है ना, जो एक कनेक्टिविटी हो, जो प्लानिंग करने में यदि अपन देखेंगे कि विश्व में कितनी चीज़ों की आवश्यकता है, उसकी कैसे प्लानिंग की जाए, इन सब में ये चीज़ बिल्कुल सार्थक होगी अभी तक की जो विज्ञान है। लेकिन यदि ये सही दिशा में अर्थात लक्ष्य को पहचान करके इसको किया जाए तो ये बिल्कुल सफल होगा और ये सार्थक हो सकता है। और अदरवाइज हम बहुत सारे इससे विकृतियाँ देख ही रहे हैं। बहुत बढ़िया। तो सभी को नमस्कार, है ना। आप लोगों ने इतने धैर्यपूर्वक सुना। मात्रा माने मूल मात्रा या इकाई बेसिकली मात्रा के रूप में है, है ना। तो जो मूल मात्रा की बात है, बहुत बढ़िया भैया, आवाज़ सही है के लिए धन्यवाद। तो उसमें थोड़ी सी सेटिंग चेंज की कल की जगह। तो मात्रा मूल रूप में हम ये कह रहे हैं कि एक व्यवस्था का स्वरूप है। तो जहाँ से हमने छोड़ा था, एक पैराग्राफ को शुरू करता हूँ। मात्रा मूल रूप में एक व्यवस्था और व्यवस्था में भागीदारी करता हुआ इकाई के रूप में पहचाना जाता है, इसी को मात्रा कह रहे हैं। ऐसा एक से अधिक अंशों के गठन के रूप में आरंभ होता है।
जिसका आकार, जिसका परिणाम निश्चित होता है। आकार के निश्चितता के पक्ष में बहुत सारा उदाहरण अपन चर्चा कर चुके हैं और ये अब ठीक भी है क्योंकि हम लोग मानव व्यवहार दर्शन कर चुके हैं, अधिकतर लोग परिचय शिविर किए हुए हैं ना, तो बहुत स्पष्टता है। तो आकार के निश्चितता के पक्ष में बहुत सारे उदाहरण अपन दे चुके हैं। अब यहाँ रूप, गुण, स्वभाव और धर्म के प्रति स्पष्टता होना आवश्यक है। हर रूप हर रूप आकार, आयतन, घन के रूप में स्पष्ट है। इस पर अपनी कल अच्छी चर्चा हुई। आकार का मतलब जैसा बना हुआ रहता है, साथ में जितने जगह में फैला रहता है, इस पर अपनी बात हो गई, है ना। कार्य करता है अर्थात स्थिति रहता है, जैसा एक परंपरा के बारे में सोचा जाए, कितने जगह में क्रियाशील है, एक परमाणु के बारे में सोचा जाए, वैसे ही आगे अनेक अणु से बनी हुई रचनाएँ, चाहे बहुत बड़ी हों छोटी हों, इसका रूप जिस आकार में बने रहते हैं, जितना जगह घेरे रहते हैं, इसके आधार पर रूप का पहचान होता है। इसमें से आकार क्या है, कैसे है, का पक्ष बनावट से है, आयतन का अर्थ घेराव से है, अर्थात जितनी स्पेस को वो ऑक्यूपाई करता है, हम लोग माने क्लास सिक्स सेवेंथ में इन सब चीज़ों को पढ़ते ही हैं। दूसरी विधि से देखेंगे तो लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई से भी है। इन विधियों से हम आकार को पहचान पाते हैं। यहाँ तक अपनी बात हो गई थी। अब मेन मुद्दा आ रहा है प्रतिबिंबन का और प्रकाश का और प्रकाशमानता का, है ना। तो ऐसे प्रत्येक आकार अथवा इकाई सभी ओर प्रतिबिंबित रहता है ना, उसका प्रतिबिंब सभी ओर पड़ता है। इकाई के सभी ओर स्थित इकाइयों पर आश्रित इकाई का प्रतिबिंब रहता ही है। इस प्रकार से एक दूसरे के पहचान की विधि बनी रहती है। अब यहाँ पर ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक अपन चर्चा कर रहे हैं, किस तरह से प्रतिबिंबन के आधार पर पहचान बनी रहती है, है ना। पहचान विधि को बनाने की जरूरत नहीं है ना। कल भी किसी ने पूछा था, क्या भैया जड़ जगत में भी चयन क्रिया होती है? तो जड़ चयन करता नहीं है, वहां पर चयन होता है ना। ये जो करना पद है, कर्ता पद मानव के साथ जुड़ा हुआ है ना। उसकी उसका डिजाइन ये है कि जब तक मैंपन स्थिर नहीं होता है, क्योंकि जड़ जगत में गठन ही की भी स्थिरता नहीं है, इसलिए वहां पर हाइड्रोजन नहीं कह सकता कि मैं करता हूं, क्योंकि वो हाइड्रोजन में मैंपन नहीं है, क्योंकि उसकी स्थिरता नहीं है, वो गठन ही बदल जाता है। तो चैतन्य से ही मैं की शुरुआत है और उसमें भी सही अर्थों में कर्ता पद है वो जागृति के बाद है, जिसको कर्ता, दृष्टा और, है ना, कर्ता, दृष्टा और जो भोक्ता कह रहे हैं, वो एक्चुअली जागृति के बाद ये भाषा बनती है कि मैं करता हूं, है ना। उसके पहले जड़ जगत में क्रियाएं हो रही हैं और चैतन्य भ्रमित अवस्था में हम परिस्थिति बस कर रहे हैं, इसीलिए हमें लगता है कि मैं नहीं कर रहा हूं, परिस्थितियां मुझसे करवा रही हैं और मैं उतनी स्वतंत्रता को महसूस नहीं करता हूं।
तो पहचान विधि तो पहचानना निर्वाह करना है, चयन क्रिया हो जा रही है वहाँ, प्राण अवस्था में चयन हो जाता है ना, चयन की क्रिया होती है। ऐसा नहीं कह सकते कि आम का बीज चयन कर रहा है, क्योंकि उस कोसा में मैंपन की स्थिरता नहीं है। तो आम का बीज ये नहीं बोलेगा कि मैं इसको करता हूं, वहां पर चयन होता है। इसीलिए उसको कह रहे हैं वहां पर सिर्फ पहचानना और निर्वाह करना हो रहा है। मानने के बाद और सही अर्थों में जानने के बाद मैं करता हूं बात आती है। तो बाबा कह रहे हैं कि पहचान विधि को बनाने की जरूरत नहीं है। जो पहचानना और पहचान करके निर्वाह करना है, इस विधि को बनाने की जरूरत नहीं है। ये प्रतिबिंबन के आधार पर बनी रहती है। इस विधि से हर वस्तु हर वस्तु पर प्रतिबिंबित रहता ही है, हर वस्तु प्रकाशमान है। इसको प्रकाशमानता कह रहे हैं। आगे के पैराग्राफ में बहुत ही अच्छे से इसको स्पष्ट किया है, तो उसको पढ़ते हैं। उक्त विधि से सोचने पर यह प्रश्न निर्गमित हो सकता है, क्या एक दूसरे को पहचानने के लिए प्रकाश की जरूरत नहीं है? क्या हमें लाइट नहीं चाहिए एक दूसरे को पहचानने के लिए? क्योंकि अभी बाबा क्या कह रहे हैं, पहचानना प्रतिबिंबन से है, और प्रतिबिंबन क्या है? जैसे आप जिस कमरे में बैठे हैं, आपके चारों ओर जितनी भी इकाइयां हैं, जो दीवालें हैं, है ना, जो पंखा है, जो पर्दे हैं, जो ट्यूबलाइट है, है ना, जो पलंग है, जो कुर्सी है, जो भी आपके सराउंडिंग में जो कुछ भी है, उस पर आपका प्रतिबिंब जब तक अपार दस्तक वस्तु नहीं आ जाती, वहां तक आपका प्रतिबिंब पड़ जाता है। और इस प्रतिबिंबन क्रिया से एक दूसरे में पहचान होती है, इसको कहा जा रहा है। तो पूछ रहे हैं, फिर सवाल बनता है, तो क्या भाई प्रकाश नहीं चाहिए? तो जैसा सूर्य प्रकाश धरती पर उपलब्ध है, क्या ऐसा प्रकाश नहीं चाहिए पहचानने के लिए? तो उसका उत्तर दे रहे हैं कि इसका उत्तर यही है, हम अभी मानव जो कुछ भी प्रकाश पहचानते हैं, आंखों से प्रकाश को पहचानने के आधार पर ही है। हमारी आंखों के आधार पर हम प्रकाश को पहचान रहे हैं, जबकि सभी वस्तु प्रकाशमान है ही। इसका कारण यही है, हर परमाणु में श्रम गति परिणाम रूपी क्रिया बना ही रहता है। क्या आधार है प्रकाशमानता का? उस हर इकाई की क्रियाशीलता ही प्रकाशमानता है, है ना। तो हर इकाई क्रियाशील है, अर्थात प्रकाशित है, अपने को व्यक्त कर रही है, यही उसकी प्रकाशमानता है। इस गति के फलन में, अब जो हर परमाणु जो गति कर रहा है उसके फलन में होता क्या है भाई? गति करता है तो क्या होता है? तो हम अपन ने जो बात की थी ध्वनि, ताप और विद्युत ना, वहीं यहीं पर उसको दूसरे शब्दों में बोला है। ध्वनि की जगह शब्द, गति के फलन में क्या होता है? एक शब्द होता है, ऊष्मा होती है और विद्युत तरंग प्रकट हुआ रहता है। तो ये जो गति, वर्तुलात्मक गति जो केंद्र में नाभिक जो चुंबकीय बल संपन्नता है व्यापक में होने की वजह से, और हर अंश चुंबकीय बल संपन्न है तो एक चुंबकीय क्षेत्र जब दूसरे चुंबकीय क्षेत्र को कट करता है है ना, जो वर्तुल गति हो रही है और जो कंपनात्मक गति है, इसके फलन में शब्द माने ध्वनि, हीट, ऊष्मा और विद्युत तरंग प्रकट हुआ रहता है। तो प्रदीप भाई, जो हमने ऊष्मा और ऊष्मा का संतुलन में जब बात आ रही थी कि मानव को ऊर्जा तो चाहिए, विद्युत ऊर्जा तो इसको कैसे पैदा करेंगे? तो मैग्नेटो इलेक्ट्रिक इफ़ेक्ट जो है, हर मैग्नेट जब घूमती है है ना, दूसरे मैग, उसमें प्रभाव में, क्षेत्र में तो उससे विद्युत तरंग पैदा हो जाती है। क्रिया के मूल में तो यहाँ कह रहे हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक भी है इफ़ेक्ट, बट यदि रूट में जाएँगे तो मैग्नेटो इलेक्ट्रिक है मतलब क्योंकि चुंबकीय बल संपन्नता व्यापक में इकाई के होने की वजह से मूल संपन्नता चुंबकीय बल है और उसके चुंबकीय बल में जो गति होती है उसकी वजह से फिर विद्युत पैदा हो रही है। तो क्रिया के मूल में ऊर्जा संपन्नता और चुंबकीय बल संपन्नता स्वयं सिद्ध रहता ही है। इन चारों प्रकार की बल संपन्न इकाई के वैभव को विद्यमानता और प्रकाशमानता के रूप में प्रकाशित किए रहते हैं, अर्थात प्रकाशित रहते हैं। तो इकाई के प्रकाशमानता का मतलब है उनमें होने वाली जो क्रिया है, श्रम गति परिणाम के फलस्वरूप जो हो रहा है, ये शब्द है ना, ऊष्मा विद्युत तरंगे जो प्रकट होती रहती, यही इसका मतलब है कि इकाई प्रकाशित है। इन चारों प्रकार की बल संपन्न इकाई के वैभव को विद्यमानता, तो इनमें जो बल संपन्नता का जो वैभव है वो विद्यमानता और प्रकाशमानता के रूप में प्रकाशित किए रहते हैं, अर्थात प्रकाशित रहते हैं। इससे हमें यह समझ में आता है कि हर वस्तु प्रकाशमान है। प्रकाश, अब प्रकाशमानता का साक्ष्य क्या है? प्रकाशमानता का साक्ष्य प्रतिबिंबन के रूप में इकाई के सभी ओर होना सुस्पष्ट हो चुका है। एक दूसरे को पहचानने के लिए प्रतिबिंबन ही आधार है है ना। बढ़िया मन लगा के इस टॉपिक को पकड़ना पड़ेगा अपने को, क्योंकि हमारी प्रकाश और प्रकाशमानता से काफ़ी पुरानी कंडीशनिंग है। तो प्रकाशमानता का हर इकाई प्रकाशित है किस अर्थ में? अपने ध्वनि ताप विद्युत को या अपनी गति को प्रकाशित कर रही है। स्थिति और गति अविभाज्य है और प्रकाशमानता का साक्ष्य है प्रतिबिंबन के रूप में इकाई के सभी ओर होना सुस्पष्ट हो चुका है। एक दूसरे को पहचानने के लिए प्रतिबिंबन ही आधार है, यह तथ्य समझ आ चुका है। इसके लिए अब प्रयोग करके बता रहे हैं ना, एक उदाहरण दे रहे हैं। इसके लिए किसी भी एक कमरे में किसी वस्तु को रखें, स्वाभाविक रूप में सभी ओर से हम बैठें, वह वस्तु हम सबकी नज़रों में आता ही है। तो कह रहे हैं कि सपोज केंद्र में एक ना, लकड़ी का एक गोला रख लें, लोहे की एक बॉल रख लें और उसके चारों तरफ़ हम लोग दस बीस लोग बैठ जाएँ तो हमें वो दिखती, हमें वो वस्तु हमें दिख रही है है ना, हमारी नज़रों में आता ही है। दूसरी विधि से हमारी आँखें चक्षु रचना के अनुसार अधिक प्रकाश के बिना अंधेरे कमरे में कोई चीज़ दिखता नहीं। अब अब क्या हो रही, हमें क्या लग रहा है कि ये हमें क्यों दिख रही है? क्योंकि प्रकाश है, क्योंकि हमारी आँखों में एक लेवल की लाइट ना हो तो हमें दिखता नहीं है। तो दूसरी विधि से हमारी आँखें चक्षु रचना के अनुसार अधिक प्रकाश के बिना अंधेरे कमरे में कोई चीज़ दिखता नहीं है, इसलिए हम बोलते हैं प्रकाश की वजह से चीज़ें दिखती हैं, है ना। जबकि यहाँ कहा जा रहा है प्रतिबिंबित होती हैं, इसलिए वो पहचानने में आती हैं या प्रकाशित हैं। आगे बहुत इंपॉर्टेंट छोटे छोटे तर्क को रख रहे हैं। कमरे में रखी वस्तु का प्रतिबिंबन में कोई गति होती नहीं, है ना। तो जो जैसे ही जो वस्तु जहाँ भी रखी रहती है उसके चारों ओर प्रतिबिंबन बना ही रहता है। यह इस विधि में समझ में आता है कि रात्रि वेला से संचालित होने वाले उल्लू और उसी की उल्लू जैसी आँख वाले जीव जानवर उनके आवश्यकीय वस्तु को पहचानते ही हैं। तो यदि ये जो सूर्य प्रकाश में एक लेवल की लाइट होने के बाद ही यदि चीज़ें दिखाई देती तो अंधेरे में उल्लू को कैसे दिख जाता है? इसका माने इकाई तो प्रकाशित है, उल्लू पहचान रहा है। तो इसका मतलब यहाँ से ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि चीज़ों को पहचानने के लिए प्रकाश कोई अनिवार्यता नहीं है। हमारी आँख की डिजाइन ऐसी है जिसके लिए एक लेवल की प्रकाश, माने जो सूर्य प्रकाश के लिए अभ्यस्त हुई है, उल्लू की आँख के लिए सूर्य प्रकाश की जरूरत नहीं है। तो इससे इस, इस, इस बात से, ये उदाहरण से ये स्पष्ट करना चाह रहे हैं कि यह इस विधि से समझ में आता है कि उल्लू और उल्लू की सदृश आँख वाले जीव जानवर उनकी आवश्यक वस्तु को पहचानते ही हैं। जैसे उल्लू चमगादड़ फलों को पहचानते ही हैं, हिरण घास को पहचानता ही है, कितना ही अंधेरा हो, है ना। ऐसा नहीं कि वो वेट करेगा उजाला हो जाए तो घास को पहचानूँगा फिर खाऊँगा, जबकि मानव नहीं पहचानता, उसी अंधेरे में मानव को घास नहीं दिखाई देती, है ना। तो मानव के ना पहचानने मात्र से वस्तु अपने को प्रस्तुत करने में त्रुटि करेगा ऐसा भी नहीं हुआ। ये हमें नहीं दिखाई दे रही तो वो गलती कर दे रहा, आइटम आइटम तो बना ही हुआ है, हमें आँख से दिखे या ना दिखे ये अलग मुद्दा है। मानव के ना पहचानने बाकी बाकी जानवरों को दिख ही रहा है तो इकाई भी कोई त्रुटि कर देता हो ऐसा भी नहीं हुआ। पहचानने का पहचानने वाले और कोई नहीं है, ऐसा भी, और ऐसा भी नहीं कि आदमी ही पहचानता है भाई। तो क्या कह रहे हैं, पहचानने वाले जीव जानवर भी हैं, पहचानने वाला प्राण अवस्था जगत भी है है ना। वो तो जो आम की जो जड़ है वो जमीन के अंदर चीजों को पहचान ले रही है, निर्वाह कर ले रही है, है ना। तो ऐसा तो नहीं कहती कि यहाँ अंधेरा है, यहाँ तो नहीं पहचानूंगी। तो ऐसा भी नहीं है कि पहचानने वाले और कोई नहीं है। हाथी, चींटी, उल्लू को भी दिखता है, इस बात पर विचार किया जा सकता है। तो अब यदि ऐसा शोध करते हैं तो शोध विधि से निष्कर्ष निकलता है कि उनकी उनकी आवश्यकता अनुसार, माने जीव जानवरों की उनकी उनकी आवश्यकता अनुसार आंखें बनी रहती हैं, उसी प्रकार पांचों संवेदनाओं का आधार बना रहता है। क्योंकि अब एक और इंपॉर्टेंट बात कर रहे हैं, हाँ, क्योंकि आंख से कुछ, नाक से कुछ, जीभ से कुछ, त्वचा से कुछ, कान से कुछ पहचानने की व्यवस्था जीवंत आदमी में बनी हुई है। तो हम जो ये कहते हैं कि हमें आंख से दिखता है, ये स्टेटमेंट ठीक नहीं है। आंख भी कुछ चीजों को पहचानती है, नाक भी कुछ चीजों को पहचानती है, हाथ भी कुछ चीजों को पहचानता है। तो यदि हम अंधेरे में देखें तो कई बार यदि लाइट चली जाए तो बिल्कुल पूरा अंधेरा हो, उसमें भी हम टटोल टटोल के हाथ से पकड़ पकड़ के चीजों को पहचानते हैं। अच्छा अच्छा ये चक्कू मिल गया, छुरी मिल गई, है ना, आम को पहचान लिया, एप्पल को पहचान लिया। तो कैसे पहचान रहे हैं? तो क्योंकि वस्तु तो प्रकाशित ही है, है ना, वो गंध से प्रकाशित है, टच से प्रकाशित है, या दूसरे शब्दों में कहें प्रतिबिंबन के रूप में उससे जो प्रभाव व्यक्त हो रहा है इसके रूप में हर इकाई प्रकाशित है। हम हमारा बहुत ज़्यादा अभ्यास आंख से पहचानने के रूप में है, इस अर्थ में हमें लगता है कि प्रकाश की जरूरत है। और अब तो इंफ्रारेड कैमरे आने ही लगे हैं, है ना। हम लोग जो जो और ख़ास तौर से डिफेंस वगैरह में जब मिडनाइट ऑपरेशंस करते हैं, है ना, सर्जिकल स्ट्राइक करते हैं, तो सारा आर्मी वाले तो उनको तो सब दिखता रहता है पूरे अंधेरे में, क्योंकि वो इंफ्रारेड कैमरा से चीज़ों को देख रहे हैं ना। तो ये बहुत सारी चीज़ों से समझ में आ रहा है कि इकाइयाँ प्रकाशित रहती हैं। ये जो सूर्य प्रकाश की आवश्यकता सिर्फ हमारी आंखों को है, वो भी हमारी इस तरह की आंख की बनावट होने के कारण ना, उल्लू की आंख में वो भी दिखाई देता है। बहुत बढ़िया, तो शानदार। क्या कह रहे हैं, ये जो प्रकाश से है ना, और बिल्कुल स्पष्ट है, तो हम केवल आंख से ही नहीं पहचानते हैं, बहुत सारी चीज़ों से पहचानने की व्यवस्था जीवंत आदमी में बनी हुई है। हमारा ध्यान देने की जरूरत है, थोड़ा सा शोध करते हैं तो हमें ये समझ में आ जाता है। इसी प्रकार की व्यवस्था सभी जीव जानवरों में जरूर होगी, ऐसा सोचा जा सकता है। जैसे मेढक का चमड़ी बनी रहती है। अनेक पक्षियों के पंख विभिन्न तरीके से तो ऐसा नहीं है कि पक्षी भी केवल आँख से पहचान रहे हैं चीज़ें, ना? तो वो जैसे चमगादड़ है, वो तरंग से पहचान, वो आसपास आती है, टकराती नहीं है दीवार से, है ना? उसकी जो उसकी जो वेव्स हैं, वो टकरा के उसको पता चल जाता है, वो आगे बढ़ जाती है। तो तो मेढक की चमड़ी बनी रहती है, अनेक पक्षियों के पंख विभिन्न तरीके से बने रहते हैं, गाय का चमड़े और तरह के बने रहते हैं। गाय गाय की जो इस, है ना, हमारी जो स्किन जितनी सेंसिटिव है, गाय की अपने ढंग से सेंसिटिव है। है ना, इन सब में स्पर्शीयता उन उनके आवश्यकता अनुसार भिन्न भिन्न बने रहते हैं। इस प्रकार मानव शरीर की स्पर्शीयता, स्पर्श की ताकत भिन्न रहना स्वाभाविक है ना। इस बात को हम शरीर ज्ञान से स्वीकार सकते हैं कि मानव शरीर रचना पाँचों प्रकार की संवेदनाओं को खूबी से व्यक्त कर सकता है, प्रवृत्तियों को संप्रेषित करता, कर सकता है। यह सौभाग्य सभी प्रकार के मानव शरीर में समानता के अर्थ को स्पष्ट करता है। अब यहाँ पर जो विशेष बात कह रहे हैं कि सभी जीव जानवरों में अलग अलग तरह के शरीर बने हुए हैं, मानव शरीर की जो विशेषता है वो यही है कि पाँचों प्रकार की संवेदनाओं को खूबी से व्यक्त कर सकता है। जबकि बहुत सारे जानवरों में कोई एक, कोई दो खूबियाँ उनमें विशेष हैं। जैसे कुत्ते को देखें तो उसमें घ्राण शक्ति माने जो गंध की ज़्यादा माने ताकत है है ना, ज़्यादा सेंसिटिव है वो फैकल्टी, है ना, गंध से चीज़ों को पहचानता है है ना। तो ऐसा नहीं कि वो आँख से पहचान रहा है। जैसे कोई क्राइम में अपन यूज़ करते हैं, है ना, किसी ने क्राइम किया तो उसका कपड़ा या कोई चीज़ दिख गई, उसको स्मेल करके वो उसको पकड़ता है, वो आँख से नहीं पहचान पाता है, तो गंध से पहचान रहा है। तो लेकिन मानव शरीर की जो विशेषता है कि जो पाँचों प्रकार की संवेदनाएँ हैं ना, उनको खूबी से व्यक्त कर सकता है और अपनी प्रवृत्तियों को इन संवेदनाओं के माध्यम से, अर्थात बोल करके, है ना, और स्पर्श करके, उसमें जो जो उसके उसके स्पर्श में जब कोई हमारे कंधे पे हाथ रखता है, एक अलग फील है है ना। तो तो आप इसको देख पाएँगे। तो इसमें जो सेंसिटिविटी है है ना, जो माँ के टच में जो सेंसिटिविटी है, मित्र के टच में जो मतलब you can feel that, है ना। एक ओल्ड व्यक्ति जब आपको टच करता है, जब हम किसी को ममता बस टच करते हैं, जब हम किसी को वात्सल्य बस टच करते हैं, जब हम किसी को स्नेह बस टच करते हैं, है ना, तो उसमें आप इन तीनों को आप एकदम स्पष्ट रूप से अलग अलग देख पाएँगे कितना सेंसिटिव डिजाइन है। इसको यहाँ कह रहे हैं कि मानव शरीर की जो खूबी है, पाँचों प्रकार की संवेदनाओं को खूबी से व्यक्त कर सकता है और अपनी प्रवृत्तियों को संप्रेषित हो सकता है गाय का शरीर इतने तरह के स्पर्श को नहीं व्यक्त कर पाए, है ना, नहीं कर पाता है, मतलब कुत्ता इतने तरह के व्यक्त नहीं कर पाता है, हाथी इतने तरह के स्पर्श को व्यक्त नहीं कर पाता। ये जो मानव में या जो इवन मॉड्यूलेशन है हमारी आवाज में, है ना, हमारी ध्वनि में, ना धीरे से बोलना, किसी बात पे एम्फेसाइज करना, ये जो ब्यूटी है, इस तरह से मानव शरीर रचना की जो ब्यूटी है, पाँचों प्रकार की संवेदनाओं को खूबी से व्यक्त कर सकता है और अपनी प्रवृत्तियों को संप्रेषित कर सकता है। यह सौभाग्य सभी प्रकार के मानव शरीर में समानता के अर्थ को स्पष्ट करता है। और ऐसा नहीं है कि वो अमेरिकन भाई के स्पर्श में उतनी वैरायटी नहीं है, उसके मोड, उसकी भाषा में उतनी वैरायटी नहीं है है ना? ये अमेरिकन हो, जापानी हो, चाइनीज़ हो, है ना, पाकिस्तानी हो, हिंदुस्तानी हो, है ना, साउथ, सऊदी अरेबियन वाला हो, साउथ अफ्रीका वाला हो, ये जो खूबी है, ये इस मानव शरीर की परस्परता में एक हमारे में एक समानता को भी व्यक्त करता है। प्रकारांतर से, है ना, संवेदना सभी जीवों में होना पाया जाता है। संवेदनाएँ तो सभी जीवों में होती हैं, कम ज़्यादा। इस प्रकार जीव अवस्था, ज्ञान अवस्था के मात्रा के साथ होने वाली क्रियाकलाप को स्पष्ट इस तरह से मात्रा माने इकाई तो जीव अवस्था रूपी इकाई में जो क्रियाकलाप है और ज्ञान अवस्था वाली इकाई में जो क्रियाकलाप है उसको स्पष्ट कर रहे हैं, है ना। हर रचना एक मात्रा है, हर रचना फाइनली क्या है, एक मात्रा है। इन मात्राओं में रूप की विविधता, आकार की विविधता, रूप विविधता आकार, आयतन और घन के रूप में, गुण की विविधता उनके गति कार्य और प्रवृत्ति के रूप में, स्वभाव की विविधता चार अवस्थाओं में भिन्न भिन्न होने के रूप में, स्वभाव और धर्म, है ना, और इसी तरह धर्म विविधता चारों अवस्थाओं में अलग अलग होने के रूप में अध्ययन गम्य है। तो रूप और गुण में चारों अवस्थाओं में रूप वही है, आकार, आयतन, घन के रूप में, और गुण सम, विषम और मध्यस्थ के रूप में ही है, लेकिन स्वभाव जो है और धर्म अलग अलग चारों अवस्थाओं का पाया जाता है। इसलिए स्वभाव और धर्म ही फाइनली इकाइयों या अवस्था को भेद करने के लिए कारक तत्व बनता है। जैसे इस मुद्दे पर चारों अवस्थाओं में अलग अलग होने के रूप में अध्ययन गम्य है। इस मुद्दे पर पहले भी स्पष्ट किया जा चुका है, पदार्थ अवस्था अस्तित्व धर्म से संपन्न है। तो पदार्थ अवस्था कैसे है कि वो अस्तित्व धर्म को माने बना रहना ही उसका धर्म है। अस्थि का मतलब होता है होना, त्वा माने उसका स्वभाव ना, या उसका धर्म ना, त्वा माने उसका आचरण। तो अस्तित्व तो रहना, बने रहना ही, अर्थात इसका नाश संभव नहीं है। और इसको अपन कई प्रयोगों के द्वारा देख सकते हैं, है ना। एक कागज का टुकड़ा लें आप, है ना, जहाँ बैठे हैं उसके टुकड़े करते रहें, तो एक कागज का टुकड़ा करते हैं तो दो हो जाते हैं, दो को करते हैं तो चार हो जाते हैं, और इन्हीं को यदि हम ज्वाइन करेंगे तो फिर से मिलकर के पूरा कागज हो जाता है, तो नाश नहीं हुआ उसका, ना।
ये अपने को समझ में आना पड़ेगा कि इकाई का नाश नहीं होता है है ना? इकाई गायब नहीं हो जाती है। हम लोग भ्रमबस क्या करते हैं, जब बच्चों के साथ भी, जब हम छोटे छोटे बच्चों के साथ खेलते हैं ना तो उसको हमको एक बॉल को फेंक देते देखो बॉल गायब हो गई और उसको हम पीछे छिपा लेते हैं। एक्चुअली गायब नहीं होती है है ना? वो पीछे हमने छिपा ली। तो कोई भी चीज़ का गायब होना होता ही नहीं है, नाश होता ही नहीं है, रूप परिवर्तन भर होता है। हम जब किसी एक छोटे दो डोमेन में चीज़ों को देखते हैं तो ऐसा लगता है यहाँ से गायब हो गई, है ना? एक्चुअली गायब होती नहीं है तो नाश होता नहीं है। प्राण अवस्था में देखेंगे तो अस्तित्व सहित पुष्टि धर्म संपन्न है है ना? तो प्राण अवस्था कैसी है? उसमें अस्तित्व तो है ही है, क्योंकि पदार्थ अवस्था से ही मिलके बन रही है वो, और होने का धर्म बना ही हुआ है, साथ में पुष्टि का उसमें एक और धर्म आ गया, अपने को एक से दो दो से चार को जो मल्टीप्लाई करने की मैकेनिज्म आ गई। इसका प्रमाण कहाँ देखते हैं? तो इसका प्रमाण एक बीज अनेक में परिवर्तित होने की परंपरा है। तो अस्तित्व धर्म को और अपन उदाहरण से देख सकते हैं, जैसे हम कोई भी कागज़ के टुकड़े को एक से दो दो से चार करेंगे, एक लेवल के बाद आप उसको और टुकड़ा ही नहीं कर पाएँगे, है ना, फिजिकली। लेकिन आप मन से, क्योंकि मन ज़्यादा पावरफुल है, मन से आप किसी भी चीज़ के असंख्य टुकड़े, माने कई टुकड़े आप करते चले जाइए, लेकिन आप ये पाएँगे कितने भी टुकड़े करने के बाद उसमें बचा ही रह जाता है, और उन टुकड़ों को फिर मन से ही यदि ज्वाइन करेंगे फिर से एक वस्तु बन जाएगी। तो इस तरह से इकाई का नाश नहीं है, तो पदार्थ अवस्था में अस्तित्व धर्म है। और क्यों? क्योंकि नाश होने का मतलब उसको व्यापक में कन्वर्ट होना होगा, है ना, और इकाई व्यापक में कन्वर्ट हो नहीं सकती, क्योंकि जो सीमित वस्तु है वो असीम नहीं हो पाती है, व्यापक नहीं हो पाती है, सीमा रहित नहीं हो पाती है। इसीलिए कह रहे हैं कि व्यापक में से इकाई का उत्पत्ति नहीं है, नहीं तो व्यापक में गति हो जाएगी, व्यापक में कुछ गड्ढे हो जाएँगे कहीं कहीं जहाँ पे वो इकाई के रूप में इकट्ठा हो जाएगा, और इकाई व्यापक में नहीं समाती क्योंकि व्यापक में कहीं गड्ढा होना पड़ेगा जहाँ वो समा जाए। इस तरह से अपन कई भी बहुत सारे तर्कों को लगा के देख सकते हैं। इसी को कह रहे हैं कि मूल जो सहअस्तित्व है, है ना, इकाई का नाश नहीं होगा, केवल रूप परिवर्तन मात्र होगा, और प्राण अवस्था में उसकी पुष्टि अस्तित्व के साथ साथ पुष्टि है, और जीव अवस्था में अस्तित्व पुष्टि सहित आशा धर्मी है। तो हर जीव जीना चाहता है ना, हर जीव जीना चाहता है, इसलिए कह रहे हैं कि जीवों में जीने की आशा के रूप में व्यक्त होता है धर्म। जीने का क्या मतलब है भाई? संवेदनाओं को व्यक्त करना, है ना। अब संवेदनाओं को किस अर्थ में व्यक्त करता है? अनुकूलता प्रतिकूलता के रूप में व्यक्त करता है, है ना। हर पशु अपने संवेदनाओं को अनुकूलता प्रतिकूलता के रूप में व्यक्त करता है, इसी को हम जीने की आशा के रूप में बोलते हैं। इससे इससे अधिक कुछ नहीं है, पशुओं में इससे अधिक कुछ नहीं है। ज्ञान अवस्था में संवेदनाओं को व्यक्त करने से अधिक अनुकूलता प्रतिकूलता को व्यक्त ज्ञान अवस्था में मानव अस्तित्व पुष्टि सहित सुख धर्मी है। तो ज्ञान अवस्था में कैसा है मानव? ये सारी चीज़ें तो है ही हैं, अस्तित्व पुष्टि सहित जीने की आशा सहित सुख धर्मी। तो सिर्फ़ मैं मानव जो है जीना नहीं चाहता, बल्कि सुखपूर्वक जीना चाहता है। आशित इकाई का मतलब है भैया कि जो इकाई जिसकी बात कर रहे हैं, जैसे मैं अपने एक बात करूँ तो मैं सभी पर प्रतिबिंबित हूँ, वहाँ उस अर्थ में आशित इकाई को कहा। ज्ञान अवस्था में मानव अस्तित्व पुष्टि सहित सुख धर्मी है, यह भी इसके साथ स्पष्ट किया गया है और कि समाधान ही सुख का प्रमाण है। समाधान ही सुख का प्रमाण स्वरूप है। सर्वतोमुखी समाधान मानव अपने समझदारी को प्रमाणित करने के क्रम में व्यक्त करता तो सर्वतोमुखी समाधान माने हर डायमेंशंस में, हर आयाम में जो समाधान है, उसको मानव अपने समझदारी को प्रमाणित करने के क्रम में ही व्यक्त करता है। यह अभिव्यक्ति संप्रेषित हर मानव में के लिए अध्ययन, बोध, अनुभव प्रमाण के लिए पहुँच पाता है और क्या होता है भाई? समाधान प्रमाणित करने का क्या मतलब है? कि जो समझदारी को व्यक्त करता है, ऐसी अभिव्यक्ति संप्रेषित होकर के हर मानव के के लिए अध्ययन, बोध, अनुभव प्रमाण के लिए उसके लिए प्रेरणा हो पाता है या स्वीकार हो पाता है। इससे यह भी पता लगता है, इससे यह भी पता लगता है, मानव सह अस्तित्व में अनुभव मूलक विधि से ही सर्वतोमुखी समाधान को व्यक्त करता है। क्या पता लगता है कि मानव सह अनुभव मूलक विधि से ही हम हर दिशा, कोण, आयाम में हम सर्वतोमुखी समाधान को व्यक्त कर पाते हैं, जिससे मानव कुल का उपकार होना स्वाभाविक है। ये नेचुरल है कि जिससे मानव कुल का उपकार होगा। मानव कुल का उपकार होने का मतलब मानव परंपरा में समझदारी की परंपरा स्थापित होगी, जिससे अखंड समाज और सार्वभौम व्यवस्था या अभय और सहज की परंपरा बनने की संभावना का उदय होगा। अच्छा लिखी रहे मानव कुल के उपकार का तात्पर्य जागृत परंपरा में मानव सार्वभौम व्यवस्था में, मानव अखंड समाज में मानव कम से कम अखंड समाज और परिवार व्यवस्था ना हो तो कम से कम परिवार व्यवस्था में होने से है। परिवार व्यवस्था में भी मानव के लिए अथवा परिवार के लिए प्रेरकता है ही। परिवार व्यवस्था में भी मानव को परम प्रेरणा है ही। इस विधि से समाधान उपकार से जुड़ा ही रहता है अथवा उपकार विधि से समाधान जुड़ा रहता है। तो समाधान उपकार से जुड़ा रहता है, उपकार समाधान से जुड़ा रहता है। इस प्रकार मानव समझदारी की, मानव में समझदारी ही देखने का, अब यहाँ पे क्यों इतनी सारी बात की? फाइनली जो देखने का स्वरूप है, जिससे अभी अपन आँखों से देखने की बात कर रहे थे, जिसके लिए प्रकाश की बात कर रहे थे, ये समझ में आया कि फाइनली समझना ही देखना है। तो कई बार बाबा कहते थे, यदि समझे नहीं तो देखा क्या? ना, क्या देखा? यदि हम पूरी वस्तु को ही नहीं समझ पाए, अर्थात जब तक हम उसके रूप, गुण, स्वभाव, धर्म, अब आँख से तो ज़्यादा ज़्यादा रूप दिखेगा, वो भी पूरा नहीं दिखता है, क्योंकि आयतन दिखता नहीं, घन तो दिखता ही नहीं आँख से, है ना? तो जब रूप ही आधा अधूरा, और वैसे भी देखेंगे तो 180 डिग्री दिख रहा है आँख से, और वस्तु तो सारी 360 डिग्री में है है ना? तो रूप भी हमें आधा अधूरा दिख रहा है तो इस हम बड़े बोलते रहते हैं, भैया हमने देखा नहीं इसलिए मैं कैसे बात करूँ? अरे तो समझा नहीं तो देखा क्या, ना? तो देखने का मतलब फाइनली इस प्रकार मानव में समझदारी ही देखने का तात्पर्य है या समझना ही देखना है। तो बाबा जब कभी कभी देखने का जो यूज़ करते हैं, वहाँ पे देखने का मतलब आँख से नहीं है, बल्कि समझने से है, क्योंकि गुण आँख से दिखता नहीं है, गणित की भाषा में सम और विषम समझ में आता है, मध्यस्थ गुण गणित से भी नहीं समझ में आता है, वो तो कारणात्मक दृष्टि से ही दिखाई देता है है ना? उसी के लिए बुद्धि और आत्मा की जागृति की आवश्यकता पड़ती है। कुछ क्वेश्चंस कमेंट्स दिख रहे हैं, उसको एक बार जब तक देख लेते हैं ना। बहुत बढ़िया। तो सुबह से हो गया है। जैसे नेत्रहीन मानव आवश्यक आवश्यक वस्तु को पहचानते ही हैं। बहुत बढ़िया, महेश कावरा जी ध्यान आकर्षण करा रहे हैं कि आँख से ही नहीं देखता है तो मानव भी हम उसको पहचानते ही हैं वस्तुओं को, बिल्कुल ठीक है। और उनको समझ में भी आती हैं वस्तुएँ, मतलब एक आदमी का नेचर कैसा है, दूसरे आदमी का व्यवहार कैसा है, इसको भी समझता है, है ना? क्योंकि उस फैकल्टी में आँख की जरूरत नहीं रहती है, बहुत सारी चीज़ों से सिग्नल टच से समझ में आता है, व्यवहार समझ में आता है, है ना? किस पर विश्वास किया जाए नहीं किया जाए ये समझ में आता है, है ना? तो मूल्यों की समझ होती है, बहुत सारी चीज़ें। तो बिल्कुल ठीक है, समझने के लिए नेत्र एक आयाम है केवल, और बहुत छोटा सा आयाम है। हर वस्तु में प्रकाश के बारे में चौवन साल बाद सुना और समझा, शानदार, बहुत बढ़िया सुनील भाई।
सभी इकाइयाँ स्वयं में प्रकाशित हैं। आँख, कान, नाक, मुँह, त्वचा से संवेदनाएँ के द्वारा पहचाने, पहचानी जाती हैं। आगे मन की पहचान वृत्ति से, वृत्ति की चित्त से, की बुद्धि बुद्धि की आत्मा में उत्पन्न। बहुत बढ़िया, बिल्कुल ऐसा ही है। बहुत सारी चीज़ें जो शरीर के द्वारा से मन पहचानता है और उससे अधिक की चीज़ें वृत्ति ही पहचानता है, जैसे न्याय, है ना, जैसे लाभ। लाभ मन आँख से नहीं दिखता है, किसी भी संवेदना से लाभ नहीं पकड़ में आएगा, है ना। प्रिय तक पकड़ में आता है, हित भी पकड़ में नहीं आता है आँख से, नाक से, कान से, है ना। तो कोई बोल देता है डायबिटीज है, अब उसको टेस्ट को थोड़ी लगता है कि डाय, उसको तो अच्छा लग रहा है, प्रिय अप्रिय समझ में आता है। ये वृत्ति में तुलन होता है कि शरीर के स्वास्थ्य को ध्यान रखने के लिए ये ठीक नहीं है, तो बिल्कुल ठीक है। बहुत सारी चीज़ों को मन पहचानता है शरीर संवेदनाओं से, उसके आगे बहुत सारी ऐसी सच्चाइयाँ हैं जिनको वृत्ति ही पहचानती है, और कुछ सच्चाइयाँ हैं जिसको सिर्फ चित्त पहचानता है, और सच्चाइयाँ हैं जिसको बुद्धि मात्र पहचानती है, और जो सच्चाई है फाइनली जो व्यापक में संपृक्तता है, भीगापन है, इसको सिर्फ आत्मा पहचानती है, समझ जानती मानती है। ये बहुत ही बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा ध्यान आकर्षण विपिन भाई, बाबू भाई, है ना। आश्रित इकाई का प्रतिबिंब माने जिस इकाई के बारे में बात कर रहे हैं उसका प्रतिबिंब सब जगह पड़ा ही रहता है। गुणों की विविधता, है ना, कार्य और प्रवृत्ति में क्या डिफरेंस है, है ना। तो कार्य और प्रवृत्ति, प्रवृत्ति बस बहुत सारे कार्य होते हैं, है ना। तो, तो प्रवृत्ति उन कार्यों का समूह है, समुच्चय है, है ना। जैसे आदमी में धीरता की प्रवृत्ति है, है ना, या दीनता की प्रवृत्ति है ना। अभी ये स्वभाव नहीं बना है, प्रवृत्तियों का दूसरा जो भ्रूण रूप है स्वभाव का, वो प्रवृत्तियों के रूप में है। तो जो प्रवृत्तियाँ हैं वो एक यदि हीनता की प्रवृत्ति है, माने विश्वासघात करने की, तो वो कई कार्यों में व्यक्त होगी फिर अलग अलग, है ना। तो प्रवृत्ति उसका संश्लेषित जो रूट में है और कार्यों के माध्यम से व्यक्त हो रहा है, तो प्रवृत्ति रूट है, है ना, और कार्य उसके घटनाओं में व्यक्त हो रहे हैं। जैसे जो धीरता संपन्न व्यक्ति है, जिसको न्याय के प्रति निष्ठा है, तो उसके जब कार्यों में आप देखोगे उस प्रवृत्ति का जो प्रकाशन है या उस स्वभाव का जो प्रकाशन है, तो वो प्रकाशन उसको अलग अलग किसी के साथ स्नेह करते हुए, विश्वास करते हुए, सम्मान करते हुए, कृतज्ञता, ऐसे व्यक्त क्रियाओं में, कार्यों में दिखेगा। E equal to M C square को बताता है कि मास को नष्ट। तो आगे बात रखते हैं, क्या आ, आत्मा का प्रतिबिंब, एक मिनट, आश्रित इकाई हो गया ना, तो हम लोग गुण विविधता की बात कर रहे थे, कार्य और प्रवृत्ति, है ना। बीच में मेरा इंटरनेट कनेक्शन लूज हो गया था।
आत्मा का प्रतिबिंब एक साथ क्रमशः बुद्धि, चित्त, वृत्ति, मन पर एक साथ रहता है या क्रमशः पड़ता है। भैया ये पूरे का पूरा प्रतिबिंब इकाइयों का हर इकाइयों पर हर समय बना रहता है, इसमें कोई गति नहीं है ना, इसमें ये लगातार बना रहता है, प्रतिबिंबन में कोई गति क्रिया नहीं है, हर इकाई दूसरी इकाई पर प्रतिबिंबित बनी ही रहती है। मानव में गुण मतलब क्या, तो अभी गुण का टेंथ चैप्टर है, उस पर अपन चर्चा करेंगे, है ना, पूरा पूरा विशाल भाई पूछ रहे हैं तो इस पर अपन अभी आएगा ही, नेक्स्ट चैप्टर वही है। अनीसा भैया ये कहना ठीक रहेगा कि मानव की प्रक्षमता बराबर शब्द, if so this is so beautiful, मानता। अच्छा, मानव की प्रकाशमानता बराबर शब्द, आ, केवल शब्द नहीं है अनीसा बहन, प्रकाशमानता में शब्द भी है, भाव भी है, भाषा भी, भाषा तो आएगी शब्द के रूप में, अंगार भी है, तो सभी कुछ जुड़ करके अभिव्यक्ति है और उसके मूल में भाव है ना, ये सारा बिल्कुल बना हुआ है। या आश्रित सम्मुखता है, आश्रित एक इकाई के बारे में बात कर रहे हैं जिसके बारे में चर्चा कर रहे हैं, तो बहुत बढ़िया। अब आगे देते हैं, आप लोगों का धन्यवाद, है ना, बीच में इंटरनेट डिस्कनेक्टिविटी होने के बावजूद सब बने हुए हैं, मैं देख रहा हूँ। अब आगे तो क्या अपन मेन बात कर रहे थे कि मानव में समझदारी ही देखने का तात्पर्य है और समझना ही देखना है। फाइनली समझे नहीं तो देखा क्या, है ना, बहुत बढ़िया। तो मानव मात्रा को, अब यदि मानव की बात करें, मानव को एक मात्रा माना जाए, एक इकाई के रूप में देखा जाए, है ना, उस स्थिति में इसका प्रयोजन क्या है, अपने आप में समझ में आता है। इसी प्रकार कैसे समझ में आता है, इसी प्रकार जीवों को भी जब मात्रा के आधार पर वनस्पति और धरती के लिए पूरक होने के अर्थ में, तो मानव के लिए भी पूरक होने के रूप में अध्ययन होता है। तो क्या समझ में आता है कि जैसे हर इकाई पदार्थ, प्राण और जीव अवस्थाएं जिस तरह धरती के लिए पूरक होने के अर्थ में है, तो मानव का प्रयोजन भी क्या समझ में आता है, भाई मानव भी पूरक होके जी, यही प्रयोजन है, है ना। तो अब उसको आगे बता रहे हैं कि जीवों के मलमूत्र से, है ना, वनस्पति और धरती में तो पूरकता सबको स्पष्ट ही है, है ना, पेड़ पौधे धरती के लिए पूरक हैं, धरती पदार्थ प्राणावस्था के लिए पूरक है। जीवों के मलमूत्र से, श्वसन से धरती और प्राणावस्था के लिए पूरक होना पर जीव किस तरह से पूरक हैं, जीवों का जो मलमूत्र है वो खाद के रूप में है, ये सब हम पहचानते ही हैं। उनकी जो श्वसन क्रिया है, है ना, बहुत सारी जो दुर्गंध जीवों की श्वसन से निकलती है, या दूसरे ढंग से देखें तो जीव भी कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हैं जो कि प्राणावस्था के लिए फिर पूरक है, है ना, क्योंकि इनमें स्वाभाविक रूप से धरती में उर्वरकता बढ़ती है, है ना, किससे, मलमूत्र श्वसन से। जीव संसार वनस्पति संसार के अनेक रोगों को दूर करता है, करता हुआ समझ में आता है। तो जीव संसार बहुत सारे धर, वनस्पति जगत के रोगों को दूर करता है। तो ऐसा मानते हैं कि जिस जगह पर इस तरह के पशु पक्षी रहते हैं, उनकी दुर्गंध से बहुत सारे चीज़ें दूर रहती हैं जो हानि पहुँचा सकती हैं। इसका प्रमाण कैसे देखते हैं? जिन जंगलों में जीव जानवर ना हो, उस जंगल में पेड़ वनस्पतियों में अनेक रोगों का होना पाया जाता है। तो इसको बाबा कह रहे हैं, ऐसे देख सकते हैं कि जिन जिन जंगलों में जान, जंगलों में जीव जानवर नहीं होते हैं, उस जंगल में पेड़ और वनस्पतियों में अनेक रोगों का होना पाया जाता है और जिनमें अनेक जीव जानवर रहते हैं, उन जंगलों में रोग बाधा न्यूनतम होना पाया जाता है। और यदि आप, है ना, जो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ़ या जो इस तरह के जो प्रयास हैं, है ना, उसमें ये आजकल ये बोलने लगे हैं कि यदि जंगल को बचाना है तो we must have wild cats there, है ना, या बिग कैट्स, जो माने ये जो चीते, टाइगर्स, लायन, इन सबको होने से जंगल सुरक्षित होता है। ऐसा नहीं कि खत्म होता है। पहले लोगों को लगता है कि ये रहेंगे तो हिरन को खा जाएँगे, उसको खा जाएँगे, है ना, तो इनको हटा दो तो जंगल ज़्यादा फल फल फल, है ना, फलित होगा, ज़्यादा तेज़ी से बढ़ेगा। ऐसा नहीं है। इस इस बैलेंस को अपने को, इस संतुलन को बनाए रखते हैं, इसको पहचानने की ज़रूरत है। तो मानव ना समझी बस ऐसा मानता है कि ये ये व्यवधान पैदा कर रहे हैं, जबकि ये व्यवधान नहीं पैदा कर रहे हैं, ये उस व्यवस्था को बनाए रखने में सहयोगी हैं। इसीलिए मुझे कई बार लगता है कि किसी जंगल में, है ना, वेस्ट मैनेजर को नहीं लगाते, है ना, कि कचरा के को सफाई करने के लिए मैनेजर चाहिए, वो स्वयं स्फूर्त मैनेज्ड है। उसमें जो भी कचरा होता है उसको कोई दूसरा जान जीव खाता है, कोई कीटाणु खाता है, कोई उसको पचा देता है, तो it is self managed, self organised mechanisms हैं, इसको हमें पहचानना चाहिए। तो बाबा कह रहे हैं इसे व्यक्ति परीक्षण कर सकता है। इसी क्रम में अब दूसरा उदाहरण दे रहे हैं कि इसी क्रम में फसल संसार में भी खरपतवार, जिसको अपन वीड्स कह रहे हैं, खरपतवार, कीड़ा, पक्षियों का आवागमन आवागमन और विशेषकर मधुमक्खियों का संयोग सभी फसलों में उपकारी होना पाया जाता है। इसको जो हमारे किसान भाई हैं जो इससे जुड़े हुए हैं खेती से, इसको ऐसा बोलते ही हैं कि मधुमक्खियों के सहयोग को काफ़ी अच्छा मानते हैं। तो बाबा कह रहे हैं कि बहुत जो खरपतवार है, कीट पक्षियों का आवागमन है, विशेषकर मधुमक्खियों का संयोग सभी फसलों में उपकारी होना पाया जाता है। इन सब का जहां अभाव रहता है फसल कम हो जाती है वहां, और साथ ही साथ वहां फसलों को नष्ट करने वाले कीड़े बढ़ जाते हैं और हर वर्ष नए नए रोग तैयार हो जाते हैं। तो हम क्या कर रहे हैं, सब चीज़ों को हटाते रहते हैं। हमें लगता है हमें हमें तो अपना चीज़ चाहिए, बस वही चाहिए, और ये सारी ये सिम्बायोटिक रिलेशनशिप को हम नहीं पहचान रहे हैं, है ना। हमें लगता है बाकी चीज़ें सब इसको खतरा है, जबकि वो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, वो एक दूसरे के लिए पूरकता के अर्थ में है। इसको अपने को अच्छे से पहचानना चाहिए। इसीलिए धरती जैसी भी सजी है, बाबा बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर उसको बोल रहे हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट पर एक ध्यान आकर्षण करा रहे हैं कि इसीलिए धरती जैसी भी सची है, अर्थात उसमें जो खरपतवार, कीट पतंग आ रहे हैं, मधुमक्खी आ रही है, उसकी ओर ध्यान देने की आवश्यकता है। इसकी सजावट अपने आप में पूरकता उपयोगिता विधि से ही हुआ है। ये जो सजा हुआ है धरती, वो अब पूरकता उपयोगिता विधि से हुआ है। इसके प्रमाण में पदार्थ अवस्था के बाद प्राणावस्था प्रकट हुआ। इसका प्रमाण क्या है कि जब पदार्थ अवस्था सज जाती है है ना, उसके बाद स्वयं स्फूर्त प्राण अवस्था आती है। और प्राण अवस्था में जितने भी प्रजातियाँ समाहित हैं, ये सब पदार्थ अवस्था के लिए पूरक और उपयोगी होना पाया जाता है। और पदार्थ अवस्था अपने सभी प्रकार के परमाणु प्रजातियों के इस धरती पर संपन्न होने के उपरांत ही प्राण अवस्था का प्रकटन होना स्वाभाविक रहा। यहाँ पर मुझे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज याद आती है, खासतौर से जो आज के इकोनॉमिस्ट हैं ना, अर्थशास्त्री लोग हैं, वो क्या कहते हैं कि नहीं भैया, ये धरती तो ठीक से नहीं सजी हुई है, देखो सऊदी अरेबिया में इतना पेट्रोल मिल जाता है, इंडिया में तो पेट्रोल कम है, बिहार में ज़्यादा कोयला है, कहीं पर लोहे की है ना बॉक्साइट तो अमरकंटक वाले क्षेत्र में ज़्यादा है। इसका मतलब ये धरती ना ठीक से नहीं डिजाइंड है। अरे भैया, हम बेवकूफ़ी बस, धरती के अंदर की चीज अपनी डिजाइन के लिए बनी हुई है, वो ठीक से सजी हुई है वहाँ इंटरनल डिजाइन। बाहर की डिजाइन को देखोगे तो सम, क्योंकि वो आदमी के लिए है, तो पूरी धरती पर 21% के आसपास ही ऑक्सीजन है। ऐसा नहीं हो रहा कि जहाँ पर लोहा ज़्यादा है, है ना, चांदी ज़्यादा है और गोल्ड तो केवल साउथ अफ्रीका की माइंस में पाया जा रहा है। अरे भैया, वो आपके लिए नहीं है, वो इंटरनल डिजाइन है, है ना। तो हम क्या कह रहे हैं कि अरे यार ना, धरती ने भी भेदभाव कर दिया, देखो वहाँ पेट्रोल, अरे पेट्रोल तुम्हारे लिए नहीं है भैया, पेट्रोल वो धरती की डिजाइन के लिए है। बिल्कुल ऐसा ही हो गया कि कोई आदमी के शरीर पे देखे और हृदय के पास देखे तो बोले यार यहाँ पे हृदय है और दूसरी जगह किडनी है, ये भेदभाव है यार बॉडी में, है ना। सब जगह समान होना चाहिए था। हम अपने तुक्के लगाते हैं ना तर्क कि सब जगह लोहा समान रूप से पाया जाना चाहिए था, सब जगह पेट्रोल बराबर बराबर होना चाहिए था। अरे शरीर की जैसे डिजाइन है कि कहीं पे हृदय है, कहीं पे फेफड़ा है, कहीं पे किडनी है, हमें किडनी निकालने के लिए थोड़ी काम करना है, है ना। जब हमारे लिए किडनी प्रभाव सा प्रभाव इंपॉर्टेंट हो जाती है तो हम कहते हैं भेदभाव हो रहा है। तो धरती का इंटरनल डिजाइन उसकी स्वस्थता के अर्थ में है। आप बाहर के डिजाइन को देखो ना भाई, पूरे शरीर का टेम्परेचर मेंटेन रहता है, है ना। या हेड पे भी, फोरहेड पे भी आजकल वो स्कैनर लगा के देख रहे हैं ना, तो वहां भी वही 98.4 डिग्री टेम्परेचर बताता है। और आप अपने हाथ पे देखोगे तो वो भी टेम्परेचर है, पैर में देखोगे तो समान टेम्परेचर है। तो भैया वो इंटरनल डिजाइन है, बाहर की डिजाइन तो पूरी धरती पर ऑक्सीजन का लेवल एक जैसा है, है ना, वातावरण पाया जा रहा है, है ना, हरियाली पाई जा रही है, और उसमें जो सजावट है उसको हमें पहचानना चाहिए, उसके अनुसार अपने को डिजाइन करना चाहिए।
क्योंकि प्रकृति अपने ढंग से सजी हुई है, इसके लिए बाबा क्या कह रहे हैं, जैसे बाकी की अवस्थाएँ पूरक हैं, मानव को इस व्यवस्था को समझ के पूरकता को पहचानना है, ना कि उसमें हस्तक्षेप करना है। तो इसी तरह से प्राणावस्था में जितने भी प्रजातियाँ समाहित हैं, वे सब पदार्थ अवस्था के लिए पूरक और उपयोगी होना पाए जाते हैं। पदार्थ अवस्था अपने सभी प्रकार के परमाणु प्रजातियों के इस धरती पर संपन्न होने के उपरांत ही प्राण अवस्था का प्रकट होना स्वाभाविक रहता है। इससे पता लगता है प्राण अवस्था के लिए पदार्थ अवस्था पूरक है, नहीं तो प्राण अवस्था आती ही नहीं, है ना? तो प्राण अवस्था के लिए पदार्थ अवस्था पूरक है और पदार्थ अवस्था के लिए प्राण अवस्था पूरक है। प्राण अवस्था कैसे पूरक है भाई? तो प्राण अवस्था उपयोगी इस विधि से है कि प्राण अवस्था जब भी विरचित होती है, जब भी कोई पेड़ विरचित हो जाता है, माने विरचना होती है, तब धरती में उर्वरकता बढ़ना शुरू होती है। जैसे जैसे उर्वरकता धरती में बढ़ती है, वैसे वैसे प्राण अवस्था का उन्नयन इस धरती में होता जाता है। तो और समृद्ध तरह की प्राण अवस्थाएँ उसमें आने लगती हैं। उन्नयन होने का मतलब है उन्नत होने से है। इसका स्वरूप उर्वरकता बढ़ते बढ़ते झाड़ पौधों सभी में श्रेष्ठता भी बढ़ती गई तो हम गुणात्मक परिवर्तन या विकास भी कह सकते हैं। यहाँ विकास का मतलब विकास क्रम से, विकास की लाक्षणिकता से है ना। या धरती में यदि विकास को देखेंगे उस अर्थ में इस शब्द को यूज़ किया है, क्योंकि विकास तो फाइनली गठनपूर्ण परमाणु ही है। तो इस तरह से जो गुणात्मक परिवर्तन है उसको हम विकास भी कह सकते हैं। जीव संसार के लिए आप कह रहे हैं कि देखो, जीव संसार के लिए प्राण अवस्था उपयोगी होती है और जीव अवस्था प्राण अवस्था के लिए पूरक होना देखने को मिलता है, जो अभी ऊपर बताया जीव अवस्था के लिए जो कुछ भी उसका श्वसन, मल मूत्र ये सब उपयोगी है ही है। और जीव अवस्था जीव अवस्था के लिए प्राण अवस्था की उपयोगिता को इस प्रकार से देख सकते हैं। अब कोई पूछे कि भाई जीव अवस्था के लिए प्राण अवस्था कैसे उपयोगी है, तो उसको इस ढंग से देखा जा सकता है कि उस, वही उसके भोजन के लिए है ना भाई। जीव अवस्था का भोजन जो है वो बहुत सारी फल फूल है ना, घास, मिट्टी, पत्थर, घास और वनस्पतियां हैं। तो जीव अवस्था के लिए प्राण अवस्था की उपयोगिता इस प्रकार से देखने को मिलता है कि अच्छा दूसरा बता रहे हैं हायर लेवल के लिए कि प्राण अवस्था में ही पुरुष कोसा और स्त्री कोसा की संरचना प्रारंभ हो चुकी है। क्या ब्यूटीफुल लिंक टू लिंक देखिए ना। तो क्या कड़ी बनी हुई है कि प्राण अवस्था में पुरुष और स्त्री कोसा की बनना शुरू हो गई। देखिए बहुत सारी वनस्पतियाँ हैं जिनमें पुरुष और स्त्री कोसा अलग अलग नहीं है, पर धीरे धीरे जो उन्नयन स्थिति आ रही है उसमें पुरुष और स्त्री कोसाएँ बनना शुरू हो गई और जीव अवस्था में स्त्री पुरुष शरीर का रचना परस्पर भिन्न रूप में स्पष्ट हो गई। तो पेड़ पौधों में बहुत सारी पुरुष कोसा स्त्री कोसा वहीं उसी में पाई जाती हैं, जीव अवस्था में दोनों अलग अलग हो गए। तो क्या कह रहे हैं कि प्राण अवस्था किस तरह से पूरक हुई? प्राण अवस्था में उन्नत, उन्नयन होते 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 जीव अवस्था को प्रकट कर दिया। इस अर्थ में प्राण अवस्था जीव अवस्था के लिए पूरक है। इसका तात्पर्य यह हुआ कि प्राण अवस्था में कोष रचनाएँ जितना उन्नत रहा, जीव अवस्था के लिए पर्याप्त नहीं हुआ और विकसित होने की आवश्यकता रही, चाहे विकास क्रम ही क्यों ना हो। यहाँ स्पष्ट कर दिया, जबकि ये विकास नहीं है, जो है विकास क्रम ही। तो प्राण अवस्था में जितनी उन्नत कोशाएँ थी उससे अधिक उन्नत की जरूरत थी जीव अवस्था में, है ना, प्राण, क्योंकि उसमें अलग अलग कोशा चाहिए थी, है ना, पुरुष और स्त्री कोशा, इस तरह से ये हुआ। इससे यह ज्ञान स्पष्ट हो जाता है कि जीवों के शरीर रचना क्रम में, जीवों के शरीर रचना क्रम में स्त्री पुरुष शरीर रचना का सुस्पष्ट रूप प्रकट हो गया। तो वहां से शुरू हुई प्राण अवस्था से और जीवों के क्रम में ये पूरी तरह स्पष्ट हो गया। Could not connect to chat, अच्छा इसीलिए चैट नहीं आ रही है, कुछ तो एरर हुई है शायद ना, चैट को देख लिया जाए क्यों नहीं कनेक्ट हो रहा है। जीवों के लिए ये भी आरजी भाई देख सकते हैं, कुछ चैट कनेक्शन हुआ है। जीवों के लिए आहार प्राण अवस्था से संपन्न होता है, और ये तो जो प्राण अवस्था की पूरकता जीवों के लिए तो है ही है क्लियरली कि जीवों के लिए आहार जो है प्राण अवस्था से संपन्न होता आया है। इस ढंग से तो चैट में मुझे क्वेश्चंस या नहीं दिख रहे हैं, आप लोग सारे जो भी क्वेरीज हैं उसको कृपया उस पर जरूर डाल दें अपने जो प्रश्न मुक्ति अभियान है टेलीग्राम पर, तो मैं उसको देख लूँगा और उसको अपन शाम के सेशन में ले लेंगे। जीवों के लिए आहार प्राण अवस्था से संपन्न होता आया है, इस ढंग से पूरकता और उपयोगिता सुस्पष्ट है। जीवों के लिए आहार प्राण अवस्था से संपन्न होता आया है, इस ढंग से पूरकता और तो ये तो बिल्कुल पूरकता स्पष्ट हो गई। इस प्रकार पदार्थ अवस्था, प्राण अवस्था, जीव अवस्था परस्पर पूरक व उपयोगी। तो यहां तक क्यों पूरी चर्चा की कि अपना सवाल पूछा था बाबा ने कि भाई इसकी क्या जरूरत है, किसकी, मानव का प्रयोजन क्या है इस धरती। तो बाबा कह रहे हैं जिस तरह से पूरी प्रकृति तीनों अवस्थाओं को, को बताया कि जिस तरह से यहाँ पर प्रकृति में अपने को जो दिखाई दे रहा है, है ना, कि प्रकृति में जो दिखाई दे रहा है, मैंने इस अपने मोबाइल पे इसको ले लिया तो शायद यहाँ पर मुझे लगता है कि दोनों इस पे देख पाऊंगा। मेरे कंप्यूटर में शायद किसी वजह से चैट बंद हुई है और मैंने यहाँ पर ले लिया। बढ़िया।
तो जीवों के लिए तो ये इस तरह से क्या देख रहे हैं कि पदार्थ, प्राण और जीव अवस्था तीनों में किस तरह से पूरकता है। तो क्या भैया निकल के आया मानव का प्रयोजन? तो बोले यदि आप अध्ययन करेंगे प्रकृति का तो पूरी तरह से स्पष्ट है। तो मानव का भी जो आशित प्रयोजन है या मानव का जो प्रयोजन है वो पूरकता उपयोगिता विधि से जीना ही है। तो सर्वप्रथम प्राणावस्था का उपयोग किसी न किसी, अब यहाँ पर मानव की उत्पत्ति के बारे में कुछ बात हो रही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण ये पैराग्राफ है। सर्वप्रथम प्राण अवस्था का उपयोग किसी न किसी जीव परंपरा के शरीर रचना में प्राण कोशाओं के तृप्ति के उपरांत ही अग्रिम रचना प्राण कोशाओं में उत्सव के रूप में उभरना स्वाभाविक है। अब देखिए, आप कल्पना कीजिए कि जैसे चाँद है, है ना, चाँद पर अभी सिर्फ पदार्थ अवस्था है, प्राण अवस्था नहीं है। तो किसी क्रम में पदार्थ अवस्था समृद्ध होकर के समय से नहीं, किन्हीं परिस्थितियों में, किसी क्रम में, है ना, क्योंकि समय से देखने जाएँगे तो अस्तित्व तो अनादि अनंत है, है ना, तो इस समय से नहीं है, उन परिस्थितियों से घटनाएँ घटती हैं। क्योंकि हमारा बहुत सारा ये भी रहता है कि ना चीज़ें समय से बदल जाएँगी, समय से नहीं बदलती हैं ना, समय से रचना और रचना की प्रवणता और उसकी विरचना होती है। जैसे उम्र बढ़ने से आदमी समझदार नहीं हो जाता, क्योंकि समय से नहीं होती है समझदारी, है ना, उसके आशा विचार इच्छाओं के नियोजन से होती है। तो क्या कह रहे हैं कि यदि हम कल्पना करें तो किसी परिस्थितियों में उस पर यदि जल आ जाता है ना, फिर किन्हीं परिस्थितियों में पेड़ पौधे आने लगते हैं, है ना, सेल सेलुलर स्ट्रक्चर बनता है। फिर अगले क्रम में यदि अपन देखेंगे तो ये पता लगेगा कि इससे फिर स्वेद संसार, है ना, जिसको हम लोगों ने ऊष्मा वाले चैप्टर में पढ़ा था कि जो प्राण अवस्था से जो फिर कनेक्टिंग लिंक है जीवों की, तो उसमें स्वेदज, अंडज, पिंडज ऐसे कनेक्टिंग लिंक बनती है। तो सर्वप्रथम, है ना, सर्वप्रथम प्राण अवस्था का उपयोग किसी न किसी जीव परंपरा की शरीर रचना में प्राण कोशाओं के तृप्ति की उपरांत ही अग्रिम रचना विधि प्राण कोशाओं में उत्सव के रूप में, और ये क्या हो रहा है, उत्सव हो रहा है, समृद्ध हो गया प्राण अवस्था, तो उसने नई रचना के लिए उत्सव पूर्वक नई, जिसको हमने कल बात की थी कि गलती नहीं कर देता है प्राण अवस्था, बल्कि शोधरत रहता है, उससे आगे की स्थिति को प्रकट है, है ना, पदार्थ से प्राण का प्रकटन, प्राण अवस्था से जीव अवस्था का प्रकटन, जीव अवस्था से ज्ञान अवस्था। इसी आधार पर किसी किसी जीव शरीर से, अब देखिए, है ना, इसी आधार पर किसी किसी जीव शरीर से सप्त धातुओं का समावेश और सर्वाधिक मेधस, समृद्ध मेधस रचना संपन्न। अब क्या हुआ, जीवों में उत्सव हुआ, बहुत सारे जीव रचनाएँ होने से किसी किसी जीव अवस्था में अब समृद्ध मेधस की रचना शुरू हो गई। ऐसे शरीर में ही प्राण कोशाओं के संयोजन से होने वाली प्रजनन प्रणाली मानव शरीर की रचना होना प्राकृतिक, और इसी क्रम में किसी इस तरह के जीव से मानव की होना, मानव के शरीर की रचना होना स्वाभाविक या प्राकृतिक नेचुरल विधि में ये हुआ। ऐसी शरीर रचना विभिन्न परिवेशों में, अर्थात भौगोलिक परिवेश में विभिन्न जीव शरीरों से निष्पन्न होने की संभावना भी स्पष्ट है। अब बाबा कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि किसी एक भौगोलिक स्थिति में एक घटना घटेगी, है ना? तो एक साथ धरती पर कई अलग अलग भौगोलिक स्थितियों में किन्हीं जीव शरीरों से मानव रूपी शरीर रचना प्रकट हो रही है। तो तो ऐसी रचना, शरीर रचना विभिन्न परिवेशों में, अर्थात भौगोलिक परिवेश में विभिन्न जीव शरीरों से निष्पन्न होने की संभावना भी स्पष्ट है। अभी मैं रिसेंटली सेपियंस, है ना, किसी ने पढ़ी हो, काफ़ी फ़ेमस हुई है ये बुक तो वो सेपियंस जो बात कर रहे हैं कि 2.5 मिलियन ईयर्स एगो, वो ये कह रहे हैं कि किसी चिंपांजी की दो डॉटर हुई, एक चिंपांजी की व्यवस्था बनी रही और दूसरी में ह्यूमन शुरू हो गया, है ना। वो यहाँ नहीं अनुमान लगा पा रहे हैं कि एक ही तरह की नस्ल होनी चाहिए। देखो बाबा कितने सुंदर तर्क को लग रहे हैं, आपको बहुत मजा आएगा तो अपन इसके इस तर्क के साथ चलेंगे तो कि ऐसी शरीर रचना विभिन्न परिवेशों में, अर्थात भौगोलिक परिवेश में विभिन्न जीव शरीरों से निष्पन्न होने की संभावना भी स्पष्ट है। इसका प्रमाण कैसे, इसका प्रमाण मिल रहा है कि अलग अलग जीव, कई विभिन्न प्रकार के जीवों से मानव के शरीर की रचना हुई होगी अलग अलग भौगोलिक परिस्थितियों में। इसका प्रमाण इस धरती पर अनेक नस्ल के मानव शरीर रचना का होना है। अब हमारी मानव में बहुत सारी नस्लें पाई जाती हैं ना, जिसको अपन बोलते हैं मंगोलियन और ऐसी बहुत सारी नस्लों के नाम। तो इससे इससे भी अपने नस्ल का ध्रुव बिंदु मूलभूत जीव शरीर से मानव शरीर का निष्पत्ति होना स्वीकारा जा सकता है, क्योंकि उस समय तो आदमी है नहीं ना उधर। अब अपन एक तर्क से पता लगा रहे हैं कि कैसी रही होंगी ना, सिचुएशंस कैसी रही होंगी। तो इससे भी अपने नस्ल का ध्रुव बिंदु मूलभूत जीव शरीर से मानव शरीर, मूलभूत जीव शरीर से मानव शरीर का निष्पत्ति होना स्वीकारा जा सकता है। हर नस्ल के साथ किसी ना किसी रंग का होना स्वाभाविक है ही। तो अब जैसे अफ्रीका में होगा तो रंग का शरीर बदल जाएगा, क्योंकि गर्मी ज़्यादा है तो कालापन आ जाएगा। यूरोप में होगा तो भैया ठंडक ज़्यादा है तो पिगमेंटेशन शरीर का अलग होगा तो रंग का कलर सफ़ेद हो जाएगा, है ना। और जो हम इस टेम्परेट कल्चर में पाए जा रहे हैं तो हम गेरुए रंग के, गेहूँ रंग के हो गए। तो इस तरह से, और नस्ल भी क्योंकि अलग अलग शरीर, जीव शरीर से आया तो नाक चपटी, स्कल का साइज कम ज़्यादा है ना, इस तरह से देख सकते हैं। इस प्रकार से हम मानव वंश के शुरुआत के संबंध में अनुमान कर सकते हैं।
हज़ारों करोड़ों पीढ़ियों बीती हुई इस परंपरा के मूल संबंधों को जीवों के साथ प्राकलित कर सांत्वना पाना, इसलिए कि विकास क्रम की कड़ी के रूप में पहचान पाना यह आवश्यकता तो रहा है ना? तो हज़ारों करोड़ों पीढ़ियों से होते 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 हम, है ना, जीव संसार से ही आगे की उत्पत्ति के रूप में अपने को पहचान पाते हैं। इसलिए इस विकास क्रम को की कड़ी के रूप में, किस विकास क्रम में? शरीर के विकास क्रम की कड़ी के रूप में, है ना। विकास तो जीवन में हो रहा है, इसकी एक आवश्यकता रही ही, लोग इसको अनुमान लगाने का प्रयास करते ही रहते हैं। इसके लिए एक बात को, एक अनुमान को बाबा ने रखा। इस क्रम में हर भौगोलिक परिस्थितियों में मानव विभिन्न प्रकार की नस्ल रंग के साथ अवतरित होने के उपरांत अपने परंपरा को सुरक्षित करने के प्रवर्तन में सफलता को प्राप्त किए हैं ना। तो ऐसा अपन देख सकते हैं कि हर इस क्रम में हर भौगोलिक परिस्थितियों में मानव विभिन्न प्रकार की नस्ल और रंग के साथ अवतरित होने के उपरांत अपने परंपरा को सुरक्षित करने के परिवर्तन में सफलता पा ली। ऐसा भी हो सकता था कि हम नष्ट हो जाते, लेकिन हमने अपने अपने नस्ल को बनाए रख पाने में हम मतलब सफल हो गए ना। उसका प्रमाण क्या है कि आज मानव इस धरती पर पाया जा रहा है। क्योंकि, अच्छा उसी को लिख रहे हैं, क्योंकि इस धरती पर मानव की संख्या काफी बढ़ चुकी है। इससे पता लगता है कि हम अपनी प्रजाति को, अपनी नस्ल को, है ना, या मानव परंपरा को बचा के रख पाए। अन्य जीव परंपरा भी अपने रंग रूप में होना, सुरक्षित होना, और बहुत सारे जीव जंतु भी अपनी परंपरा को बचा पाए, वो भी दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि बहुत सारे जीव जानवर दिखाई दे रहे हैं, बहुत सारी वनस्पति अपनी परंपरा को बनाए रख पाई दिख रही है, बहुत सारे पदार्थ अपने परमाणुओं की प्रजातियों को बना के रख पाए क्योंकि प्रमाण के रूप में दिखाई दे रहा है। तो मानव सर्वाधिक विकसित शरीर रचना संपन्न होने के आधार पर जीवन के लिए, अब इसका फायदा क्या हुआ भाई ये मानव शरीर रचना का? क्योंकि मानव सर्वाधिक विकसित शरीर रचना संपन्न होने के आधार पर जीवन के लिए सर्वाधिक उपयोगी होना अथवा पूर्णतया उपयोगी होना स्पष्ट है ना। इससे क्या हो गया कि मानव पूरी तरह उपयोगी शरीर, ये जो शरीर है मानव शरीर, ये जीवन को व्यक्त, जैसे कि मैंने पहले उदाहरण दिए कि हम अपनी संवेदनाओं को पूरी तरह से व्यक्त करने में ये शरीर सक्षम है, ये इसकी विशेषता है। प्रमाणित होने के क्रम में ही मानव संज्ञानशीलता का अथवा संज्ञानीयता को प्रखर रूप देने का इच्छुक है। इसी क्रम में मानव जो है संज्ञानशीलता अथवा संज्ञानीयता को प्रखर रूप देने का इच्छुक भी है, हम अपने को प्रमाणित भी करना चाहते हैं। इसी विधि से मानव का अध्ययन ज्ञान विवेक विज्ञान के रूप में प्रमाणित होना एक अवश्यम भावी घटना है। तो ये कह रहे हैं, ये घटना तो घटनी ही थी, ये कोई विशेष घटना नहीं घटी, किस चीज़ की घटना? ये जो दर्शन का आना या किसी व्यक्ति का अनुसंधान करना, ये घटना तो घटनी थी। इस सहअस्तित्ववादी नज़रिए से ज्ञान संपन्नता, विवेक और विज्ञान संपन्नता, मानवत्व सहित व्यवस्था और समग्र व्यवस्था में प्रमाणित होना आवश्यक व अवश्यम भावी रहा। की आवश्यकता भी थी और ये होना ही था। इसी क्रम में सह अस्तित्ववादी नज़रिए से सभी मुद्दे जो मानव पहले से ही जानना चाहता है, ऐसा नहीं है कि जानने की आशा नहीं है उसमें, अपेक्षा आवश्यकता भी थी और ये होना ही था। इसी क्रम में सह अस्तित्ववादी नज़रिए से सभी मुद्दे जो मानव पहले से ही जानना चाहता है, ऐसा नहीं है कि जानने की आशा नहीं है उसमें, अपेक्षा पहले से ही बनी है। तो इसी क्रम में सह अस्तित्ववादी नज़रिए से सभी मुद्दे, कौन से मुद्दे कि मानव की उत्पत्ति कैसे हुई, मानव का प्रयोजन क्या है, इन सबको मानव जानना चाहता ही रहा। तो वो सभी मुद्दे जो मानव पहले से जानना चाहता रहा, जो अज्ञात रहा, उन सब की व्याख्या होना संभव हो गया। क्या हो गया? उनको अब यहाँ पर सहअस्तित्ववादी नजरिए से हम व्याख्या, तर्क संगत व्याख्या कर पा रहे हैं। उक्त प्रकार से अस्तित्व में चारों अवस्थाओं में पाए जाने वाले संपूर्ण मात्राएँ, अब इस, इस जो अभी वर्णन किया, उक्त प्रकार से अस्तित्व में चारों अवस्थाओं में पाए जाने वाले संपूर्ण मात्राएँ एक एक मात्रा अपने त्व सहित व्यवस्था, समग्र व्यवस्था में भागीदारी होने के रूप में स्पष्ट हुआ। अब अपने को स्पष्ट हो गया कि हर मात्रा, कौन सी मात्रा? सारी पदार्थ अवस्थाएँ, सारी प्राण अवस्थाएँ, सारी जीव अवस्थाएँ, है ना, अपने त्वा सहित व्यवस्था है और अपनी समग्र व्यवस्था में भागीदारी निभा रहे हैं, इसीलिए आगे की अवस्था को प्रकटित कर पा रहे हैं, उससे श्रेष्ठ अवस्थाओं को। मानव के लिए मानवत्व सहित व्यवस्था और समग्र व्यवस्था में भागीदारी के अर्थ में ही सार्थक होने के लिए यह अध्ययन प्रस्तुत हुआ। तो ये जो अनुसंधान हुआ, ये जो अध्ययन हुआ, ये जो व्याख्या हुई, इसका भी कारण क्या है? क्योंकि मानव भी स्वयं मानवत्व सहित व्यवस्था हो जाए, समग्र व्यवस्था में भागीदारी निर्वाह कर सके, इसी को सार्थक करने के में यह अध्ययन प्रस्तुत।
तो बहुत ही सहज ढंग से मानव का प्रयोजन क्या है, मानव की उत्पत्ति कैसे हुई ना? तो जब हम पूरे विहंगम दृष्टि ना या समग्रता में दृष्टिपात करते हैं, समग्रता में जब बाबा ने विश्लेषण किया तो हमारा उस तरफ़ ध्यान आकर्षण हो ही रहा है, होता ही है। मात्रा विधा में रूप, अब आगे बढ़ते हैं। अब मात्रा विधा में रूप, गुण, स्वभाव, धर्म के अध्ययन के संबंध में रूप चारों अवस्थाओं के लिए स्पष्ट हो गई। अब इसमें बाकी स्पष्टता है, रूप को आकार, आयतन, घन के रूप में। अब गुण और स्वभाव के संबंध में स्पष्ट होना आवश्यक है। स्वभाव चारों अवस्थाओं में भिन्न देखा जा रहा है। तो धर्म की बात अभी ऊपर की थी ना, पुष्टि की आशा और सुख धर्मता के रूप में। अब यदि स्वभाव की बात करें तो स्वभाव में ये दिखाई दे रहा है कि पदार्थ अवस्था में संगठन विघटन या किसी से संगठन और किसी से विघटन क्रिया के रूप में स्वभाव को पदार्थ अवस्था में देखा जाता है। प्राण अवस्था में जो स्वभाव है वो सारकता मारकता के रूप में देखा जाता है। क्या चीज है भाई सारकता? तो उसको आगे बता रहे हैं। तो सारकता क्या चीज है? स्वयं में विपुल होने के अर्थ में, माने जो मल्टीप्लाई करना है, एक से अधिक पुष्टि की बात कर रहे हैं, <clears throat> उस अर्थ में सारकता। दूसरा दूसरा सारकता का क्या मतलब है? जीव संसार को उपयोगी होने के अर्थ में ना, जीव संसार की पुष्टि। तो मारकता क्या चीज है? तो मारकता का मतलब अपने बीज व्यवस्था को विपुल बनाने में अड़चन पैदा करना। तो ऐसा नहीं है कि जो पेड़ है बड़ा ही चल, बढ़ता ही चला जाए, बीज अनेक होते ही चले जाएँ, तो उसमें जो बैलेंस है, उसमें जो नियंत्रण है, इसीलिए बोलते हैं प्राण अवस्था में जो नियंत्रण है स्वयं स्फूर्त नियंत्रण है। तो सारकता एक लेवल तक पुष्टि करता है, उसके बाद पुष्टि को रोक देता है, है ना। अपने शरीर को भी अपन देखें तो बचपन से शरीर पुष्ट होता है, एक प्रौढ़ अवस्था तक बन, फिर एक, एक समय तक, एक लंबे समय तक बना रहता है और फिर उसकी पुष्टि रुकना बंद हो जाती है और विरचना की शुरुआत हो जाती है। तो इसी स्वभाव को कह रहे हैं मारकता। तो मारकता का मतलब अपने ही बीज व्यवस्था को विपुल बनाने में फिर अड़चन पैदा करने की क्रिया और जीव संसार के लिए रोग या मृत्यु कारक होने की स्थिति। तो जो प्राण अवस्थाएँ हैं वो सारकता के अर्थ में भी हैं और मारकता के अर्थ में। अब जीव संसार को यदि देखेंगे, है ना, क्यों? क्योंकि नहीं तो बैलेंस ही नहीं रहेगा। पता लगा पेड़ है वो पुष्टि हुआ चला जा रहा है ना, उसमें मारकता का स्वभाव नहीं दिखेगा, है ना, तो उस रचना की विरचना नहीं होगी, अगली संभावना का उदय नहीं होगा। तो पूरा डिजाइन किसी लक्ष्य के साथ है, प्रयोजन के साथ।
जीव संसार में, अब जीव संसार में स्वभाव को देखने जाएँगे तो क्रूर और अक्रूर के रूप में पहचाना। अक्रूर का अर्थ है दूसरे जीवों का हत्या ना करना, मांस भक्षण ना करना, या दूसरे शब्दों में वनस्पति आहार पर जीते रहना, ये अक्रूरता है। इस प्रकार से क्रूर क्या हो गया? जो मांस भक्षण करते हैं, दूसरे जीवों का हत्या करते हैं, उसके आधार पर अपने को अपने को भोजन को पहचानते हैं। इस प्रकार से क्रूर अक्रूर दोनों स्पष्ट होते हैं। दूसरे भाषा में क्रूर अक्रूर में ही अपन मांसाहारी शाकाहारी के रूप में भी पशुओं को जाना जा सकता है। तीसरे भाषा में हिंसक अहिंसक भी कह सकते हैं। अब ज्ञान अवस्था की स्वभाव की बात आ रही है और ज्ञान अवस्था का स्वभाव वीरता वीरता उदारता दया कृपा करुणा होना। देखिए इसको बढ़िया से पहचान लें, मानव जीवों का एक्सटेंशन नहीं है ना, इसलिए हम भी ये कहें कि भैया फिर मांसाहारी शाकाहारी में मानव को होने में क्या अड़चन है, तो वहाँ पर जो मांसाहार शाकाहार है संतुलन के अर्थ में है ना, जीव अवस्थाओं में जो संतुलन को बनाए रखने के अर्थ में है। मानव में ये मानव का जो स्वभाव है वो हिंसकता नहीं है, क्योंकि हिंसा ना दूसरे मानव को स्वीकार है ना स्वयं को स्वीकार है। तो ज्ञान अवस्था का स्वभाव, स्वभाव का मतलब जो स्वीकृत भाव है वो अहिंसा ही है, क्षमा ही है, या दूसरे अर्थों में धीरता वीरता उदारता दया कृपा करुणा ही है, क्योंकि ऐसे में ही वह स्वयं में भी सुख को अनुभव करता है और परस्परता में भी सुख को अनुभव करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पता लगा जीव अवस्था का अध्ययन करते करते ये बहुत कॉमन है ही है, ये पहले यही गड़बड़ी हुई है। बाबा कह रहे हैं कि विज्ञान आदर्शवाद और भौतिकवाद दोनों ने उसको जीव ही कहा है ना, और हमारा ओरिजिन तो वहीं से है, माने शरीर के ढंग से यदि देखेंगे तो ये बात ये कई लोगों को ये आ सकता है ना कि ऐसा ही क्यों नहीं है, तो ऐसा नहीं है मानव की डिजाइन, क्योंकि मानव में जो स्वभाव है, क्योंकि ये अलग ज्ञान अवस्था चौथी स्थिति है, ये एक्सटेंशन ऑफ जीव अवस्था नहीं है ना, क्योंकि यहाँ पे मानव में न्याय की याचना पाई जा रही है ना, मानव में सही कार्य व्यवहार करने की इच्छा पाई जा रही है, मानव में सत्य को समझने का प्रयास पाया जा रहा है। इस ढंग से ये सारे प्रयास जो हैं वो पशुओं में नहीं दिखाई दे रहे, ये सब काफी अपन वर्णन कर चुके हैं। उनमें जो सामुदायिकता है वो अध्ययन के अर्थ में नहीं दिखाई दे रही। तो बिल्कुल इसको बिल्कुल छीर नीर करके एकदम क्लियरली पहचान लें, मानव मन जीवों का एक्सटेंशन नहीं है, मानव एक चौथी अवस्था के रूप में है और इसीलिए उसका जो स्वभाव और धर्म ना, जीवों का या प्राण अवस्थाओं का या पदार्थ अवस्थाओं का स्वभाव धर्म नहीं है, बल्कि ज्ञान अवस्था का स्वभाव धीरता वीरता उदारता और दया कृपा करुणा के रूप में पाया जाता है। ये ही मानव स्वभाव के रूप में स्पष्ट होता है। और जो मानव विरोधी स्वभाव, जो दीन, हीनता, दीनता, क्रूरता सहित परधन, पर नारी, पर पुरुष, पर पीड़ा के रूप में ही गण्य होता है, जो इन प्रवृत्ति में रहते हैं, वे ही पशु मानव और राक्षस मानव में गण्य होते हैं। ये दोनों मानव विरोधी होना पाया जाता है। मानव विरोधी स्वभाव सने सने मानवीय स्वभाव में परिवर्तित होने की संभावना बनी रहती है। एक सबसे गजब की बात है क्या कि भले ही वो मानव विरोधी स्वभाव है, क्योंकि वो स्वयं को भी स्वीकृत नहीं है, परस्परताओं में भी स्वीकृत नहीं है, इसलिए मानव विरोधी स्वभाव सने सने मानवीय स्वभाव में परिवर्तित होने भावना बनी रहती है, जिसको मैंने अपने कल के वक्तव्य में भी अपनी जो आया था स्पष्ट रूप से कि हर मानव समझ सकता है, ज्ञान संपन्न हो सकता है, जी सकता है, सम और समझा सकता है। इसको यह कह रहे हैं कि कोई मानव ऐसा नहीं कि मानव विरोधी स्वभाव बदल नहीं सकता, बदलना चाहता ही है। इसी आधार पर सार्थक शिक्षा का प्रस्ताव है। दूसरी भाषा में सह अस्तित्ववादी शिक्षा का प्रस्ताव इसी आधार पर, क्योंकि नहीं तो शिक्षा करेगी क्या? यदि मानवीय स्वभाव में परिवर्तन ही ना हो और वो दीनता, हीनता, क्रूरता ही उसका स्वभाव बना रहेगा तो शिक्षा का क्या करेंगे? शिक्षा की कोई मीनिंग ही नहीं बचा, है ना? तो शिक्षा का मतलब ही है संस्कारित करना। संस्कारित का होने का मतलब ही है ये जो पशु मानवीय और राक्षसी मानवीय या मिला करके कहें तो अमानवीय प्रवृत्तियाँ हैं, ये हमारी मानवीय प्रवृत्ति में बदल जाए। एक मुझे बढ़िया याद आ रहा है कि लगभग 2014 की शायद बात होगी, मैं, सोम भाई, सुरेंद्र पाल भाई और रण सिंह भाई हाँ अन्ना हजारे जी के पास मिलने गए हाँ और उनसे जो चर्चा हुई उसमें ये निकल के आया कि उनसे पूछा ना सोम भाई ने, जहाँ तक मुझे याद है कि कि आप मतलब कैसे देखेंगे ये व्यवस्था का परिवर्तन कैसे होगा। वहाँ उस समय तक शायद है ना ये दिल्ली की सरकार एक चुनाव शायद हो चुका था और फिर वापस से वो रिजाइन कर चुके थे। लगभग लगभग ऐसा टाइम है वो, टाइम की ये बात हो रही। तो अन्ना जी ने कहा कि भाई हम तो अच्छे लोगों की तलाश में हैं ना। तो सोम भाई ने कहा कि हमारे पास ऐसा कुछ शिक्षा का कार्यक्रम या ऐसा कुछ चीज़ें समझ में आ गई हैं जिससे अच्छे आदमी बनाए जा सकते हैं, है ना। तो बेसिकली एक प्रस्ताव दे रहे थे कि आपके जो लोग हैं क्या हम इनके साथ वर्कशॉप करके इस तरह के डिजाइन को अपन काम कर सकते हैं। लेकिन अन्ना जी को ऐसा लगता था कि अच्छे लोगों, लोग अच्छे होते ही हैं जिनको मैं तलाश कर रहा हूँ, है ना। इसलिए उन्होंने कहा कि हम बहुत सारे लोगों को है ना पोस्ट कार्ड लिख रहे हैं, अच्छे लोगों को इकट्ठा कर रहे हैं, इस तरह की कुछ चर्चा हुई। तो मुझे इसमें ध्यान आया इस इस बात को लेकर कि, कि बाबा क्या कह रहे हैं कि मानव विरोधी स्वभाव वाले भी शनै शनै मानवीय स्वभाव में परिवर्तित होने की संभावना बनी रहती है। इसी आधार पर सार्थक शिक्षा को प्रस्तावित किया है। यदि ये स्पष्ट नहीं होता अनुभव में, है ना तो फिर शिक्षा की कोई आवश्यकता ही नहीं थी। दूसरी बात भाषा में सहअस्तित्ववादी शिक्षा का प्रस्ताव है। तो शिक्षा के माध्यम से मानव का अध्ययन करने से शिक्षा का मानवीकरण हो सकता है और ये जो हम इस तरह की जो प्रवृत्तियाँ हैं, इससे मुक्त हो सकते हैं, इसकी बात कर रहे हैं, है ना। तो ये बात ठीक है कि कुछ लोग अच्छे लोग हैं, लेकिन सभी अच्छा होना चाहते हैं, सभी, है ना, सुखपूर्वक, समृद्धिपूर्वक, परस्परता में हारमोनी पूर्वक ही जीना चाहते हैं। ये जो सूक्ष्म इच्छा है, जब कर्म दर्शन में ना कारण इच्छा, तीव्र इच्छा और सूक्ष्म इच्छा की बात हुई थी, तो सूक्ष्म में मानव में सह अस्तित्व रूप में ये बीज पड़ा ही हुआ है कि वह सभी के साथ पूरक होकर के जीना चाहता है। इसको यहाँ पर स्पष्ट किया, शिक्षा के माध्यम से हो सकता है। धीरता का तात्पर्य मानव न्याय के प्रति सुस्पष्ट। अब धीरता, वीरता, उदारता क्या है, इसको स्पष्ट कर रहे हैं। तो धीरता का तात्पर्य मानव न्याय के प्रति सुस्पष्ट और प्रमाणित रहने से। तो धीरता का मतलब है कि उसको न्याय के प्रति स्पष्टता हो गई है और प्रमाणित रहने से है। मैं सारे जो कमेंट्स आए हैं उनको नेक्स्ट सेशन अपन आज जो साढ़े तीन बजे है उसमें ले लूँगा। ये यहाँ पर मुझे नहीं दिख रहे हैं, मेरे मोबाइल में तो दिख रहे हैं, बट उस समय ले लेंगे। सुस्पष्ट होने के लिए अध्ययन और परंपरा ही एकमात्र आधार है। तो अब न्याय, धीरता, वीरता और उदारता को लाने के लिए क्या एक तरीका है? अध्ययन और परंपरा, यही एकमात्र आधार है। परंपरा अध्ययन कार्य का धारक वाहक है। अध्ययन वर्तमान में ही, वर्तमान में होता ही रहता है, हम सब अध्ययन करते ही रहते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि दोनों चीजें चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि भैया हम अपने बच्चों में ना अच्छे संस्कार डालना चाहते हैं, बताओ इनको कहाँ अध्ययन कराएँ। तो बाबा क्या कह रहे हैं, परंपरा अध्ययन कार्य का धारक वाहक है। तो परंपरा भी जरूरी है। क्यों? मैं वही मोटा एग्जाम्पल मुझे बहुत अच्छा लगता है कि जैसे ट्रैफिक के नियम हम भारत में भी उतने ही पढ़ाते हैं जितने सिंगापुर में पढ़ाते हैं, हाँ? लेकिन जब भारत में हमारा बच्चा पढ़ता है क्लास थर्ड में, फिफ्थ में, क्योंकि नियम तो उतने से ही हैं ना भाई, ग्रीन लाइट पे निकल जाओ, रेड लाइट पे रुक जाओ, जेब्रा लाइन से ही क्रॉसिंग करो, इतनी स्पीड लिमिट बताई गई उससे चलो, इससे ज़्यादा क्या पढ़ा देंगे। तो सिंगापुर में भी इतना ही पढ़ाते हैं, अमेरिका में भी इतना ही पढ़ाते हैं। लेकिन जब हमारे पिताजी बच्चों को लेके निकलते हैं और बच्चा बोलता है पापा मैंने तो पढ़ा था रेड लाइट है निकलना नहीं है, आपने तो गाड़ी निकाल दिया, आपने तो स्कूटर निकाल दिया। पापा बोलते हैं बेटा ऐसे ही चलता है ना। तो उसको समझ में आता है कि जो अध्ययन कराया जा रहा है और जो परंपरा है इसमें भेद है।
वहीं जब सिंगापुर में निकलते हैं, है ना तो बच्चा बोलता है, पापा, रात में गाड़ी खड़ी क्यों कर दी? कोई तो आ जा नहीं रहा है, गाड़ी निकाल लो। तो पिताजी बोलते नहीं बेटा, रेड लाइट है है ना। तो ये जो परंपरा है और अध्ययन, इन दोनों में पूरकता चाहिए, है ना। तो अध्ययन की भी ज़रूरत है तो कम से कम हम बड़ी लोग, जो हम बड़े लोग हैं, है ना, उनको भी इसको केवल बच्चों को स्कूल में किताब चला देने से नहीं होगा। हम, मैं इसलिए ध्यान आकर्षण कर रहा हूँ कि हम बड़े लोगों को भी, भले ही वो पूर्ण रूप में ना हो सके, आंशिक रूप में इन सच्चाइयों के साथ जीने का प्रयास करते हुए होना होगा। शिक्षा उसी अर्थ में सफल होगी, ना। तो कल भी जब किसी ने पूछा था कि जो लोक व्यापीकरण करने की बात है है ना, इसमें जो टीचर्स चाहिए उनमें एक लेवल की सिंसियरिटी, है ना, एक लेवल के जीने का प्रभाव, प्रयास, और जो केवल टीचर ही नहीं, है ना, जो अभिभावक अपने बच्चों को भेज रहे हैं उनमें भी। इसलिए ये जो जब ये जो स्कूल है रायपुर में, उसमें एक कंडीशन रहती है कि लगभग छः महीने के अंदर टीचर्स को भी, है ना, ये परिचय शिविर करना होगा और आगे चल के अध्ययन के लिए अपनी मानसिकता को टीचर्स नहीं, स्टूडेंट्स, पेरेंट्स को भी बनाना होगा। बहुत बढ़िया, ये बहुत अच्छा ध्यान आकर्षण है, है परंपरा अध्ययन कार्य का धारक वाहक है। अध्ययन वर्तमान में होता ही रहता है। और फिर वीरता का तात्पर्य स्वयं न्याय के प्रति निष्ठान्वित, व्यवहारान्वित, प्रमाणित रहते हुए। अब वीरता क्या चीज है भाई? तो स्वयं तो धीरता तो उसमें मिनिमम रिक्वायरमेंट है, क्योंकि न्याय के प्रति निष्ठा है और उसको व्यवहार में भी जी रहे हैं और प्रमाणित रहते हुए लोगों को न्याय सुलभता, लोगों को न्याय सुलभ हो जाए, इसके लिए अपने तन मन धन को अर्पित समर्पित करने से, यह भी शिक्षा विधि से ही और लोक शिक्षा विधि से ही सार्थक होना पाया जाता है। तो क्योंकि न्याय सुलभता कैसे होगी? तो शिक्षा से ही न्याय सुलभता होगी। उदारता का तात्पर्य अपने में से प्राप्त तन मन धन रूपी अर्थ को उपयोगिता विधि से, सदुपयोगिता विधि से और प्रयोजनता विधि से उपयोग करना, ये उदारता का मतलब है। उदारता में उपयोगिता, सदुपयोगिता और प्रयोजनीयता विधि से अपने तन बात है। और वीरता में न्याय, दूसरों को न्याय मतलब बेसिकली शिक्षा व्यवस्था, शिक्षा संस्कार को स्थापित करने में और परंपरा में व्यवस्था को स्थापित करने के लिए जो तन मन धन लगाना है, उस अर्थ में अपने को वीरता की बात कर रहे हैं। उपयोगिता विधि में का तात्पर्य शरीर पोषण संरक्षण और समाज गति में प्रयोग करना है। सदुपयोगिता का तात्पर्य अखंड समाज में भागीदारी करते हुए वस्तुओं का अर्पण समर्पण करना है और प्रयोजनीयता का तात्पर्य सार्वभौम व्यवस्था में भागीदारी करना है, वह भी स्वयं स्फूर्त स्वायत्त विधि से, है ना। इस तरह से नहीं करना है वस्तुओं का, जो उदारता का ये मतलब नहीं है कि दबाव पूर्वक हम कुछ काम कर रहे हैं, है ना। तो अपने तन मन धन का सदुपयोग किस विधि से?
स्वयं स्फूर्त विधि से और स्वायत्त विधि से, है ना? ऐसा नहीं है कि वो रॉबिन हुड डिज़ाइन नहीं है कि यहाँ बोरो किया और वहाँ पर या यहाँ स्टील किया, है ना? Steal from borrow from Peter and pay to Paul वाला डिज़ाइन नहीं है ना? क्रेडिट कार्ड वाला सिस्टम नहीं है है ना? और डेट वाला सिस्टम नहीं। अभी तो सारे देश देखो तो सभी कर्जे में है, समझ में नहीं आता ये कर्जा आ कहाँ से रहा है है ना? तो <laughs> उस विधि से दो दो चीज़ों की बात कर रहे हैं। क्या दो चीज़ों को? स्वयं स्फूर्त भी हो, कोई दबाव ना हो, और स्वायत्त भी विधि से हो, माने स्वधन पूर्वक, है ना, उसको उसको लगाने की बात कर रहे हैं। बहुत ही बहुत ही माने ध्यान आकर्षण छोटी छोटी बातों से किया है। अब जो दया का तात्पर्य, अब दया कृपा करुणा की जो बात आ रही है, तो दया का तात्पर्य पात्रता के अनुरूप वस्तुओं को उपलब्ध कराने से है, और जो कृपा कृपा का तात्पर्य उपलब्ध वस्तु के अनुसार पात्रता को उपलब्ध कराना है। यह वस्तु के अनुरूप पात्रता के अभाव की स्थिति में होना पाया जाता है। तो ऐसा हो सकता है कि किसी के पास वस्तु आ गई है, लेकिन उस वस्तु का सदुपयोग करना नहीं चाह, जानता है, तो उस वस्तु के अनुरूप पात्रता को पैदा कर देना, इसको कह रहे हैं कृपा। और करुणा का तात्पर्य है कि वस्तु भी ना हो और पात्रता भी ना हो, इन दोनों को स्थापित करने की क्रिया को करुणा कहते हैं। तो मानव दया कृपा करुणा पूर्वक मानव देव मानव और दिव्य मानव के रूप में वैभवित होना पाया जाता है। ऐसे वैभव देश, धरती और मानव के लिए अत्यधिक उपयोगी होना पाए जाते हैं। तो धीरता, वीरता, उदारता मानवीय स्वभाव है और दया, कृपा, करुणा देव मानव और दिव्य मानवीयता का स्वभाव है। और ऐसे मानव, है ना, पूरा धरती पे मानव के लिए अत्यधिक उपयोगी होना पाए जाते हैं। तो दया, कृपा, करुणा को थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। तो दया कह रहे हैं कि पात्रता नहीं है तो बस, पात्रता है, वस्तु नहीं है। माने यदि दूसरे ढंग से देखें तो हर मानव समझदारी पूर्वक जीने का पात्र है ना। तो यदि पात्र है तो उसको ज्ञान रूपी वस्तु जिसमें जिज्ञासा शुरू हो गई है है ना, या या समीक्षा हो गई है, ऐसे लोगों को ज्ञान रूपी वस्तु को उपलब्ध करा देना ही दया के रूप। और वस्तु उपलब्ध है और पात्रता नहीं है है ना, तो वस्तु आसपास है, माने ज्ञान रूपी वस्तु तो उपलब्ध ही हो गई, अब उसका मन ही नहीं लग रहा है इसमें, तो कैसे उस वातावरण को निर्माण करें, है ना, जिसको लोक व्यापीकरण कह रहे हैं, कि उस वातावरण में उसमें अध्ययन करने का की पात्रता उदय हो जाए। तो वस्तु उपलब्ध होने के, के, के अनुरूप पात्रता के अभाव में ऐसी स्थिति पाई जाती है। जो आज की स्थिति मैं देखता हूँ कि ज्ञान रूपी, समझ रूपी वस्तु उपलब्ध हो गई है, कैसे हम मानव में, है ना, पात्रता का विकास कर सकें, उसमें वो जिज्ञासा को उत्पन्न कर सकें, उसमें ये समीक्षा करा सकें कि ये जो रूप बल पद्धन से, है ना, जो संवेदनाओं में क्षणिक सुख में ही उसी को बड़ा बड़ा के निरंतर करने का असफल प्रयास है, ऐसा उनमें निष्कर्ष आ पाए और वो इस ज्ञान रूपी वस्तु के लिए अपनी पात्रता को पा सकें। और करुणा तो और भी बड़ा है, ना तो पात्रता है और वस्तु भी नहीं है है ना, उन दोनों के योग को स्थापित करने की बात कर रहे हैं। ये देव मानव, दिव्य मानव में पाया जाता है। ऐसा वैभव देश, ऐसे वैभव देश के लिए, धरती के लिए, मानव के लिए अत्यधिक उपयोगी होना पाया जाता है। तो पूरे ग्यारह बज गए हैं और मुझे लगता है अपन लोग बढ़िया गति से चल रहे हैं और जो बचे हैं पाँच छः पेज से मुझे लगता है कि अगले माने सेशन में साढ़े तीन से पाँच वाले सेशन में जो भी कमेंट्स आए हैं उनको और इसको ले लेंगे। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और आज चार पाँच मिनट में लेट हो गया वो सेटिंग बिठाने। दिनेश दत्त जी हाँ। भैया समझ तो पूरी तभी होती है जब बुद्धि में बोध होता है, क्या तब तक देखना भी पूरी तरह सही नहीं होता? तो ये एकदम बिल्कुल ठीक ऑब्जर्वेशन है आपका। देखने का मतलब समझना ही है और अनुभव मूलक से पहले, अर्थात बुद्धि में आत्मा का बोध होने से पहले देखना पूरा नहीं होता है है ना, या समझना पूरा नहीं होता, ये बात एकदम सही है। रंजना बहन पूछ रही थी कि विश्वासघात को समझाइए, तो मुझे लगता है विश्वासघात के ऊपर बहुत ही बढ़िया चर्चा मानव व्यवहार दर्शन में आती है। ना, विश्वासघात का शॉर्ट में इतना सही मतलब है कि जिससे जो अपेक्षा है उस अपेक्षा को पूरा ना करना ही विश्वासघात है ना। और इसको चार डिटेलिंग की है बाबा ने, छल, कपट, दंभ और पाखंड, है ना। तो ऐसा विश्वासघात जिसके अनंतर पता भी ना चले, है ना, विश्वासघात भी हो जाए, और ऐसा विश्वासघात कि वो बाद में सामने वाले को पता चल जाए, और दिखावा पूर्वक किया गया विश्वासघात, इस तरह से उसकी कैटेगरीज हैं। और शॉर्ट में कहें तो मानव का मानवीयतापूर्ण आचरण ना करना ही विश्वासघात है, क्योंकि हर मानव से मानवीयतापूर्ण आचरण की ही अपेक्षा है। तो हम अपने साथ भी विश्वासघात कर रहे हैं और दूसरों के साथ भी विश्वासघात, क्योंकि अपना जीवन ने जो शरीर को लिया है यह भी इसी आधार पर लिया है कि उसकी जागृति हो जाए। तो इसके लिए अपने तन मन धन को ना लगाना, प्रधान रूप में अपने मन माने चैतन्य शक्तियों को ना लगाना ही अपने साथ विश्वासघात है। और दूसरों को भी हमसे यही अपेक्षा है, हमारे माता पिता को, हमारे भाई बहनों को, हमारे समाज को, हम एक मानवीयतापूर्ण आचरण करेंगे, अर्थात स्वधन स्वनारी स्वपुरुष और दयापूर्ण कार्य व्यवहार करेंगे। ये अपेक्षा का पूरा ना करना ही बहन फाइनली विश्वासघात का मतलब है।
और फिर उसी की कैटेगरीज है है ना। तो प्रतिभा बहन आ गई हैं, तो प्रतिभा बहन का भी ले लेते हैं क्वेरी। तो ये दो हो गया। अरुण भाई पूछ रहे थे हर इकाई प्रकाशमान है, इसका क्या मतलब? तो इसकी चर्चा अपनी अच्छे से हुई सेशन में। प्रकाशमानता का मतलब है हर इकाई अपने आप में अभिव्यक्त है, हाँ, अपने रूप गुण स्वभाव धर्म के साथ अभिव्यक्त है, पदार्थ अवस्था में, प्राण अवस्था में, जीव अवस्था में और ज्ञान अवस्था में। तो हर इकाई प्रकाशित है, अर्थात हर इकाई अभिव्यक्त है, इस अर्थ में इकाई की प्रकाशमानता। तो एजुटेक वो फिर लाइट प्रतिबिंब है क्या, और अगर है तो फिर वो ट्रेवल कैसे करती है? पहले अपन इसमें मान सहअस्तित्ववादी विज्ञान या सहअस्तित्ववाद क्या कह रहा है इसको समझ लें। तो ये कह रहा है कि हर इकाई का दूसरी इकाई पर प्रतिबिंब बिना किसी समय की बाधा के पड़ा ही रहता है। जैसे जिस कमरे में अपन बैठे हैं, यदि उसमें चारों तरफ मिरर लगे हों ना, तो जैसे ही आप कमरे में एंटर करते हो आपका मिरर पर प्रभाव प्रतिबिंब पड़ ही जाता है। इसको कह रहे हैं प्रतिबिंब, है ना। तो ये प्रतिबिंब हमारे ससम्मुखता में हर इकाई पर, जो हमारे आसपास हमारे ससम्मुखता में इकाई होती है, हर एक इकाई पर प्रतिबिंब पड़ा ही रहता है। आवाज़ को बढ़ाने की कोशिश करते हैं। हाँ जी, इसको और पास में रख दिया। तो हर इकाई पर प्रतिबिंब पड़ा ही रहता है, है ना। इस अर्थ में प्रतिबिंब में कोई गति नहीं है। और यहाँ प्रकाश मानता, ये जो लाइट है उस प्रकाश की बात नहीं कर रहे हैं, हर इकाई अपने में प्रकाशित है, अपने रूप गुण स्वभाव धर्म के साथ प्रकाशित है। ये कह रहे थे कि लाइट हो या ना हो ना, इकाई तो पता चलती ही है, उल्लू को भी दिखाई देता ही है, है ना। इस तरह से अपन ने काफ़ी चर्चा हुई इसमें। बलराज सिंह भाई, हाँ, उस समय जो तीन चार मिनट के लिए मेरा नेट डाउन हो गया था, तो E equal to M C square पे अपन यही चर्चा कर रहे थे कि ऐसा विज्ञान अभी तो अपन कह रहे हैं कि भ्रमित हो गया है, है ना, इस आधार पर, क्योंकि उसको ये लगता है कि इकाई पूरी की पूरी ऊर्जा में बदल जाती है। तो अब अपने को दो चीज़ों को अलग अलग करके देखना होगा। एक तो है कि ऑब्जर्वेशन हो रहा है, विज्ञान क्या कर रहा है, एक ऑब्जर्वेशन है, दूसरा उस ऑब्जर्वेशन का इंटरप्रिटेशन है। तो मैंने जीवन एक परमाणु में इस बात को टच किया था कि जो बाइंडिंग एनर्जी है, जिसको वो मास के लॉस के रूप में पहचानता है, जिसको finally equal to delta M C square, तो वो जो ऑब्जर्वेशन है और ये जो कहा जा रहा है कि मास कन्वर्ट हो जा रहा है और फिर एनर्जी को भी पार्टिकल और वेव के रूप में कह रहा है, कभी वेव कभी पार्टिकल, तो वहाँ अभी ओपन है इस मामले में, है ना। इस पर अपन और डिटेल में अभी होगा तो वन टू वन चर्चा करेंगे।
आनंद दमानी जी कह रहे थे, बिल्कुल ठीक बात है कि कुछ कुछ अच्छी डॉक्यूमेंट्रीज हैं, है ना, the wolf that change the river's course, किस तरह से मैं जो उदाहरण दे रहा था कि बिग कैट्स की आवश्यकता है जंगल को बनाए रखने में, उससे रिलेटेड एक, एक अच्छी डॉक्यूमेंट्री है, इसको देखा जा सकता है। प्रदीप भाई कह रहे थे economy is based on extraction of earth organs, तो what is the solution. तो मुझे लगता है प्रदीप भैया का जो ऊष्मा सातवां अस्तित्ववादी विज्ञान इसी मानव कर्म दर्शन में, तो सातवां थर्ड चैप्टर की जो सेवेंथ, जैसे अभी अपन नाइन्थ की बात कर रहे हैं ना, और अब टेंथ की बात करेंगे आज, इसके ऊपर बहुत ही अच्छा डिटेलिंग उन्होंने की है कि जो हमारी एनर्जी की रिक्वायरमेंट है, उस एनर्जी की रिक्वायरमेंट को ज़रूरी नहीं है कि हम फॉसिल फ्यूल से ही पूरा करें। उस एनर्जी की रिक्वायरमेंट को हम ना जो प्रवाह बल है, अर्थात जो नदी नाले बहते हैं, और ऐसा प्रदीप भाई बता रहे थे कि ये साइंटिफिक स्टडीज भी हैं कि केवल ब्रह्मपुत्र में जो बाढ़ आती है उसके ही पानी से यदि प्रवाह बल को उसके यूज किया जाए, उसके फ्लो एनर्जी को यूज किया जाए, तो हम अपनी भारत में जितनी रिक्वायरमेंट है उसको पूरा कर सकते हैं। फिर जो बाबा ने दूसरी बात कही, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ यंत्र हमने ऐसे बना रखे हैं जो इससे नहीं चलेंगे, जिसके लिए तेल की ज़रूरत पड़ेगी, तो तेलीय वृक्षों को लगाया जा सकता है। इसकी भी बहुत अच्छे से है, उसमें डिटेल चर्चा है, उसको देखना चाहिए। तो मानव बिना धरती का पेट फाड़े, अर्थात धरती के स्वास्थ्य के लिए जो आवश्यक मटेरियल है वो धरती में ही बना रहे, और उसकी सतह पर जो मटेरियल है उस सतह के मटेरियल को प्रयोग करते हुए हम मानव अपनी आवश्यकताओं को पूरी तरह यूज कर अपनी आवश्यकताओं को पूरा कर सकते हैं और धरती को भी समृद्ध बनाए रख सकते हैं। और धरती समृद्ध रहेगी तो ही मानव समृद्ध रहेगा। बिल्कुल कई बार कालिदास विद्या पे हम लोग हंसते हैं, है ना, कि कैसा यार कालिदास था, जिस डाली पे बैठा उसी को काट रहा है। लगभग वैसे ही हम सब कर रहे हैं मिलजुल के, और अपने आप को बड़ा ही है ना साइंटिफिक मानते हैं। तो है तो ये कालिदास विद्या की जिस धरती पर रहते हैं उसकी समृद्धि को बिगाड़ करके हम समृद्ध हो जाएंगे, ऐसी कामना करना ये कालिदास विद्या से ज़्यादा ही माने खतरनाक लगता है, उसकी भी उपाधियां देनी पड़ेंगी, महाकालिदास जैसा। प्रतिभा जी आ गई हैं तो उनका अब सवाल ले लेते हैं। प्रतिभा जी कह रहे हैं, भैया जीवन परमाणु हर मानव में समान व्यवहार क्यों नहीं करता, जबकि कोई भी परमाणु एक जैसा व्यवहार करता है, वो चाहे कहीं भी हो। तो बिल्कुल बहुत अच्छा है ना आपका सवाल है प्रतिभा बहन, और ये प्रतिभा बहन का सवाल लगभग काफ़ी समय से है, है ना, हापुड़ में भी हम जब अध्ययन कर रहे थे तब भी था। तो बढ़िया आप इस सवाल पे बने हुए हैं।
तो इसका उत्तर मेरा इस तरह से है इसमें कि ये बात बिल्कुल ठीक है। तो मैं ये कह रहा था कि कई बार आदमी अपने आप को जीव अवस्था का ही एक्सटेंशन मानता है आदर्शवाद और भौतिकवाद में हाँ। और आप ये कह रहे हैं कि ये पदार्थ अवस्था का ही क्यों नहीं है हाँ। तो ये जड़ परमाणुओं से अलग है, ये चैतन्य परमाणु है, इसको अपने को स्वीकारना बनेगा। कई बार हम ऐसे तर्क लगाते हैं, मुझे याद है बाबा जी से सब कभी बात होती थी तो हम सब भी ऐसे ही तर्क लगाते तो फिर ऐसा क्यों नहीं है? तो बिल्कुल वैसे ही है कि हमें अस्तित्व पे हम केस करना चाहते हैं कि नहीं नहीं, अस्तित्व तो ऐसा होना चाहिए जैसी मेरी कल्पना में आ रहा है, जैसा मेरे तर्क में आ रहा है। तो उल्टा कर दीजिए, आपकी कल्पना के अनुसार अस्तित्व को नहीं चलना है, अस्तित्व जैसा है उसके अनुसार अपनी कल्पना को होना है। इसको आपको किसी समय हम सबको ये स्वीकारना पड़ेगा, ये कहने के लिए परमाणु ही है, लेकिन ये जड़ जगत के परमाणु से भिन्न है। तो मानव पदार्थ अवस्था की इकाई नहीं है, ना ही मानव प्राण अवस्था की इकाई है, ना ही मानव जीव अवस्था की इकाई है। मानव एक अपने में अलग ज्ञान अवस्था की इकाई है, उसके ही अनुसार उसका अध्ययन करना होगा। बाबू सिंह भाई लिख रहे हैं कि तो अब केवल दो ही मुद्दे बचे, मानव शरीर में जीवन को समझना एवं मानव को व्यवस्था में प्रमाणित करना, एकदम ठीक बात है। श्याम वीर सिंह जी कह रहे हैं, क्या अधिक प्रकाशित इकाई ज्ञान इस अर्थ में अधिक का कम पर प्रकाशन शिक्षा कहा जाए? इसी प्रकार आत्मा का की रोशनी में मन वृत्ति चित्त बुद्धि का होना ये बिल्कुल सही है, ऐसा ही है, बिल्कुल ठीक है। तो प्रतिभा बहन का एक और था, भैया है तो दोनों ही परमाणु, तो उन, उसमें हो गया, बिल्कुल दोनों ही परमाणु हैं, लेकिन एकदम अलग आचरण के साथ हैं। चैतन्य परमाणु के क्रियाकलाप को चैतन्य परमाणु की तरह ही अपनी कल्पना को जैसी सच्चाइयां हैं उसमें जगह देने से ये मुझे लगता है क्लियर हो जाएगा। बहुत बढ़िया, तो अब आगे बढ़ते हैं। संदीप भाई कह रहे हैं, क्या गठनपूर्ण परमाणु के सभी परिवेशी अंश 122 आचरण को अभिव्यक्त करते हैं? क्या बाबा ने हर अंश को देखकर अलग-अलग आचरण को देखा होगा? ये कहना आ, मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल पड़ेगा, है ना, तो इसको तो मैं नहीं कह पाऊंगा कि ये, क्योंकि हम जब ये बिल्कुल जो मैपिंग कर रहे हैं, है ना, ये जो मैपिंग है जड़ जगत की और चैतन्य की, इसमें अपने को थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। ये जो मैकेनिकल मैपिंग है, क्या एक अंश ऐसा कर रहा होगा तो फिर वो, है ना, इस तरह की ये ओवरऑल मैपिंग है, बट इसकी कल्पना तो जो आनंद भाई कह रहे हैं ऐसे ही जाता है ना, बट फिर भी ये मैकेनाइज्ड मैपिंग नहीं है। बढ़िया।
तो आगे पढ़ते हैं। तो मैं, हम लोगों ने जो चर्चा की थी मानवीय, तो पूरी चर्चा इसमें जो मात्रा की बात हो रही थी कि हर इकाई, हर व्यवस्था, हर वो इकाई को मात्रा कहा जा रहा है जो स्वयं में व्यवस्था है और व्यवस्था में भागीदार है। तो ऐसी इकाइयों की चर्चा करते करते पदार्थ रूपी मात्रा, प्राण रूपी मात्रा, जीव रूपी मात्रा, और फिर ये आया कि इस सबको अध्ययन करने से मानव का क्या प्रयोजन है। यही निकल के आया कि मानव का प्रयोजन मानव, मानवत्व के साथ रहना है, पूरकता के साथ जीने से फल होता है, है ना। ये पूरी अपनी चर्चा हुई। और इसमें ये समझ के आया कि धीरता, वीरता, उदारता रूपी स्वभाव, है ना, और दया, कृपा, करुणा स्वभाव ही मानवीय स्वभाव है। और उस पर फिर अपनी ये चर्चा हो गई कि दया, कृपा, करुणा की अपन लास्ट में चर्चा कर रहे थे। यदि किसी के पास पात्रता है और वस्तु नहीं है तो उसको वस्तु उपलब्ध कराना, वस्तु है और पात्रता नहीं है तो पात्रता उपलब्ध कराना ये कृपा है, और दोनों ही नहीं है, दोनों ही उपलब्ध करा देना ये करुणा है। तरह से लोग और ऐसे वैभव, ऐसे व्यक्ति देश, धरती और मानव के लिए अत्यधिक उपयोगी पाए जाते हैं। बढ़िया, मात्रा अगला पढ़ते हैं, है ना, आगे चलते हैं। और आज ऐसा लग रहा है कि अपने पास कुछ समय मिलेगा और चर्चाएँ कर पाएंगे। इस बार Rakesh Gupta जी से स्पेशल रिक्वेस्ट करके थोड़ा समय लिया गया है ना। तो ये चार पांच पेज बचे हैं, तो मुझे लगता है कि लगभग देखते हैं कैसा फ्लो चलता है, बट अपने को समय मिलेगा तो और भी आपके जो भी क्वेश्चंस हो मैं अपने अनुमान के आधार पर, है ना, कोशिश करूँगा उसको आप अपने ढंग से उत्तर देने की। और हम सब अपन बार बार कह ही रहे हैं, अभी समझने के क्रम में ही है ना। तो आपके सुझाव, जैसे आनंद भाई ने कुछ कहा, ये सब में हम सब साथ साथ चल रहे हैं, तो आपके सुझाव बिल्कुल ना का स्वागत है। बढ़िया, तो मात्रा सिद्धांत सार रूप में इस प्रकार समझ में आता है। अब इसको सार कर रहे हैं पूरा। इस प्रकार समझ में आता है, एक एक के रूप में विद्वान वस्तु इकाई मात्रा। मात्रा क्या है? हर एक वस्तु जो इकाई के एक एक के रूप में वो मात्रा है। इकाई के रूप, इकाई में रूप, गुण, स्वभाव, धर्म अविभाज्य रूप में वर्तमान। तो विश्लेषण के लिए हम रूप, गुण, स्वभाव और धर्म का अलग अलग विश्लेषण, लेकिन इकाई जब भी पाई जाती है तो रूप, गुण, स्वभाव और धर्म के साथ ही पाई जाती है। और प्रत्येक परमाणु ही मूल मात्रा है, ये इससे और नीचे जाने की जरूरत नहीं।
मूल मात्रा परमाणु होना इसलिए स्पष्ट हुआ है, इकाई जो परिभाषित होता है, यह स्वयं में व्यवस्था हो और समग्र व्यवस्था जारी करता हो। तो परमाणु को क्यों कर दिया, क्यों यहाँ रुक रहे हैं? क्योंकि यही वो छोटी से छोटी व्यवस्थित इकाई दिखाई देती है, जो स्वयं में भी व्यवस्था है और संपूर्ण समग्र व्यवस्था में भागीदारी करती है। बढ़िया, आवाज़ को और थोड़ा तेज करता हूँ। इकाई हो, व्यवस्था में भागीदारी ना करता हो, ऐसी स्थिति में, ऐसी इकाइयों में भी व्यवस्था में भागीदारी के लिए प्रवृत्ति होना पाया जाता। तो ऐसा भी देखा गया है, इकाई हो और व्यवस्था में भागीदारी ना करता हो, लेकिन उसमें प्रवृत्ति देखी जाती है, जैसे कि परमाणु अंश और भ्रमित मानव, है ना? तो ऐसे भी देखेंगे तो भ्रमित मानव का ही बिल्कुल वैसे ही आचरण है जैसे कि एक परमाणु अंश का है, जो कि व्यवस्था के लिए भागीदार होने के लिए प्रवृत्त पाया जाता है। और जैसा कि मैंने कहा था कि एक परमाणु अंश जो है वो बहुत ही कम समय के लिए मिलता है। तो यदि अब मानव की हिस्ट्री में देखेंगे या इस धरती के एवोल्यूशन के क्रम में देखेंगे तो मानव का भ्रमित होना भी बहुत कम समय सीमा के लिए ये जागृत ही होकर के अपनी निरंतरता को बना पाएगा और ये जागृत हो ही जाएगा। तो बिल्कुल ये बहुत कम समय के लिए इस स्थिति में पाया जा रहा है। टाइम फ्रेम में देखेंगे तो अंश स्वयं में व्यवस्था को प्रमाणित नहीं कर पाता, अर्थात निश्चित आवश्यकता को व्यक्त नहीं कर पाता, इसलिए हर परमाणु अंश परमाणु में भागीदारी करने, फलतः व्यवस्था को प्रमाणित करने के अर्थ में परिवर्तनशील है या उसमें समा जाता है, दूसरे परमाणु में या किसी और अंश से मिलके एक परमाणु व्यवस्था को बनाता है। निश्चित आचरण ही व्यवस्था के रूप में ख्यात होता है, प्रसिद्ध होता है। यहाँ बाबा जब ख्यात होता है बोलते हैं, इसका मतलब इस इसी की निरंतरता होती है ना, बाकी की निरंतरता नहीं है। यही प्रसिद्धि है, यही प्रतिष्ठा है, यही है ना ख्यात है या यही प्रसिद्ध है, ऐसा भाषा को यूज करते हैं। मतलब ऐसा ही निरंतरता के रूप में तो ऐसा ही पाया जाता है, क्षणिकता के रूप में, आवेश के रूप में कुछ पाया जाता है। निश्चित आचरण ही व्यवस्था के रूप में ख्यात होता है। इससे पता चलता है कि परमाणु अंश एक दूसरे को पहचानते हैं और निर्वाह करते हैं। मानव मानव को पहचानना अभी आवश्यकता है। मानव को पहचानने का एक ही सूत्र है, वो है मानवत्व। मानव अर्थात मानव लक्ष्य के अर्थ में ही होना आवश्यक है। और मानव लक्ष्य क्या है? समाधान, समृद्धि, अभय, सह।
मानवीय लक्ष्य को प्रमाणित करने के क्रम में ही मानवीयतापूर्ण आचरण को स्पष्ट कर पाते हैं। इससे अलावा हम स्पष्ट ही नहीं कर पाएँगे। तो मानवीय लक्ष्य को प्रमाणित करना है, तभी जाकर के मानवीयतापूर्ण आचरण की स्पष्टता होती है और इसका प्रमाण मूल्य चरित्र नैतिकता के रूप में है। इसे सार्वभौम रूप में, इसे सार्वभौम रूप से अथवा सर्व मानव में सफल करना ही अथवा सफल होना ही जागृत मानव परंपरा का वैभव है। इसी आधार पर हर मानव स्वयं में मानवत्व सहित व्यवस्था हो पाता है, समग्र व्यवस्था में भागीदारी कर पाता है। अखंड समाज सार्वभौम व्यवस्था में भागीदारी कर पाता है। अतः अस्तित्व में हर इकाई मात्रा के रूप में ख्यात है। मानव भी मानवत्व को पहचान कर निश्चित मानवीय आचरण पूर्वक मानवीय लक्ष्य को प्रमाणित करते हुए मात्रा के रूप में गण्य होता है। इस प्रकार हर परमाणु मूल मात्रा के रूप में और हर रचना मात्र के रूप में, मात्रा के रूप में गण्य है। हर रचना को भी एक के रूप में पहचान सकते हैं। इस तरह से ये अपना क्लियर हुआ। अब अपन जो लास्ट अध्याय जो मुझे पढ़ना है है ना, उसका इस किताब में शायद ये पुराना वर्जन है, मेरे पास सॉफ्ट कॉपी यही है।